Hello students, welcome to the official YouTube channel of Origin Coaching. आज के क्लास में हम आपके लिए लेके आए हैं basic mathematical tools for physics. देखिए, Physics को पढ़ने के लिए जो सबसे इंपॉर्टेंट बेस है वो मैथमेटिक्स का बेस है। जितने भी स्टूडेंट्स इलेवेंथ क्लास में हैं, ट्वेल्थ क्लास में या कॉम्पिटिटिव का प्रिपरेशन कर रहे हैं, नीट का प्रिपरेशन कर रहे हैं, आईआईटी का प्रिपरेशन कर रहे हैं, आपके Physics का स्ट्रांग होना सिर्फ इस बात पर डिपेंड करता है कि आपके basic mathematics पर किस तरह का कमांड है। देखिए, तो आज का हमारा वन शॉट का वीडियो होगा और इस क्लास में हम Physics में जितने basic mathematics यूज होते हैं सब का स्टडी करेंगे पूरे। अभी वन बाय वन मैं आपको बताता हूं कि हम इस वीडियो में कौन-कौन से टॉपिक को कवर करेंगे और ये यदि आप बहुत अच्छे से तैयार कर लेते हैं तो Physics पढ़ने का आप एक अच्छा शुरुआत कर लिए, आपका बेस बहुत स्ट्रांग हो जाएगा। खासकर नीट की स्टूडेंट्स, ऐसे स्टूडेंट्स जिन्होंने बायो लिया हुआ है और आगे नीट यदि उनका टारगेट है तो Physics को स्ट्रांग करने का जो सबसे बड़ा मैटर होता है वो बेसिक मैथमेटिकल टूल्स ही होता है। जितने भी स्टूडेंट्स नीट का प्रिपरेशन कर रहे हैं वो सभी को मेरा सजेशन है कि आप अपने Physics के पढ़ाई का शुरुआत इस टॉपिक से करिए और इस टॉपिक को यदि आप बहुत अच्छा स्ट्रांग कर लेते हैं तो नो डाउट Physics आपको आसान लगेगा, न्यूमेरिकल्स अच्छे बनेंगे, फार्मूले बहुत अच्छे से तैयार होंगे। मैं एक सिंपल वर्ड में आपको मैथमेटिक्स के इंपॉर्टेंस को बता दूं कि यदि Physics हमारा कोई लग्जरी कार है तो मैथमेटिक्स उसका फ्यूल्स है। आप समझ सकते हैं दोनों का रिलेशन। तो मैथमेटिक्स आपके Physics के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो चलिए हम स्टार्ट करें वन बाय वन एक एक टॉपिक पर। सबसे पहले मैं आपको इंट्रोडक्शन दे दूं कि हमको पढ़ना क्या क्या है। तो हमको जो मैथमेटिकल टूल्स पढ़ना है, एक बात आप ध्यान रखना कि जब Physics के लिए जब Physics के लिए हम मैथमेटिक्स को पढ़ते हैं तो बहुत ही ज़्यादा अपने को केयर करना पड़ता है। केयर इसलिए कि हमको इतना ब्रॉड मैथमेटिक्स भी नहीं पढ़ना है जितना एक मैथ्स का स्टूडेंट पढ़ता है, कि हमको उतना मैथमेटिक्स नहीं पढ़ना है जो हमारे लिए बर्डन हो जाए, और हमको इतना कम भी नहीं पढ़ना है कि हमको Physics में प्रॉब्लम हो। तो बहुत ध्यान से इसको हमको समझना पड़ता है। तो आज के क्लास में मैं हंड्रेड परसेंट ये कोशिश करूंगा कि मैं उतना मैथमेटिक्स आपको बता दूं कि आपको Physics में कोई प्रॉब्लम मत आए कहीं पर भी। इलेवंथ के स्टडी में, ट्वेल्थ की स्टडी में and after eleventh and twelfth competitive की प्रिपरेशन में आपको Physics में कोई प्रॉब्लम मत आए। और इतना ज़्यादा भी अपन नहीं पढ़ें कि वो हमारे लिए बर्डन हो जाए, खासकर बायो के स्टूडेंट्स के लिए। मैथ्स के स्टूडेंट तो उसको मैथ्स में यूज़ करेगा तो उसके लिए एडिशनल बेनिफिट है, बट बायो के स्टूडेंट्स के लिए उतना ही हमको पढ़ना है जितना हमको Physics में जरूरत है। इसलिए यह क्लास स्पेशली जो नीट के स्टूडेंट्स हैं उनके लिए और ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वैसे तो सभी के लिए इंपॉर्टेंट है, लेकिन नीट एस्पिरेंट के लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर इतने मैथमेटिक्स में यदि आप कमांड कर लेते हैं जो मैंने यहाँ पर लिस्ट बनाया हुआ है, तो नेचुरली आपका Physics बहुत अच्छा हो जाएगा। सबसे पहले हमको ALGEBRA पढ़ना है। ये पूरे फाइव टॉपिक पर हम सिंगल वीडियो में आपसे डिस्कस करने वाले हैं।
इस वन शॉट वीडियो को बनाने का हमारा मकसद यही है कि पूरे मैथमेटिकल टूल्स को हम एक बार में आपको बता दें, आप उसको अगेन एंड अगेन रिवीजन करते रहिए, धीरे धीरे आपका पूरा कमांड हो जाएगा। तो सबसे पहले अपने को ALGEBRA पढ़ना है, ALGEBRA के बाद अपने को TRIGONOMETRY पढ़ना है, TRIGONOMETRY के बाद हमको वेक्टर एनालिसिस, calculus और ज्योमेट्री, ये फाइव मैथमेटिक्स हैं। ये फाइव मैथमेटिक्स को पढ़ने के बाद आप फिजिक्स में कहीं पर कोई प्रॉब्लम महसूस नहीं करेंगे। तो देखिए इसमें से कुछ मैथमेटिक्स ऐसे हैं जिसको हम नाइन टेंथ में भी पढ़े होते हैं, बट उतने डेप्थ में नहीं पढ़े होते जितना हमको इलेवन ट्वेल्थ के फिजिक्स के लिए ज़रूरत होता है। जिसमें हमने ALGEBRA पढ़ा हुआ है, TRIGONOMETRY पढ़ा हुआ है, ये दो मैथमेटिक्स तो हमने नाइन टेंथ में पढ़ा है, बट उसको हम थोड़ा सा और एडवांस करेंगे अकॉर्डिंग टू फिजिक्स। इसके बाद ये वेक्टर एनालिसिस और calculus, ये आपके लिए बिल्कुल नया है, न्यू मैथमेटिक्स है, ये आपको बिल्कुल नए सिरे से पढ़ना है, बिल्कुल जीरो से स्टार्ट करना है। और ज्योमेट्री में आप नाइन टेंथ में पढ़े रहते हैं, लेकिन वो भी उतना सफिशिएंट नहीं होता, तो ज्योमेट्री भी आप थोड़ा पढ़े हुए होते हैं। तो ये हमारा सिलेबस है और वन बाय वन हम एक एक करके एक एक मैथमेटिक्स को स्टार्ट करते हैं। Now we start first algebra. सबसे पहले हम ALGEBRA, ALGEBRA स्टार्ट करें तो देखो यहाँ पर मैं आपको जरूरी फार्मूले के कलेक्शन भी आपको दे रहा हूँ। और एक इंपॉर्टेंट बात आपको स्टार्टिंग से ही बता दूं कि मेरा जितना लेक्चर, जितना मैं आपको इस लेक्चर पर आपको पढ़ाऊंगा, इस वीडियो पर जितना भी आप पढ़ोगे उसका पूरा का पूरा कंटेंट्स आपको पीडीएफ फॉर्म में नोट्स भी मिलेगा, और ये नोट्स आपको मिलेगा हमारे एप्लीकेशन पर। हमारा एप्लीकेशन है Origin the Learners Hub. Origin the Learners Hub, जो हमारे वीडियो में आपको उसका इन्फॉर्मेशन मिलता रहेगा, डिस्क्रिप्शन पर आपको उसका लिंक मिलेगा। तो Origin the Learners Hub application पर आप जाइए और वहाँ पर आपको फ्री नोट्स मिलेगा। तो पूरे बेसिक मैथमेटिकल टूल्स, पूरे इलेवेंथ क्लास, पूरे ट्वेल्थ क्लास का जितना भी फिजिक्स है, पूरा नोट्स आपको वहाँ पर अवेलेबल है। तो वहाँ पर आप नोट्स से पढ़ सकते हैं। ये जो कुछ भी पढ़ाऊंगा सबका पीडीएफ वहाँ पर विदाउट एनी फी, बिना किसी फीस के वहाँ अवेलेबल है। तो एप्लीकेशन से आप उसको पढ़ लेंगे। ALGEBRA में होता क्या है, देखो ALGEBRA एक ऐसा मैथमेटिक्स है जिसमें फार्मूला बेस्ड है। ज़्यादातर फिजिक्स में हम फार्मूला पर ही बेस्ड मैथमेटिक्स पढ़ते हैं। तो ALGEBRA में सबसे पहले आपने जो लोअर क्लासेस में nine tenth seventh eighth class में जो भी फार्मूला पढ़ा है वो सब फार्मूला आपको फिजिक्स में काम आएगा। एक बार यहाँ पर मैं सिंपल फार्मूला का यहाँ पर लिस्ट दिया हुआ हूँ, ये आप, आपको एक बार समझा देता हूँ और आप इसको नोट्स बना के लर्न भी कर लेंगे। जिसमें सबसे पहले आप देखो ए प्लस बी का होल स्क्वायर सबको पता है, ए माइनस बी का होल स्क्वायर ये पता है आपको, A plus B plus C का whole square, A square plus B square plus C square plus two A B plus two B C plus two C A होता है। इसका भी हमको कई जगह फिजिक्स में जरूरत होता है। A plus B A minus B, ये जो फैक्टराइजेशन है वो मल्टीप्लाई होकर हो जाता है A square minus B square और A square minus B square equal to A. मैं सिंपल से सिंपल फार्मूले को भी कवर किया हूँ यहाँ पर, आप ऐसा मत समझना कि इतनी बहुत छोटी बात है, इसको तो हम जानते हैं, लेकिन मैंने स्टार्टिंग में आपसे बात की कि जीरो लेवल से मैं बता रहा हूँ उस लेवल तक जहाँ आपके लिए ज़रूरी है।
अब देखो ये फार्मूला ए प्लस बी का होल क्यूब, ये फार्मूला होता है, ए माइनस बी का होल क्यूब इक्वल टू ये फार्मूला होता है। ए प्लस बी के होल क्यूब को हम इस फॉर्म में भी लिखते हैं, ज़्यादातर ऐसा यूज़ करते हैं अपन, A cube plus three A square B plus three A B square plus B cube, इस फॉर्म में भी हम इसको लिखते हैं और इसको इस फॉर्म में भी लिखते हैं, A cube minus three A square B plus three A B square minus B cube. इस फॉर्म में भी याद रखना, क्योंकि आगे अभी मैं Binomial Theorem आपको पढ़ाऊंगा तो इसके इस फॉर्म को यूज़ करूंगा। इसके बाद आप देखो ए प्लस बी का, ए प्लस बी का होल स्क्वायर इक्वल टू हम इसको लिख सकते हैं ए माइनस बी का होल स्क्वायर। यहाँ पर एक मिसप्रिंट है, आप समझ सकते हो, ये माइनस है, ये इक्वल नहीं है, ये माइनस है, ये होगा minus four A B, A minus B का whole square minus four A B, एक मिनट, माइनस नहीं, ये प्लस होगा, वो टाइपिंग का मिस्टेक है, क्योंकि ए माइनस बी के होल स्क्वायर का एक्सपांड करेंगे तो A square plus B square minus two A B आएगा और उसमें फोर ए बी ऐड करेंगे टू ए बी होगा, ये होगा। फिर यहाँ पर देखो ए प्लस बी का whole square plus A minus B का होल स्क्वायर, यदि ए प्लस बी स्क्वायर और ए माइनस बी के होल स्क्वायर को ऐड करें तो ये आएगा A cube minus B cube, A minus A cube minus B cube का जो फार्मूला होता है A minus B A square plus B square plus two A B, और ए प्लस बी का whole cube, A plus B का whole cube A plus B A square plus B square minus A B होगा। ठीक है, तो ये दोनों फार्मूला को आपको याद रखना है, इतने फार्मूला याद करने हैं। कुछ फार्मूला मैं और आपको यहाँ पर बता रहा हूँ, ये तो करेक्शन कर लेना ना, ये वाला कलेक्शन कर लेना। इसी के साथ मैं यहाँ पर एक और फार्मूला आपको बता रहा हूँ इसके साथ। चलिए स्पेशल यहाँ पर मैं नोट करके एक फार्मूला लिखा रहा हूँ, इसको भी आप नोट कर लोगे, ये कई बार यूज होता है। ए प्लस बी का whole square plus A minus B का होल स्क्वायर है। यहाँ पर यदि हम इसको इस तरह से लिख दें, ए प्लस बी का whole square minus A minus B का होल स्क्वायर लिख दें, यदि यहाँ पर लिखा है ए प्लस बी का whole square plus A minus B का होल स्क्वायर, सपोज इसके बीच में माइनस हो तो उसके बीच में यदि माइनस हो तो उस कंडीशन में क्या होता है, फोर ए बी होता है। इसका बहुत ज़्यादा यूज होता है Physics में, ये हमने लिस्ट में नहीं लिखा हुआ था, मुझे ध्यान है, ये आप नोट कर लोगे। ये फार्मूला भी आपको बहुत ज़्यादा यूज होगा। क्लियर? तो नेक्स्ट फार्मूला उस फॉर्म में लिख लोगे, बाकी सफिशियंट है, इतने फार्मूला से आपका ALGEBRA का काम चलेगा। ओके, एक बार आप उसको नोट डाउन कर सकते हैं।
एक मिनट एक मिनट, ये फार्मूला जो मैं करेक्शन कर रहा था ये मैं ध्यान नहीं दिया, यहाँ पर माइनस है, ओए अरे सॉरी ये लिखा हुआ है, मैं दूसरे फॉर्म में चला गया, सॉरी सॉरी मैं दूसरे फॉर्म में चला गया, ये सही लिखा हुआ है। A plus B whole square minus A minus B whole square four A B होता है, और A plus B whole square plus A minus B whole square ये होता है। ठीक है ठीक है, इसी को मैं दोबारा लिख रहा था क्योंकि यहाँ पर कुछ फार्मूले ऐसे भी हैं जो दोनों के सम और डिफरेंस पर भी है। ठीक है, मैं बताता हूँ कुछ और फार्मूला आपको जो उसमें लिस्ट में नहीं है। कितने नंबर तक हुआ ये? ये हुआ टेन। मैं आपको बताता हूँ इलेवन नंबर में भी नोट कर लो क्या है फार्मूला, जितना याद हो उतना ज़्यादा अच्छा है। एक फार्मूला ये है, A plus B whole square equal to होता है A minus B whole square plus four A B होता है, जो भी मैं लिखा हुआ था। और ये भी आप नोट कर लोगे, A plus B A minus B whole square equal A plus B whole square minus four A B होता है। ये फार्मूला भी कई जगह हमको जरूरत पड़ जाता है, इसलिए इस फार्मूले को भी आप नोट डाउन करके रखोगे। देखो सबसे बड़ा रिसोर्स हमारा फार्मूला है, तो जितना ज़्यादा आप फार्मूला लर्न करोगे आपके लिए, भले ही स्टार्टिंग में बर्डन लगता है मुझे मालूम है, लेकिन फार्मूला हमारे वर्क को ईजी करता है। हम इसको बोलते हैं बेसिक मैथमेटिकल टूल्स। टूल्स मतलब औजार, और टूल्स क्या काम करता है? टूल्स हमको मशीन रिपेयर करने में हेल्प करता है। उसी तरह से बेसिक मैथमेटिक मैथमेटिक्स का जो फार्मूला होता है वो फिजिक्स के मशीन को रिपेयर करने में हेल्प करता है, ऐसा आप कह सकते हैं। इस तरह से ये इस फार्मूला और आप नोट कर लेना। चलिए ये दोनों फार्मूले ठीक है। अब हम देखते हैं फिजिक्स में जो सबसे ज़्यादा यूज होने वाला एक छोटा सा टॉपिक है, लेकिन इसका बहुत ज़्यादा यूज होता है। इस Componendo Dividendo फार्मूला के हेल्प से हम बहुत जगह आसान कर लेते हैं अपने कैलकुलेशन को। और जनरली स्टूडेंट्स इसको ध्यान नहीं देते, मेरा एक्सपीरियंस है, मेरे को मालूम है, जिसके कारण हम जहां पर दो स्टेप में क्वेश्चन बनना चाहिए उसको चार पांच स्टेप तक खींच देते हैं। तो फार्मूला आपके एफर्ट को कम करेगा। ये रेशियो प्रोपोर्शनल का फार्मूला है, यहाँ पर मैं आपको एक्सप्लेन कर दूं, उसके बाद आप उसको नोट कर लेना। If A upon B equal to C upon D, if A upon B equal to C upon D हो, सपोज रेशनल प्रोपोर्शनल जो हमने पढ़ा है A upon B equal to C upon D हो, तो Componendo Dividendo का फार्मूला क्या कहता है? ये फार्मूला करता है, देयरफॉर हम इसको लिख सकते हैं A plus B upon A minus B equal to C plus D upon C minus D. इस फॉर्म में हम इस फार्मूला को लिख सकते हैं। ओके, ये कहलाता है Componendo एंड Dividendo. यदि इसको चाहें तो हम रेसिप्रोकल फॉर्म में भी लिख सकते हैं। यहाँ पर मैं इसको रेसिप्रोकल फॉर्म में, मतलब उल्टा भी करके यदि हमको ज़रूरत है तो हम a minus b upon a plus b equal to c minus d upon c plus d के फॉर्म में भी लिख सकते हैं। तो ये पूरे फार्मूला आप लर्न करिए। फार्मूला लर्न करना सफिशियंट है, इसमें बहुत ज़्यादा हमको क्वेश्चन की प्रैक्टिस नहीं चाहिए, फार्मूला लर्न करना ही सफिशियंट होता है। जहाँ पर यूज़ करना होगा वहाँ पर आप उसको यूज़ कर सकते हो यदि फार्मूला याद है तो। या मैं आपको पढ़ाने के दौरान जब अभी चीज़ों को, अभी हमारा जब पूरा सिलेबस हम हर टॉपिक को आपको वन शॉट में पढ़ा रहे हैं, तो वन शॉट में आपको फिजिक्स के जितने भी हम टॉपिक पढ़ाएंगे और न्यूमेरिकल्स कराएंगे, वहाँ पर ये सब बेसिक मैथमेटिकल टूल्स हम यूज़ करेंगे, तो आप बहुत आसानी से उसको समझ लोगे कि हाँ basic mathematics में सर ने बताया था, बहुत ईजी उसको समझ सकोगे। तो ये फार्मूला है, इस पर क्वेश्चन का जरूरत नहीं है। क्वेश्चन हम कराएंगे आगे जहाँ पर जरूरी है। Now next, ये है Binomial Theorem. देखो Binomial Theorem एक ऐसा मैथमेटिक्स है जो फिजिक्स में हमारे बहुत बड़े-बड़े कैलकुलेशन को बहुत आसान करता है। एक्चुअल में Binomial Theorem बहुत बड़ा टॉपिक होता है मैथमेटिक्स का। यहाँ पर मैं इसको डिटेल में आपको थोड़ा समझाऊंगा और इसको दो तरीके से आपको मैं समझाऊंगा, एक तो पूरा डिटेल फॉर्म में और लास्ट में आपको बताऊंगा कि ट्रिकी फॉर्म में हम उसको कैसे यूज़ कर सकते हैं। सीधा ट्रिक से याद करना अच्छा नहीं है, क्योंकि कई बार हमको एक्सपांशन का भी जरूरत होता है और एक्सपांशन पता ना हो तो हम प्रॉपर उसको यूज़ नहीं कर पाते। तो भाई इसको ध्यान से समझना है आपको, और Binomial Theorem आपको बहुत काम आएगा, ALGEBRA का बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। चलिए तो Binomial Theorem में हम देखें कि Binomial Theorem होता क्या है। नाम से क्लियर है, बाइनोमियल्स मतलब होता है टू, टू नॉमियल्स, मतलब इसमें टू टर्म्स होते हैं और टू टर्म्स के किसी पावर को एक्सपांड करना ही Binomial Theorem कहलाता है। फॉर एग्जाम्पल कुछ ऐसे एग्जाम्पल हम देखें जो हमने पहले से पढ़ा हुआ है, जैसे x plus y whole square. Suppose x plus y का होल स्क्वायर को हम एक्सपांड करें तो हमको मालूम है x plus y का जो होल स्क्वायर होता है वो x square plus two x y plus y square होता है। क्लियर? तो x plus y का होल स्क्वायर का फार्मूला ये होता है। इसके बाद सपोज यदि मैं x plus y का क्यूब का एक्सपांशन लिखूं तो x plus y का होल क्यूब इक्वल टू क्या हो जाता है, x cube plus three x square y plus three x y square plus y cube. ये हमारा फार्मूला होता है, आपको पता है, ये फार्मूला भी हमने पीछे फार्मूला की लिस्ट में बताया है। अब इस फार्मूला को बहुत ध्यान से आप समझो और यहाँ पर हम कुछ ऑब्जर्वेशन आपसे डिस्कस करते हैं। ऑब्जर्वेशन हो सकता है ये ऑब्जर्वेशन आपने इसके पहले कभी वॉच ना किया हो, कभी ध्यान ना दिया हो, तो यहाँ पर ध्यान देने का कोशिश करना कि ये दोनों फार्मूला में कुछ खास बात है। अब पहले तो मैं आपको ये बताऊं कि Binomial Theorem का किस तरह से उसका फॉर्म होता है। यहाँ पर x प्लस वाई में टू टर्म्स हैं, ये फर्स्ट टर्म्स है, ये सेकंड टर्म्स है। यहाँ पर यह है एक फर्स्ट टर्म, ये सेकंड टर्म्स है, और इस तरह से इसमें टू नॉमियल्स हैं, टू टर्म्स हैं। इसका पावर टू है, फिर थ्री है, फिर पावर फोर हो सकता है, पावर फाइव हो सकता है, पावर सिक्स हो सकता है, पावर अप टू एन हो सकता है। अब यहाँ पर प्रॉब्लम यह है कि हमने पावर टू को तो लर्न कर लिया, हमने पावर थ्री को भी लर्न कर लिया, सपोज हमको पावर फोर का जरूरत पड़ा, हमने सपोज उसको भी लर्न कर लिया, फाइव का जरूरत पड़ेगा वो भी लर्न कर लिया, लेकिन कब तक हम लर्न कर पाएंगे, सिक्स सेवन एट नाइन। तो Binomial Theorem में क्या किया, टू टर्म्स के हायर पावर को एक्सपांड करने के लिए एक थ्योरम बनाया गया, एक रूल बनाया गया, उसको कहते हैं Binomial Theorem. तो Binomial Theorem पढ़ने से पहले ही हमारे पास जो एक सिंपल फार्मूला है, इसको थोड़ा सा हम ऑब्जर्व करें। तो यहाँ आप ऑब्जर्व करोगे तो कुछ खास बात देखोगे, इसको बहुत ध्यान से देखना। जब x प्लस वाई का पावर टू का एक्सपांशन होता है, यहाँ पर पावर टू है, तो आप देखो आफ्टर एक्सपांशन, एक्सपांशन के बाद इसमें कितने टर्म्स आते हैं। तो आफ्टर एक्सपांशन इसमें आता है one terms, two terms and three terms. यहाँ पर देखो पावर थ्री का एक्सपांशन होता है, तो एक्सपांशन में one terms, two terms, three terms, four terms आता है। तो यहाँ पर पहला चीज ये पता चला कि वन टर्म्स मोर, इसका मतलब क्या हुआ, ये मैं साइड में लिख रहा हूँ ऑब्जर्वेशन को। Binomial Theorem में या ये सिंपल जो हमने फार्मूला लर्न किया है, इसमें हमने एक खास बात देखा कि जब इसका पावर का एक्सपांशन होता है तो जो नंबर ऑफ टर्म्स है वो एक अधिक होता है, एक मोर होता है। पावर टू है तो थ्री आया, थ्री है तो फोर आया। यदि मैं पावर सिक्स को एक्सपांड करूं तो नो डाउट टर्म्स सेवन आएगा। इतनी बात आपको समझ में आ गई। दूसरा इंपॉर्टेंट बात यहां पर देखो वो ये है कि जब हम इसको एक्सपांड करते हैं तो देखो जब पहला टर्म्स होता है, ये फर्स्ट टर्म है, ये फर्स्ट टर्म है, और फर्स्ट टर्म का पावर वही होता है जो पावर में होता है, मतलब फर्स्ट टर्म अपने उस पावर को लेके एक्सपांड होता है। यहां पर देखो, यहां पर पावर थ्री है तो फर्स्ट टर्म्स का पावर कितना हुआ, थ्री हुआ। जैसे जैसे आगे के टर्म्स में हम जाते जाएंगे तो उसका पावर वन डिक्रीज होते जाता है। जैसे यहां पर पावर टू था, अब पावर वन हो गया। यहां पर पावर कुछ भी नहीं है, that means उसको पावर जीरो लिखा जा सकता है। X to the power zero means one, और वन हम कहीं मल्टीप्लाई कर सकते हैं। तो x का पावर देखो टू हुआ, वन हुआ, जीरो हुआ। उसी तरह से यहां देखो x का पावर थ्री हुआ, थ्री के बाद फिर टू हुआ, फिर उसके बाद फिर वन हुआ, और उसके बाद फिर क्या हो गया, जीरो हो गया।
तो सेकंड ऑब्जर्वेशन ये है कि the power of first terms will be one one decreases. पहले टर्म्स का जो पावर होता है वन वन वो डिक्रीज होता है, ठीक है। Power of x one decreases, power of first terms one one decreases, ये होता है। ये एक सिंपल ऑब्जर्वेशन है, इसके बेस पर मैं आपको क्या बताने वाला हूं अभी थोड़ी देर में आपको समझ में आएगा। अब देखो, यदि इसका पावर थ्री है, ये सॉरी सेकंड टर्म्स की बात करें हम, तो सेकंड टर्म्स में देखो, सेकंड टर्म्स में क्या है, यहाँ पर y है। अब y जब एक्सपांड होगा तो फर्स्ट टर्म्स में y नहीं है, मतलब y to the power zero है। फर्स्ट टर्म्स में y नहीं है मतलब y to the power zero one है। इसके बाद देखो यहाँ पर y का पावर वन हो गया, फिर देखो y का पावर टू हो गया। यहाँ पर देखो y नहीं है मतलब y का पावर जीरो है, फिर y का पावर वन हो गया, y का पावर टू हो गया, फिर y का पावर थ्री हो गया। That means power of second terms, power of second terms, ये लिखने की जरूरत नहीं है आपको, मैं समझाने के लिख रहा हूं। One one increases, one one increase होता है। तो ये थ्री ऑब्जर्वेशन हमने देखा, ये ऑब्जर्वेशन को आप एक बार ध्यान से सुन, ये सब लिखने का जरूरत नहीं है, तो मैं समझाने के लिखा हुआ है। क्या मैंने बताया, जब हम किसी भी टू टर्म्स के पावर को एक्सपांड करते हैं तो total number of terms power से वन अधिक आता है। फर्स्ट टर्म्स में पावर स्टार्ट होके वन वन डिक्रीज होते जाता है और सेकंड टर्म्स में पावर वन वन इंक्रीज होते जाता है। यहां पर पावर टू था, यहां पर पावर थ्री था। सपोज हम इसके एन पावर को एक्सपांड करना, एक्सपांड करना चाहते हैं, फोर फाइव सिक्स सेवन छोड़ो, हम सीधा एन पावर को एक्सपांड करना चाहते हैं। तो चलिए हम पावर एन को इसका एक्सपांड करें तो क्या हो जाएगा, therefore according to this observation x plus y to the power n को हम एक्सपांड करना चाहते हैं। एक्चुअल में Binomial Theorem को डिराइव करने का या एक्सप्लेन करने का जो मेथड है उसको बोलते हैं mathematical induction process. Mathematical induction process का मतलब क्या होता है कि किसी लॉजिक को लेके कि भाई कोई रिलेशन वन के लिए ट्रू है तो सेकंड के लिए भी ट्रू है तो थर्ड के लिए भी ट्रू है, इस तरह से वो एन के पूरे वैल्यू के लिए ट्रू होता है। ये कहलाता है बेस्ट मतलब मैथमेटिकल इंडक्शन मेथड। तो यहाँ पर हम x plus Y की पावर n को इस ऑब्जर्वेशन से यदि हम लिखना चाहें तो मैं समझता हूँ आप में से मैक्सिमम लोग को समझ में आ गया होगा कि क्या होगा। यदि आप अभी मेरे ऑफलाइन क्लास में बैठे होते तो 90% स्टूडेंट से इसका एक्सपांशन में लिखवा देता। अब मैं भी आप भी लिख पा रहे होंगे, आप भी इस वीडियो को देखते देखते आपको ऐसा लग रहा होगा कि सर हम इसको लिख लेंगे, या कई लोग आप एक चीज़ आप ध्यान रखना, मेरे ध्यान में आया तो मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ कि कभी भी किसी भी वीडियो को आप हमारे लेक्चर की तरह, किसी फिल्म की तरह आप मत देखो, उसको आप चला के रफ कॉपी पेन लेके कि आप साइंस के फिजिक्स के स्टूडेंट हो, आपको rough copy pen, pen paper लेके बैठना चाहिए और साथ में सॉल्व करना चाहिए। हो सकता है मैं यहाँ पर कोई काम दूँ, नोट डाउन करो, कुछ भी करो, मतलब आपका अटेंशन ऑफलाइन क्लास की तरह होना चाहिए। जितने भी स्टूडेंट ऑफलाइन क्लास की तरह अटेंशन लेके पढ़ेंगे उनको नो डाउट ऑफलाइन से भी ज़्यादा बेनिफिट होने वाला है, तो थोड़ा ध्यान रखना। तो ये एक्सपांशन यदि आप लिखो तो आपको समझ में आया होगा। मैंने बोला है कि फर्स्ट टर्म्स का पावर एन को लेके एक्स एक्सपांड होगा तो हो जाएगा x to the power n, ये होगा प्लस, फिर मैंने बताया अब x के पावर में वन डिक्रीज होगा तो x के पावर में वन डिक्रीज कर देते हैं तो x में वन डिक्रीज होगा मतलब x to the power n minus one होगा, n कोई नंबर नहीं है तो माइनस वन लिख देंगे। फिर हमने बोला कि y का वैल्यू वन इंक्रीज होगा, यहाँ पर y का वैल्यू जीरो है, बाद में उसका वैल्यू वन इंक्रीज होगा तो y to the power one, power one को लिखने की जरूरत नहीं है लेकिन हमने लिख दिया है यहाँ पर, प्लस उसके बाद हो जाएगा x to the power n minus two y का स्क्वायर होगा plus x to the power three n minus three x to the power n minus three y का पावर थ्री होगा और plus and so on last में हो जाएगा y to the power n। अब यहाँ पर जो रिलेशन हमने लिखा है, यहाँ पर जो रिलेशन हमने लिखा है ये Binomial Theorem है, लेकिन अभी ये इनकम्प्लीट है। इनकम्प्लीट इसलिए है क्योंकि इसमें जो कोफिशिएंट आया है, coefficient in in the sense यहाँ पर जो टू कोफिशिएंट आया, यहाँ पर थ्री कोफिशिएंट आया, यहाँ पर थ्री कोफिशिएंट आया, ये यहाँ पर अभी कंप्लीट नहीं है। तो वहाँ पर कोफिशिएंट क्या आएगा उसके लिए हम आगे एक मैथमेटिक्स समझेंगे तो हमको समझ में आएगा कि वहाँ पर कोफिशिएंट क्या आएगा। तो ये हमने Binomial Theorem को लॉजिक से लिखा है, that is mathematical induction. हम पावर टू का एक्सपांशन का स्टडी किया, पावर थ्री के एक्सपांशन की स्टडी किया और वहां से हम ऑब्जर्व किए और हमने इसको x plus Y के पावर n के लिए लिख दिया। क्लियर? अब यहाँ पर हम देखें कि इसका जो कोफिशिएंट है, जो यहाँ आना है, यहाँ आना है, यहाँ आना है, उसका वैल्यू क्या होगा। तो इसके कोफिशिएंट को समझने के लिए एक न्यू मैथमेटिक्स समझना पड़ेगा अपने को, जिसको बोलते हैं हम कॉम्बिनेशन। इसको बोलते हैं combination. Combination is a type of mathematics कह सकते हैं। मैथमेटिक्स का एक टाइप है, मैथमेटिक्स के बहुत से ब्रांचेस होते हैं, उसमें से परमुटेशन कॉम्बिनेशन एक मैथमेटिक्स का चैप्टर होता है। तो यहाँ पर हमको कॉम्बिनेशन की जरूरत पड़ेगा। इसीलिए मैं आपको स्टार्टिंग में बोला कि फिजिक्स के लिए मैथमेटिक्स पढ़ना बहुत चैलेंजिंग वर्क होता है, पढ़ना भी पढ़ाना भी। क्यों? क्योंकि सीधा सीधा वो टॉपिक लेके आपको बताना पड़ता है जो आपको फिजिक्स में जरूरत है, कोई फ्लो नहीं होता उसमें प्रॉपर। सीधा सीधा कहना चाहिए, मतलब समुद्र से मोती चुनने जैसा बात है कि बिल्कुल उस प्रीसियस स्टोन को लाके आपको देना, भैया ये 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 यूज़ कर लो, फिर आपका फिजिक्स में काम चल जाएगा। नहीं तो मैथमेटिक्स इतना ब्रॉड सिलेबस है, उसके कुछ ही टॉपिक को आपको समझाना होता है, इसलिए बहुत शार्प वर्क है, बहुत ध्यान से इसको आप समझना। तो कॉम्बिनेशन हमको यहाँ पर समझना पड़ेगा। परमुटेशन कॉम्बिनेशन एक मैथमेटिक्स होता है।
तो कॉम्बिनेशन को थोड़ा सा मैं आपको एक्सप्लेन करता हूं जितना हमको जरूरत है। देखो कॉम्बिनेशन को हम रिप्रेजेंट करते हैं एन फिर सी और आर, ऐसा लिखते हैं इसको। एक सी लिखेंगे, कैपिटल सी लिखेंगे, उसके लेफ्ट साइड में ऊपर में एन लिखेंगे और नीचे में आर लिखेंगे। और इसका फार्मूला होता है इस तरह से एल जैसे मैं बनाया, जिसको हम पढ़ते हैं फैक्टोरियल, अभी सब बताऊंगा मैं इसको। तो फार्मूला होता है इसका factorial n upon factorial n minus r into factorial r. यहाँ पर इसको रीड किया जाता है क्या, फैक्टोरियल, फैक्टोरियल एन, ये रीड करेंगे। इसका एक सिंबल और होता है, लेकिन जनरली हम उस सिंबल को यूज नहीं करते ऐसा, और ये इस तरह से इसको हम भी रिप्रेजेंट करते हैं, लेकिन ज़्यादातर हम इससे करते हैं क्योंकि ये रिप्रेजेंटेशन कई जगह हमको डाट ना लगा पाए तो हमको कंफ्यूज करते हैं। जैसे कहीं फैक्टोरियल थ्री लिखा है तो हम ही उसको थर्टी वन पढ़ते रहते हैं, तो वो वाला सिंबल ज़्यादा यूज़ नहीं करना, ये ज़्यादा करना है। ये फार्मूला है और इस फार्मूला को आपको लर्न करना है। ये फार्मूला मैं हाईलाइट कर देता हूँ, इस फार्मूले को आपको लर्न करना है। अब मैं आपको समझाऊंगा आगे कि भाई फैक्टोरियल क्या होता है। अब हम आगे समझेंगे कि फैक्टोरियल होता क्या है, फैक्टोरियल किसे कहते हैं, ये हमको समझना है, कैसे सॉल्व करते हैं। तो ये फार्मूला क्लियर, पहले तो फार्मूला आपको लर्न करना है। बहुत से चीज़ों को आपको लर्न करना पड़ेगा क्योंकि ये फार्मूले हैं और फार्मूले तो याद करने पड़ेंगे, वो तो टूल है, उसको तो आपको तैयार करना पड़ेगा, लेकिन समझ के तैयार करना पड़ेगा। चलिए तो फार्मूला अपन समझे यहाँ पर कि फैक्टोरियल सॉल्व कैसे होता है। एक छोटा सा एग्जांपल लेते हैं। सपोज अपने पास फैक्टोरियल फोर कोई नंबर है, तो फैक्टोरियल फोर सॉल्व कैसे होगा। देखो फैक्टोरियल फोर सॉल्व करने का तरीका है, जब फोर फैक्टोरियल से बाहर होगा तो फैक्टोरियल के अंदर में फोर में माइनस वन हो जाएगा, मतलब फोर माइनस वन होगा। ये फैक्टोरियल का रूल है, ये रूल है, और आगे हो जाएगा फोर इंटू फैक्टोरियल थ्री, ऐसा होगा। आगे इसको सिंप्लीफाई करें तो हो जाएगा फोर। अब मान लो मैं थ्री को बाहर करना चाहता हूँ तो फोर इंटू थ्री, अब इसके अंदर में इसमें फिर वन माइनस हो जाएगा तो टू मैंने डायरेक्ट लिख दिया। और सॉल्व करना चाहें तो four into three into two भी हो जाए तो इंटू ये हो जाएगा factorial one, that equal to four into three into two into one भी बाहर कर दें तो वन हो जाएगा और अंदर हो जाएगा फैक्टोरियल जीरो, ये हो जाएगा factorial zero, that equal solve करें तो four into three into two into one, और फैक्टोरियल जीरो क्या होता है, वन होता है, ये ध्यान रखना। तो इसको आपको तो प्रूफ करना नहीं, लेकिन नोट करके ध्यान रखना, कहीं पर भी आप नोट कर लो। नोट ये कि फैक्टोरियल जीरो का वैल्यू वन होता है, factorial zero is always one. तो देखो फैक्टोरियल फोर जब सॉल्व हुआ तो इस तरह से सॉल्व होता है, मतलब कोई भी फैक्टोरियल का जो नंबर होता है उसको ओपन करते हैं तो अपने वैल्यू से स्टार्ट होकर वन वन डिक्रीज होकर मल्टीप्लाई होता जाता है। जितना हमको जरूरत होता है उतना हम फैक्टोरियल सॉल्व करते हैं। इस बेस पर यदि मैं आपको फैक्टोरियल एन को सॉल्व करना सिखाऊं, फैक्टोरियल एन, तो कैसे सॉल्व होगा? एन को हमने फैक्टोरियल से बाहर किया तो एन, तो अंदर बचेगा एन माइनस वन। अब हमने एन माइनस वन को भी बाहर कर लिया तो अंदर फिर क्या होगा, एन माइनस टू। हमने एन माइनस टू को भी वापस अंदर बाहर कर लिया तो एन माइनस थ्री। इस तरह से अप टू ये बाहर आते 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 लास्ट में हो जाएगा three into two into one. ये होता है फैक्टोरियल एन का वैल्यू। इस तरह से हम फैक्टोरियल को सिंप्लीफाई करते हैं। तो फैक्टोरियल को सिंप्लीफाई करना आपको समझ में आ गया होगा। इस एग्जाम्पल से आप समझ गए होंगे कि फैक्टोरियल को हम किस तरह से सिंप्लीफाई करते जाते हैं। ओके, अब इसका यूज क्या है, Binomial Theorem इसका यूज क्या है? तो हमने यहाँ पर जो कोफिशिएंट यहाँ पर ब्लैंक छोड़ा हुआ है वहां पर इसके कोफिशिएंट पुटअप होंगे। जैसे यहाँ पर फर्स्ट में कोफिशिएंट कुछ नहीं होता, वन होता है, और लास्ट में कोफिशिएंट वन होता है। यहाँ एक्सपांशन में देखो, यहाँ पर एक्स क्यूब का कोफिशिएंट वन है और वाई क्यूब का कोफिशिएंट वन है। That means Binomial Theorem में फर्स्ट टर्म्स और लास्ट टर्म्स का जो कोफिशिएंट होता है वो वन होता है, बट बाकी टर्म्स में कोफिशिएंट होते हैं। और वो कैसा स्टार्ट होगा, यहाँ से स्टार्ट होगा, इसका कोफिशिएंट होगा एन सी वन, इसका कोफिशिएंट होगा एन सी टू, इसका कोफिशिएंट होगा एन सी थ्री। और अब जो यहाँ पर लिखा हुआ है वह कंप्लीटली Binomial Theorem है। अब जो मैं लिखा हूँ वो hundred percent complete Binomial Theorem है। ये मैं Binomial Theorem को यहाँ पर हाईलाइट कर देता हूँ। यह है Binomial Theorem, इसको आप लर्न करोगे और इसको आपको सिंप्लीफाई करना आना चाहिए। अभी इसको मैं आपको सिखाऊंगा सिंप्लीफाई करना कि किस तरह से इसको हम सिंप्लीफाई करेंगे। क्लियर? तो Binomial Theorem याद करना कितना आसान है आप समझ गए होंगे। मेरे ख्याल से ये थ्योरम आपको याद हो गया होगा, क्योंकि x plus y के पावर n को जब एक्सपांड करेंगे तो x से स्टार्ट करेंगे और फिर x के पावर को वन वन डिक्रीज करते जाएंगे, y का पावर जीरो से स्टार्ट करेंगे मतलब सेकंड टर्म से, और वन वन इंक्रीज करते जाएंगे। और कोफिशिएंट फर्स्ट और लास्ट में कुछ नहीं लिखेंगे, सेकंड में N C one, N C two, N C three and so on, इस तरह से अपन लिखेंगे। अब मैं आपको थोड़ा आपको N C one, N C two को सॉल्व करना सिखा दूं। तो जैसे हमको एन सी वन सॉल्व करना है, सपोज हमको एन सी वन को सॉल्व करना है तो कैसे सॉल्व होगा, देखो एन सी वन ये हमको सॉल्व करना है। तो एन सी वन को सॉल्व करने के लिए हमने एन सी आर का जो फार्मूला पढ़ा है उसको यूज करेंगे। देखो यहाँ पर हमने एन सी आर का फार्मूला पढ़ा है, factorial n upon factorial n minus r into r. इस फार्मूला से इसको यूज करें तो क्या हो जाएगा, factorial n upon factorial n minus r, तो हो जाएगा एन माइनस वन और into factorial r means one. इस तरह से अपन इसको लिख सकते हैं। आगे जब हम इसको और सिंप्लीफाई करेंगे तो कैसे होगा, ये एन फैक्टोरियल से बाहर आएगा, एन फैक्टोरियल से बाहर आएगा तो अंदर हो जाएगा फैक्टोरियल एन माइनस वन।
जब एन बाहर आएगा फैक्टोरियल से तो अंदर हो जाएगा फैक्टोरियल एन माइनस वन, और फैक्टोरियल एन माइनस वन नीचे भी है तो यहाँ पर फैक्टोरियल एन माइनस वन ही उसको रहने दो और इंटू वन। यहाँ से नेचुरली आप देख रहे होंगे कि दोनों फैक्टोरियल का होंगे कैंसिल आउट हो जाएंगे, n minus one n minus one के साथ कैंसिल आउट होगा और वैल्यू अपने को मिलेगा क्या, एन। इस तरह से यहाँ से क्या पता चला कि फैक्टोरियल एन सी वन का वैल्यू होता है one, the value of N C one is n, sorry the value of N C one is n, n होता है। सिमिलरली यदि हम एन सी टू सॉल्व करें, सपोज आप एन सी टू सॉल्व करें तो कैसे सॉल्व होगा, देखो ये फैक्टोरियल एन अपान ये हो जाएगा factorial n minus two into factorial two. ये सब एन सी आर के फार्मूला में हम पुटअप करते जा रहे हैं, ठीक है। अब ये सॉल्व होगा तो यहाँ से आप देखो डिनोमिनेटर में एन माइनस टू है, तो यहाँ से एन को हम दो बार बाहर करें, एक बार एन फिर एन माइनस वन, तो फैक्टोरियल के अंदर बच जाएगा एन माइनस टू जो इसके साथ में सिंप्लीफाई हो जाएगा। मतलब फैक्टोरियल को सॉल्व करते समय हमको इस बात का ध्यान रखना है कि सिंप्लीफाई कैसे हो रहा है, ये थोड़ा अपने को प्रैक्टिस से आता है। अब एन को हमने बाहर किया एन, फिर हमने एन माइनस वन को बाहर किया तो अंदर बचेगा एन माइनस टू और अपान ये हो जाएगा फैक्टोरियल एन माइनस टू और ये हो जाएगा फैक्टोरियल टू that equal. अब इसको हम सिंप्लीफाई करें तो कैंसिल आउट हो रहा है, ये दोनों कैंसिल आउट हो रहा है, ये दोनों के कैंसिल आउट होने के बाद वैल्यू क्या बचेगा, n n minus one, n n minus one upon factorial two. Factorial two को टू इंटू वन लिख सकते हैं जरूरत के हिसाब से। तो ऐसे हमारा फैक्टोरियल सॉल्व होगा, ठीक है। इस तरह से Binomial Theorem जो हमने यहाँ पर लिखा हुआ है, तो यहाँ पर हम Binomial Theorem में जैसे जैसे हमको जरूरत पड़ेगा हम एन सी वन का वैल्यू सॉल्व कर लेंगे, हम एन सी टू का वैल्यू सॉल्व कर लेंगे और एन सी थ्री का वैल्यू सॉल्व कर लेंगे, लेकिन हमको उसको लर्न इस फॉर्म में करना चाहिए क्योंकि इसको लर्न करने में बहुत आसान है। तो इस फॉर्म में उसको लर्न करना है और उसके बाद जरूरत के हिसाब से हमको उसको यूज कर लेना है। तो ये हो गया Binomial Theorem. अब मैं आपको Binomial Theorem का एक स्पेशल यूज बता दूं, स्पेशल यूज इन physics. कई बार क्या होता है कि जब हम कॉम्पिटिटिव एग्जाम का प्रिपरेशन करते रहते हैं, जब हमको बहुत शॉर्ट में आंसर देना होता है या कहीं पर हमको इतना लेंदी सॉल्व करते नहीं बनता कई स्टूडेंट से, तो वहाँ पर हम Binomial Theorem को बहुत शॉर्टकट में यूज़ करते हैं, जिसको मैं बोलता हूँ स्पेशल यूज इन physics. तो मैं आपको बता दूं स्पेशल यूज इन physics, हो सकता है कई चीज़ ये कई लोगों को डिफिकल्ट लगा हो तो परेशान होने का नहीं है, मैं भी आपको शॉर्टकट यूज़ बताता हूँ। लेकिन मैंने पूरा डिटेल में क्यों बताया, क्योंकि मैं जानता हूँ कि आप, मैं चाहता हूँ कि आपका बेस से क्लियर हो, इसलिए मैंने सब चीज़ आपको बताया। हमारे वन शॉट वीडियो का आप इस तरह से सेंस नहीं निकाल लेना कि वन शॉट वीडियो हम बहुत शॉर्टकट में और टॉपिक को स्किप कर करके पढ़ा दिए। वन शॉट वीडियो हमारा एक आपको इसलिए फैसिलिटी है ताकि लॉन्ग सिटिंग में स्टूडेंट उसको पढ़ सके, क्योंकि आपको मालूम है कि आपको बड़ा अचीवमेंट चाहिए, आपको कॉम्पिटिटिव एग्जाम निकालना है तो 10 मिनट 15 मिनट 20 मिनट पढ़ के आप उठ जाओगे तो कुछ टॉपिक तैयार नहीं होगा। इसलिए एक लॉन्ग सिटिंग आप डेवलप करो, लॉन्ग सिटिंग का हैबिट डेवलप करो। एक सिंगल सिटिंग में 2 आवर्स 3 आवर्स पढ़ोगे तो कुछ कंटेंट्स प्रॉपर तैयार होंगे। इसलिए हम पूरा आपको वन शॉट में लेक्चर प्रोवाइड करा रहे हैं। एक बार आप बेसिक मैथमेटिकल टूल्स लेके बैठो तो पूरे बेसिक मैथमेटिकल टूल्स का रिवीजन हो जाए, और ये आपको बीच बीच में करते रहना पड़ेगा क्योंकि भूल जाते हैं अपन, खासकर Physics में। चलिए तो हम डायरेक्ट इसका यूज़ देखें। Use in physics, special use लिख देता हूं मैं, special use in physics, special use in physics. Physics में कैसा स्पेशल यूज होता है इसका, ये हमको समझना है। स्पेशल यूज इन Physics आप Binomial Theorem, तो इस कंडीशन को बहुत ध्यान से ऑब्जर्व करना। एक स्पेशल केस है कि सपोज हमारा Binomial Theorem इस फॉर्म में हो, 1 plus x upon y whole power n, इस फॉर्म में हमारा Binomial Theorem हो। और यहाँ पर आप एक स्पेशल बात यह देख रहे हो कि फर्स्ट टर्म्स 1 हो, ये जरूरी है, और इसी तरह से यूज होता है। 100% केस में यही यूज होता है, आप ये मान के चलो 100% केस में यूज होता है। तो पहला फर्स्ट टर्म्स क्या हो, 1 हो, सेकंड टर्म्स रेशनल नंबर हो या डेसिमल हो, decimal is also a rational number. Second terms या तो रेशनल नंबर के फॉर्म में हो या डेसिमल के फॉर्म में हो, और उस रेशनल नंबर का एक प्रॉपर्टी हो कि यहां पर if numerator is, if numerator x is very less than y, more less than y, y से बहुत छोटा हो, x का जो वैल्यू है वो y से तभी अप्लाई होगा ना। दो कंडीशन नेसेसरी है, first terms will be 1, first terms 1 होगा, and second terms is rational number where numerator is very less than denominator. ये दो बात होना चाहिए तभी ये केस अप्लाई होगा, और यही मैक्सिमम केस में ऐसा ही होता है। तो उस कंडीशन में होगा क्या, इस कंडीशन में कॉन्सेप्ट कहता है कि ये जो पावर है यहाँ पर, जो कि प्लस माइनस दोनों फॉर्म में रह सकता है, ये भी प्लस माइनस दोनों फॉर्म में रह सकता है। ये कॉन्सेप्ट प्लस माइनस दोनों के लिए अप्लाई होता है, ध्यान में रखना। वैसे भी मैं Binomial Theorem जो बताया, ये Binomial Theorem भी प्लस माइनस दोनों के लिए अप्लाई होता है, ऐसा नहीं कि सिर्फ प्लस के लिए, मैंने प्लस के लिए बता दिया। तो जब ये प्लस माइनस में होता है तो अल्टरनेट प्लस माइनस होते जाता है। That means Binomial Theorem plus के लिए भी सही है, माइनस के लिए भी सही है। जैसे यहाँ पर यहाँ पर प्लस के लिए हमने लिखा है, जब इसको माइनस के लिए लिखेंगे अपन, यदि माइनस हो तो बीच में प्लस के बाद माइनस, फिर प्लस के बाद माइनस, ऐसा अल्टरनेट माइनस हो जाता है। तो यहाँ पर हम एक साथ प्लस माइनस का साइन यूज कर रहे हैं, देखो तो यहाँ प्लस भी हो सकता है, माइनस भी हो सकता है। तो ये एन क्या होता है, यहाँ पर विथ साइन आके मल्टीप्लाई हो जाता है। अभी मैं कुछ एग्जांपल बताऊंगा, आपको समझ में आएगा, और इसी को आपको ज़्यादा ध्यान देना है। तो ये हो जाएगा वन प्लस माइनस एन सामने मल्टीप्लाई हो जाएगा n into x upon y. इस फॉर्म में हम इसको स्पेशल यूज करेंगे। ये है special use of Binomial Theorem in physics. ये यदि आप याद रखोगे तो आपको कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। इस तरह से देखो कि कभी भी इस फॉर्म में Binomial Theorem हो तो ऐसा हम मल्टीप्लाई करते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैं कुछ एग्जाम्पल देता हूँ इसके लिए, पहले कुछ न्यूमेरिक एग्जाम्पल आपको दे दूँ, ये इससे आपको ज़्यादा अच्छे समझ में आएगा। हमने एक प्रॉब्लम लिया, सपोज 99 अपॉन हंड्रेड, ये बहुत अच्छा एग्जाम्पल है, इससे आसानी से समझ में आएगा आपको। पावर फाइव, सपोज हम कोई न्यूमेरिकल प्रॉब्लम सॉल्व कर रहे हैं और न्यूमेरिकल पावर सॉल्व करते समय हमको 99 अपॉन हंड्रेड का होल पावर फाइव मिला। नेचुरली इसको देख के आपको समझ में आ रहा होगा कि इसको सॉल्व करना बहुत डिफिकल्ट है। 99 का फाइव टाइम्स मल्टीप्लिकेशन, फिर 100 का, या 99 में 100 डिवाइड करके डेसिमल में, डेसिमल 99 टू द पावर फाइव, फिर डेसिमल 99 का फाइव टाइम्स, बहुत डिफिकल्ट है, नो डाउट। इसको आप बिना कैलकुलेटर के करोगे तो बहुत टाइम लगेगा। अब Binomial Theorem इस काम को कितना आसान कर देगा, इसको थोड़ा ध्यान से समझना। इसको मैं लिख दिया वन माइनस वन अपॉन हंड्रेड, ऐसा ब्रेक करना आपको आ जाएगा, ऐसा लिखा जा सकता है, क्योंकि one minus one upon hundred का मतलब हंड्रेड एलसीएम आएगा, hundred minus one ninety nine upon hundred, ऐसा आप इतना आप समझ सकते हैं। तो one minus one upon hundred लिख सकते हैं। अब देखो ये Binomial Theorem के फॉर्म में आ गया। कैसे आ गया Binomial Theorem की स्पेशल केस के फॉर्म में? First term is one, second term is rational number where one is very less than hundred, आ गया उस फॉर्म में। तो वो कॉन्सेप्ट कहता है कि फाइव सामने आके मल्टीप्लाई कर देंगे। जैसे यहाँ पर मैंने आपको फार्मूला में बताया है कि एन यहाँ आके ये मल्टीप्लाई हो गया, तो उस कॉन्सेप्ट को यहाँ पर यूज कर दें तो that equal to क्या हो जाएगा, वन माइनस फाइव मल्टीप्लाई हो गया यहाँ पर, तो five into one five upon hundred होगा, that equal to one minus ये हो जाएगा जीरो पॉइंट जीरो फाइव। फाइव में हंड्रेड आप डिवाइड कर सकते हैं, जीरो पॉइंट जीरो फाइव होगा। इसको हम सॉल्व करें तो हो जाएगा zero point nine five is answer. देखो जो काम अभी आपको बहुत डिफिकल्ट लग रहा था उसका आंसर हमने फटाफट Binomial Theorem से निकाल दिया। तो ये आपको क्वेश्चन सॉल्व करने में, न्यूमेरिकल सॉल्व करने में काम आएगा। जहां पर जिस सिचुएशन पर हम Binomial Theorem अप्लाई कर सकते हैं वहां पर उसको डायरेक्ट अप्लाई कर देंगे। ये तो मैंने न्यूमेरिक बताया, फार्मूला पर किस तरह से यूज होगा ये मैं आपको बता देता हूँ। फार्मूला पर यूज करने के लिए हम एक एग्जाम्पल लेते हैं। जैसे ग्रेविटेशन का जब हम चैप्टर पढ़ते हैं तो वहां पर एक, एक स्टेप आता है ग्रेविटेशन के टॉपिक पर।
मैं बीच बीच का स्टेप आपको समझा रहा हूँ, बीच बीच का स्टेप समझा रहा हूँ जहां पर हमको उसका यूज होगा। तो मैं अपने मेमोरी पर सीधा सीधा वो सिचुएशन ला रहा हूँ जहां पर हम उसको यूज करते हैं। तो ग्रेविटेशन के चैप्टर में हमको एक स्टेप मिलता है, वो स्टेप होता है G dash upon G equal to R square upon R plus H का होल स्क्वायर। ऐसा ही स्टेप हमको एक मिलता है जो variation of the value of G को रिप्रेजेंट करता है। यह किसी डेरिवेशन के बीच का स्टेप है, यह डेरिवेशन के बीच का स्टेप है, उसको मैं ले रहा हूं कि मैं Binomial Theorem का यूज बता रहा हूं आपको। इसको हमको सिंप्लीफाई करना है तो क्या करते हैं, that implies इसको हम लिखेंगे G dash upon G equal to R square. Denominator से आर को यदि हम कॉमन करें तो आर पावर के साथ कॉमन होगा, आर स्क्वायर हो जाएगा, फिर आर का दोनों में डिवाइड होगा तो one plus H upon R का होल स्क्वायर होगा। ऐसा हम इसको लिख सकते हैं, मतलब हमने इसके ब्रैकेट के अंदर से आर को कॉमन किया तो ऐसा लिख सकते हैं। जब कोई भी नंबर कॉमन होता है तो ध्यान रखना, कई बार स्टूडेंट्स को कॉमन निकालने में प्रॉब्लम होता है, मुझे मालूम है। तो जब कोई भी नंबर जब कॉमन होता है तो कॉमन होने का मतलब है कि वह नंबर बाहर आ जाता है ब्रैकेट के, और यदि होल पावर लगा हुआ हो तो उस पावर के साथ आता है, जैसे आर स्क्वायर हो गया, और जो नंबर बाहर आता है उस नंबर का ब्रैकेट के अंदर के सभी एलिमेंट्स में डिवीजन होता है। तो आर का आर में डिवीजन होगा तो वन आएगा, और एच का आर में डिवीजन होगा तो वन अपन आर आएगा। अब यहाँ से आप देखो न्यूमरेटर डिनोमिनेटर के आर कैंसिल आउट हो जाएंगे, ये कैंसिल आउट हो जाएगा, और उसके बाद क्या करें हम इसको उसको न्यूमरेटर में ले जाएं तो हो जाएगा therefore G dash upon G equal to, numerator में इसको ले जाएंगे तो हो जाएगा one plus H upon R का पावर माइनस टू। अब इसका पावर क्या हो जाएगा, माइनस टू होगा। That implies, अब यहाँ पर हम Binomial Theorem लगा सकते हैं, यही मैं यूज आपको समझा रहा हूँ। फर्स्ट टर्म्स इज वन, देखो फर्स्ट टर्म्स वन है, सेकंड टर्म्स रेशनल है, एच अपान आर है, और हमको मालूम है एच क्या है, बहुत छोटा है आर से। कैसे मालूम है, एच क्या है, हाइट है, किसी ऑब्जेक्ट का अर्थ सरफेस से हाइट है, और आर क्या है यहाँ पर, radius of the earth, R क्या है, अर्थ का रेडियस है। तो रेडियस के कंपैरिजन में हाइट बहुत छोटा होता है, बहुत कम होता है। तो यहाँ पर एच लेस देन आर, तो हमको क्या करना है, माइनस टू हम यहाँ आके मल्टीप्लाई कर देंगे इस तरह से, ये हो जाएगा G dash upon G equal to one minus two H upon R. ये देखिए मेरे इस लेक्चर में खास बात आप ध्यान देना, एक बात आप नोटिस करना कि यदि आप बेसिक मैथमेटिकल टूल्स को अच्छे से कर रहे होगे, आपका यहीं से शुरुआत है, बिगनिंग है मान के चलो। इसीलिए मैं आपके लिए यह स्पेशल क्लास लेके आया हूं कि यदि आप इसको बहुत अच्छे से कर लो, तो नो डाउट आपको मेरे सभी लेक्चर बहुत आसान लगेंगे। आगे चल के जब आप पूरे लेक्चर आपको मिलते जाएंगे one by one, one shot, पूरे इलेवेंथ के फिजिक्स का, पूरे ट्वेल्थ के फिजिक्स का, और फिर आईआईटी जेईई नीट के लेवल का कंटेंट जब आपको मैं प्रोवाइड कराऊंगा वन शॉट, तो ये सब चीज़ आपको तैयार रहेगा, तो आपको समझने में बहुत आसान होगा। इसलिए सभी स्टूडेंट्स को मेरा सजेशन है कि आप इसको बहुत ध्यान से और मेहनत करके प्रिपेयर करना, ओके, बार बार इसका रिवीजन करते रहना। तो ये हमारा Binomial Theorem यहाँ पर कंप्लीट हो गया, और मैं आपको जो स्पेशल यूज़ बताया इसका, ये स्पेशल यूज़ को आपको बहुत अच्छे से समझना है, ठीक है। ये मैंने बताया कि कैसे यूज़ होता है, फिर हम मैंने एक न्यूमेरिक एग्जाम्पल बताया, फिर आपको मैंने यहाँ पर एक ग्रेविटेशन का फिजिक्स का रिलेटेड एग्जाम्पल बताया, यह भी हमारा एग्जाम्पल है, ठीक है, जो उसमें यूज़ होगा। चलिए अब हम नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट करें। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा क्वाड्रेटिक इक्वेशन। क्वाड्रेटिक इक्वेशन आपने टेंथ क्लास में पढ़ा है, और क्वाड्रेटिक इक्वेशन में आपको सिर्फ फार्मूला जानना है और जानना है कि quadratic equation, quadratic equation physics में कहीं पर भी यूज हो जाता है। कोई भी हमको क्वाड्रेटिक इक्वेशन मिल जाता है और वहाँ पर हमको सिंप्लीफाई करना होता है, तो बहुत कॉमन चीज़ है, इसका यूज तो फिजिक्स में कहीं पर भी हो सकता है और आसान भी है, ये आपको पहले से पता है। तो सपोज इक्वेशन हमारा इस फॉर्म में हो, a x square plus b x plus c equal to zero, इस फॉर्म में हो, तो देयरफॉर इसका जो सॉल्यूशन होता है x equal to minus b plus minus root of b square minus four a c upon two a होता है। ये फार्मूला बस आपको याद रखना है और कुछ नहीं, एग्जाम्पल बताने की जरूरत नहीं है। वो तो ऐसा है कि मैं अपने इस लेक्चर में हर छोटे से छोटे चीज़ को आपको कवर करा रहा हूँ। मतलब मेरा फोकस है कि मेरा स्टूडेंट्स मेरे इस बेसिक मैथमेटिकल टूल्स का वीडियो देखने के बाद एक कॉमा के लिए भी उसको प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए रिलेटेड टू मैथ्स। इसलिए मैंने वो हर चीज़ को कवर कराया है जो मुझे मालूम है कि आपको पता है। मेरे को मालूम है कि आप सबको क्वाड्रेटिक इक्वेशन पता है क्योंकि आपने इसको टेंथ क्लास में पढ़ा है, लेकिन एक बार मैं मेमोराइज करा दूं, आपको याद दिला दूं, और जब आप इस वीडियो को देखो तो आपको वो रिवाइज हो जाए। खासकर नीट के प्रिपरेशन करने वाले जो स्टूडेंट्स हैं उनके प्रॉब्लम्स मैं समझता हूँ, मैं बहुत अच्छे से समझता हूँ कि जो स्टूडेंट्स नीट का प्रिपरेशन कर रहा है वो फिजिक्स में कहाँ कहाँ प्रॉब्लम फेस करता है, मुझे बहुत अच्छे तरह से पता है, क्योंकि बहुत लॉन्ग एक्सपीरियंस है मेरे को नीट के स्टूडेंट्स को पढ़ाने का, तो मुझे मालूम है कि उनको कहाँ प्रॉब्लम होता है। आईआईटी जेईई के स्टूडेंट्स को ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होता क्योंकि ऑलरेडी मैथ्स में वो मैथ्स पढ़ते रहते हैं तो बहुत आसानी से उसको कर लेते हैं, क्योंकि वो ऑलरेडी टच में रहते हैं continuous. Now next topic is arithmetic progression. Algebra में Arithmetic Progression भी एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है, ये भी आपने टेंथ में पढ़ा हुआ है।
देखिए हम एक बार आपको बता दें Arithmetic Progression क्या होता है। जैसे कहीं पर कोई नंबर लिखा है 1 3 5 7 9, this is Arithmetic Progression। Short form में हम इसको एपी कहते हैं। शॉर्ट फॉर्म में जब हम बात करते हैं तो Arithmetic Progression नहीं बोलते रहते, उसको बोलते हैं एपी। एपी बोलते हैं तो स्टूडेंट समझ जाता है कि हम क्या बोल रहे हैं। तो 1 3 5 7 9 ये एपी है। कैसे एपी है? एपी को आइडेंटिफाई करने का तरीका क्या है कि सेकंड टर्म्स में यदि फर्स्ट टर्म्स को माइनस किया जाए, मतलब यदि 3 में 1 को माइनस करें तो 2 आएगा, फिर 5 में 3 को माइनस करें 2 आएगा, 7 में 5 को माइनस करेंगे 2 आएगा, और इसको बोला जाता है कॉमन डिफरेंस। कॉमन डिफरेंस मतलब कोई ऐसा सीरीज जिसमें कॉमन डिफरेंस इक्वल हो, मतलब नेक्स्ट टर्म से प्रीवियस टर्म्स को माइनस किया जाए तो जो वैल्यू आए वो इक्वल आए, तब हम उसको क्या कहते हैं, एपी कहते हैं। तो ये क्या है, एपी है। और एपी का जो जनरल टर्म्स होता है, इसके यदि हम जनरल टर्म्स लिखें तो इसका जनरल टर्म्स होता है A, A plus D, A plus two D, A plus three D and so on. ये एपी का जनरल टर्म्स है। यहाँ पर ये फर्स्ट टर्म्स कहलाता है। यहाँ पर ये जो ए लिखा गया है ये क्या है, फर्स्ट टर्म्स है, और ये जो डी है वो डी को बोलते हैं कॉमन डिफरेंस। अभी जो मैंने लिखा कॉमन डिफरेंस, ये कहलाता है डी। और इस फॉर्म में इसके nth term के यदि हम फार्मूला लिखें, इसका nth term, इसका nth term that is also known as last term equal to होता है a plus n minus one into D. ये फार्मूला आपको याद रखना है। और एक है सम ऑफ एन टर्म्स, यदि हमको सम ऑफ एन टर्म्स निकालना हो तो एस एन इक्वल टू हम क्या लिखते हैं, n by two under bracket two a plus n minus one into D, ये फार्मूला होगा, या n by two a plus l, इस फॉर्म में हम इसके फार्मूला को लिखते हैं। तो ये दो फार्मूला आपको लर्न करके याद रखना है। ये Arithmetic Progression है। ये सब पर क्वेश्चन का जरूरत नहीं है भाई, आप ऐसा मत समझना कि सर इस पर क्वेश्चन नहीं करा रहे हैं, इस पर क्वेश्चन का जरूरत आपको नहीं है। ये सब आपने पहले भी किया हुआ है और ओनली फार्मूला लर्न करो। फार्मूला लर्न करने के बाद आप काम चल जाएगा, आपको जहां जरूरत पड़ेगा वहां पर आप इसका यूज कर लोगे। यदि आपको फार्मूला याद है तो आपको प्रॉब्लम नहीं आएगा। मैं आपको एक बार रिपीट कर दिया कि Arithmetic Progression क्या होता है। ये सब हमारे, अ, पीडीएफ फॉर्म में आपको हमारे एप्लीकेशन पर मिलेगा, वो सब वहां से स्टडी कर सकते हैं। Okay, now next topic is Geometric Progression। देखो जैसे Arithmetic Progression होता है उसी तरह से Geometric Progression होता है। Geometric Progression मेरे ख्याल से आप, अ, टेंथ में नहीं पढ़े होते हैं, तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है, थोड़ा ध्यान देना। उसी तरह से Geometric Progression का बिहेवियर, इसका नेचर क्या होता है, यहाँ पर देखो। सपोज मैं यहाँ पर कुछ वैल्यूज लिखूं, जैसे 2 4 एट, सिक्सटीन, थर्टी टू, ये देखो जीपी में है। Geometric Progression को हम शॉर्ट फॉर्म में जीपी बोलते हैं। Geometric Progression मतलब जीपी। तो ये जो मैंने सीरीज लिखा है वो जीपी में है। कैसे हम पहचाने इसको जीपी में है? देखो हम फोर में टू को डिवाइड करें तो फोर अपॉइंट टू टू आएगा, एट में फोर को डिवाइड करें तो टू आएगा। वहां पर हमने माइनस किया था, एपी में हम माइनस करते हैं और जीपी में हम क्या करते हैं, डिवाइड करते हैं, डिवाइड करते हैं। इसमें करेंगे तो टू आएगा और इसको टू को हम बोलेंगे यहाँ पर common ratio, two is called common ratio. यहाँ पर एक कॉमन रेशियो कहलाता है। इस तरह से इस बेस पर हम इसके जनरल टर्म्स लिखें तो जनरल टर्म्स क्या होगा, देखो इसका जो जनरल टर्म्स होता है एपी का वो होता है A, A R, A R square, A R cube and so on. ये होता है इसका जनरल टर्म्स, जिसमें यहाँ पर भी हम ए को बोलते हैं फर्स्ट टर्म्स, ये फर्स्ट टर्म कहलाता है, कोई भी आपके पास सीरीज होगा फर्स्ट टर्म्स, और आर, आर फॉर रेशियो, इसको बोलते हैं कॉमन रेशियो, सी आर लिख दिया मैं, ये कॉमन रेशियो कहलाता है। इस तरह से यदि इसके सम को निकाला जाए, ठीक है, तो सम किस प्रकार, सबसे पहले हम निकाल लेते हैं इसका एंथ टर्म। इसका जो एंथ टर्म होता है, जिसको लास्ट टर्म कह सकते हैं, वो होता है a into R to the power n minus one. इस फार्मूला से इसका एंथ टर्म निकलेगा और ये होगा sum of, sum of n term. तो सम ऑफ एन टर्म का दो फार्मूला होता है, एक S n equal to A into R to the power n minus one upon R minus one. ये एक फार्मूला होता है कब, जब कॉमन रेशियो का वैल्यू क्या हो, ग्रेटर देन वन हो, when the value of common ratio is one. इसको यहाँ पर मैं अलग से लिख देता हूँ, नहीं तो फार्मूला के साथ कंफ्यूज हो जाओगे। जब आर का वैल्यू, मतलब किसी सीरीज में जब कॉमन रेशियो हम निकालते हैं, वो कॉमन रेशियो का वैल्यू ग्रेटर देन वन हो तो ये फार्मूला यूज होगा। और सेकंड कंडीशन होता है एस एन का, S n equal to A into one minus R to the power n upon one minus R होता है, वन माइनस आर, ये होता है कब, जब आर का वैल्यू लेस देन वन हो, जब आर का वैल्यू लेस देन वन हो तब ये यूज करेंगे, ग्रेटर देन वन में ये। और एस इन्फिनिटी, एस इन्फिनिटी का फार्मूला होता है A upon one minus R, यहाँ पर भी आर का वैल्यू लेस देन वन होना चाहिए। एस इन्फिनिटी का फार्मूला फिजिक्स में सबसे ज़्यादा यूज हुआ है, वैसा तो कोई सा भी यूज हो सकता है। तो आपको एंथ टर्म के लिए फार्मूला याद रखना है, ये एंथ टर्म का फार्मूला है। उसके बाद एंथ टर्म के सम के लिए फार्मूला याद करना है आपको।
ये होगा, और ये फार्मूला है लेस देन वन के लिए, और ये फार्मूला, इतने फार्मूला आपको लर्न करने हैं। एस इन्फिनिटी का फार्मूला यहाँ पर सबसे ज़्यादा यूज़ होता है। ये वाला जो फार्मूला है एस इन्फिनिटी का, ये सबसे ज़्यादा यूज़ होता है फिजिक्स में, ज़्यादातर यही केस आता है। न्यूमेरिकल्स में तो बहुत ज़्यादा, ये टॉपिक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है न्यूमेरिकल्स बनाते समय। अब देखो, अभी मैं एक एक दो दो क्वेश्चन उसको बताने का मतलब नहीं है, एक क्वेश्चन उसमें अप्लाई करूँगा कुछ मतलब नहीं है, लेकिन आप उसको कहीं पर भी, जैसे एक एग्जांपल तो बता दूं, एस इन्फिनिटी का तो बता दूं कम से कम। सपोज कहीं पर कोई सीरीज है, सपोज हम एस का वैल्यू फाइंड करने वाले हैं, वहां पर हमारा सीरीज क्या है, suppose one plus one upon two plus one upon two square plus one upon two to the power three, ये मान लो अपने पास सीरीज है, प्लस अप टू इन्फिनिटी। अब हमको इसको सम निकालना है। फिजिक्स में बहुत न्यूमेरिकल में इस तरह का कंडीशन आता है। मैंने स्पेशली किसी न्यूमेरिकल के एक टर्म को लिख दिया है, समझ लो यहाँ पर, यहाँ पर मैंने फिजिक्स के एक न्यूमेरिकल्स के एक टर्म को लिख दिया हूँ, ये आता है combination of capacitor, combination of resistance, combination of cell, ये कॉम्बिनेशन वाले बहुत सारे क्वेश्चन में न्यूमेरिकल्स में आता है। ऐसा एक टर्म्स आया। अब सपोज इसको हमको कैलकुलेट करना है फर्स्ट, तो यहाँ पर देखो हियर ये जीपी है, जीपी कैसे पता चला, इसमें इसको डिवाइड करेंगे। देखो यहाँ पर आर का वैल्यू हम करेंगे तो इसमें इसको डिवाइड करेंगे, one upon two divided by one that equal to क्या आएगा, वन अपॉइंट टू आएगा। इसमें से इसको डिवाइड करेंगे तो वन अपॉइंट टू आएगा। और इसका जो फर्स्ट टर्म्स है ए, वो क्या है, वन है। तो यहाँ पर हमको इसको सम करना है, मतलब हमको एस इन्फिनिटी का फार्मूला लगाना पड़ेगा। तो एस इन्फिनिटी का फार्मूला होता है S infinity equal to A upon one minus R. ये फार्मूला मैंने अभी आपको बताया, ये, ये formula S infinity equal to A upon one minus R. इस फार्मूला को हम यहाँ पर अप्लाई कर दें तो इस फार्मूला के अप्लाई करने से क्या होगा, ए का वैल्यू अपने पास वन है और वन माइनस are, तो one minus one by two, क्योंकि आर का वैल्यू वन बाई टू हमने निकाला है। इसको सॉल्व कर लें तो that equal ये हो जाएगा one upon one minus one upon two, मतलब वन अपॉन टू आएगा, दैट इक्वल टू ऊपर जाके टू आएगा। This is the answer. इसका वैल्यू कितना आ जाएगा, टू आ जाएगा। इस तरह से हम इसको फाइंड कर सकते हैं। देखो जो सीरीज को देखने से ऐसा लग रहा था कि कैसे सम होगा, वहां को हमने सॉल्व कर लिया, किसके हेल्प से, जीपी के हेल्प से। तो ये फार्मूला से हम इसको सॉल्व कर सकते हैं। इस तरह का यूज आपको फिजिक्स में बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगा, बहुत ही ज़्यादा देखने को मिलेगा। Okay, now next topic, next topic is logarithm. ये बहुत ज़्यादा यूज होगा। एक एक टॉपिक मैं आपको पॉइंट टू पॉइंट कवर करा रहा हूँ, पॉइंट टू पॉइंट मतलब बिल्कुल मैं ध्यान में रखा हुआ हूँ अपने कि हमारा स्टूडेंट्स किस तरह से फिजिक्स को पढ़ेगा तो कहाँ कहाँ क्या उसको प्रॉब्लम होगा, कहाँ कहाँ क्या जरूरत होगा, कब उसको Binomial Theorem लगाना पड़ेगा, Arithmetic Progression लगाना पड़ेगा, Geometric Progression, लाग को पढ़ेगा, सब। तो ये सब हमने फार्मूला यहाँ पर लिखा हुआ है, ठीक है। तो ये देखो लॉगरिथमिक फार्मूला जो होगा, ये लॉगरिथमिक क्या होता है पहले मैं आपको लाग के बारे में बता दूं। तो लाग एक्चुअल में होता क्या है, एक मैथमेटिक्स है, लाग का टू टाइप्स होता है। लाग के पहले टू टाइप्स को मैं एक्सप्लेन कर दूं यहाँ पर, फिर आपको बताऊंगा मैं ये क्या है। पहले तो आप समझ लो लाग के टाइप्स। तो एक लाग होता है फर्स्ट, जिसको हम बोलते हैं कॉमन लाग। पहले मैं नेचुरल बता दूं। फर्स्ट होता है नेचुरल, नेचुरल या इसको हम नेपेरियन भी कहते हैं। जॉन लॉगी नेपेरियन ने दिया था, इसलिए उनके नाम पर इसको नेपेरियन लाग कहते हैं। और दूसरा होता है कॉमन लाग, कॉमन या इसको हम जनरल भी बोल देते हैं, जनरल लाग। तो टू टाइप्स के लाग होते हैं। पहचानते कैसे हैं दोनों लाग को अपन, कौन सा कॉमन लाग है कौन सा जनरल लाग है। तो कॉमन लाग को लिखने का जो तरीका होता है, नेचुरल लाग को सॉरी, उसको इस तरह से लिखते हैं, log log x to the base e. ये नीचे जो लिखा गया है उसको पढ़ते हैं टू द बेस ई। तो यदि लाग को इस फॉर्म में लिखा गया हो log x to the base e, तो ये क्या कहलाता है, नेचुरल लाग कहलाता है। और यदि लाग को इस प्रकार से रिप्रेजेंट किया गया हो, log x to the base a लिखा गया हो, या लाग को लिखा गया हो log x to the base ten लिखा गया हो, तो टेन के बेस पर जो लाग होता है वो लाग क्या कहलाता है, कॉमन लाग कहलाता है या जनरल लाग कहलाता है। तो ये कॉमन लाग है और ये क्या है, नेचुरल लाग है। दो तरह के लाग आपको यूज करना है। और एक इंपॉर्टेंट बात यह है कि इन दोनों में एक रिलेशन होता है। ये रिलेशन आपको न्यूमेरिकल्स बनाते समय बहुत ज़्यादा यूज करना होगा। मतलब हम नेपेरियन लाग को जनरल लाग में या जनरल लाग को नेपेरियन लाग में कन्वर्ट कर सकते हैं। किस फार्मूला से कन्वर्ट कर लेते हैं अपन उसको देखो, हमारा कन्वर्सन का फार्मूला है वो है log x to the base e. मतलब जनरल लाग को जब हमको जनरल लाग को ये सॉरी नेचुरल लाग को जब हमको कॉमन लाग में चेंज करना होता है, नेचुरल लाग को जब हमको कॉमन लाग में चेंज करना होता है तो इसमें मल्टीप्लाई करते हैं अपन 2.303 का मल्टीप्लाई करते हैं तो ये log x to the base 10 में चेंज हो जाता है। ये रिलेशन आप याद रखना, ये रिलेशन आपको बहुत ज़्यादा काम में आएगा।
ये रिलेशन आपको बहुत ज़्यादा काम में आएगा, रिलेशन को याद रखना। इसके बाद देखेंगे हम इसमें फार्मूले कि लाग का जो फार्मूला है वो कितना होता है, कौन कौन सा फार्मूला है जो हमको लाग के लिए यूज़ करना पड़ता है। और ये जो फार्मूला मैं आपको लिखूंगा ये दोनों लाग के लिए एप्लीकेबल होगा, नेचुरल लाग के लिए भी और जनरल लाग के लिए भी। तो फार्मूला मैं यहाँ पर लिस्ट आपको देते जा रहा हूँ, लिख रहा हूँ एक एक करके, वो आप ध्यान देना। सबसे पहला फार्मूला होता है मल्टीप्लिकेशन का, लाग एम इंटू एन। तो लाग एम इंटू एन का फार्मूला होता है log m plus log n, ये फार्मूला होता है। सेकंड डिवीजन का formula log m upon n. अच्छा, एक इंपॉर्टेंट बात ध्यान रखना, यदि यहाँ पर हमको बेस में कुछ लिखा हुआ ना मिले, मान लो कई बार क्या होता है आपको ऐसा मिले आर सिर्फ लिखा हो लाग एक्स, तो अंडरस्टूड है कि वह क्या है, जन, जनरल लाग है, सॉरी नेचुरल लाग है। तो अंडरस्टूड है कि वो नेचुरल लाग है, क्योंकि बेस ई को लिखना कंपलसरी नहीं होता। यदि लिखा हो तो भी ठीक है, ना लिखा हो तो भी वही माना जाता है, लेकिन इसके बेस को लिखना कंपलसरी होता है। तो ध्यान रखना, कई बार बुक्स में नोट्स वगैरह में आपको ओनली लाग लिखा हो तो परेशान मत होना कि भाई इसके बेस में तो कुछ नहीं लिखा हुआ है, क्या लें। यदि बेस में कुछ भी ना लिखा हो तो नेचुरल लाग होता है, that means वो नेपेरियन लाग होता है। तो यहाँ पर हम कुछ भी नहीं लिख रहे हैं, दोनों के लिए अप्लाई है। Log m into n, log m upon n का फार्मूला होता है log m minus log n, ये फार्मूला आप याद रखोगे। थर्ड है log m to the power n, यदि पावर एन ऊपर हो तो सामने मल्टीप्लाई हो जाता है, ये होता है एन लाग एम, ये फार्मूला है। बेसिकली आपको फार्मूला बहुत अच्छे से याद रखना है ना। और फोर्थ फार्मूला आपको याद रखना है लाग वन, लाग वन का वैल्यू जीरो होता है। कभी भी लाग वन का जो वैल्यू होगा वो जीरो होता है। लाग वन का वैल्यू जीरो होने का रीज़न क्या है, यहाँ पर मैं आपको थोड़ा सा रीजन भी एक्सप्लेन कर दूं। क्या है, हम लाग वन को लिख सकते हैं log x to the power zero लिख सकते हैं। क्यों लिख सकते हैं? क्योंकि वन को लिख सकते हैं x to the power zero. अब यहाँ पर जो जीरो है उसको सामने मल्टीप्लाई कर दें इस फार्मूला से, क्योंकि जो पावर होता है सामने मल्टीप्लाई हो जाता है, तो ये हो जाएगा जीरो लाग एक्स, और zero log x equal to क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। इस तरह से हम क्या कर सकते हैं, इसको लाग वन को जीरो लिख सकते हैं। तो लाग वन का वैल्यू जीरो होता है। आगे समझ में आप में वन को लिख सकते हैं x to the power zero, फिर जीरो सामने आएगा और सबको जीरो कर देगा। ये फाइव मल्टी फोर फाइव कुछ स्पेशल फार्मूला है, इसको ध्यान में रखना। ये फार्मूला है log a to the base e into log e to the base a हो तो इनका मल्टीप्लीकेशन वन होता है। That means लाग यदि म्यूचुअली चेंज हो जाए, मतलब जो लाग जिसका फाइंड कर रहे हैं वो बेस में चला है, तो दोनों का प्रोडक्ट ऑलवेज वन होता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट रिलेशन है, बहुत जगह काम आता है। और सिक्स नंबर का फार्मूला आप याद रखना कि log e to the base e का वैल्यू वन होता है। Log e to the base e का वैल्यू वन होता है, that means जिसका लाग निकाला जा रहा हो और उसी का बेस हो जिसका लाग निकाला जा रहा हो उसी का बेस भी बना दिया जाए तो वहाँ पर क्या होता है, वो वन हो जाता है उसका वैल्यू। इतने फार्मूले आपको लाग में याद रखना है, इसके बाद आपको लाग में कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। इतना फार्मूला आपको याद करना है। इसको आप या तो वीडियो देखते देखते नोट्स बना लो, स्क्रीनशॉट ले लो, बहुत तरीके हैं आपके पास, या हमारे एप्लीकेशन में आपको इसका पीडीएफ फॉर्म में नोट्स, फ्री नोट्स आपको मिलेगा, एप्लीकेशन से आप उसको डाउनलोड कर सकते हो। ओके, तो कई रिसोर्स हमने आपको दिया हुआ है, कहीं से भी आप करो, लेकिन ये सब आप अच्छे से प्रिपेयर करोगे। मैं बार बार आपको याद दिला रहा हूँ कि बेसिक मैथमेटिकल टूल्स जितना स्ट्रांग होगा आपका फिजिक्स उतना स्ट्रांग होगा। मेरा बहुत लंबा एक्सपीरियंस है, बहुत से स्टूडेंट्स नीट सिर्फ इसलिए नहीं निकाल पाते क्योंकि फिजिक्स उनका ठीक से नहीं बनता, और फिजिक्स इसलिए नहीं बनता क्योंकि उनका बेसिक मैथमेटिकल टूल्स पुअर है। जितना एफर्ट आप फिजिक्स पढ़ने में लगाते हो उससे पहले आपको बेसिक मैथमेटिकल टूल्स को स्ट्रांग करने में लगाना चाहिए, तो उधर का काम आपका बहुत आसान हो जाएगा। ये मैंने देखा है, बहुत लंबे समय से पढ़ा रहा हूँ, मुझे मालूम है। तो ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है। अब हमको ALGEBRA का एक लास्ट रूल और पढ़ना है, फिर यहाँ पर हमारा ALGEBRA कंप्लीट हो जाएगा। वो है लॉज ऑफ इंडाइसेस कह सकते हैं। लॉज ऑफ इंडाइसेस का मतलब पावर का रूल को हम लॉज ऑफ इंडाइसेस बोलते हैं। जो पावर के जो रूल्स होते हैं, जो पावर सॉल्व करने के रूल्स होते हैं, जैसे अभी आपको समझ में आ जाएगा, कई लोग को नाम नहीं पता रहता लेकिन फार्मूला पता रहता है। जैसे x to the power m into x to the power n, अब आपको याद आ गया होगा, तो ये होता है x to the power m plus n, ये सबको पता है, इसके बिना ALGEBRA में काम ही नहीं चलता। फिर भी मैं याद दिला देता हूँ, x to the power m upon x to the power n equal to x to the power m minus n. Third formula is x to the power m का whole power n equal to x to the power m into n, and fourth formula is x to the power zero equal to one, x to the power zero equal to one, ये होता है। और कुछ स्पेशल फार्मूला मैं इसमें आपको बता रहा हूँ, जैसे फिफ्थ वो क्या है, one upon x to the power m जब न्यूमरेटर में जाता है तो x to the power minus m हो जाता है, इसको आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। या जैसे कहीं पर ऐसा लिखा हुआ है x to the power m minus n, तो इसको हम लिख सकते हैं x to the power m upon x to the power n. ये कुछ तरीके हैं, ये आपको याद रखना है। कई बार स्टूडेंट ऐसे छोटी छोटी बातों पर कंफ्यूज होते रहते हैं, मुझे मालूम है, मुझे तो वो एक एक कॉमा तक पता है जहाँ पर स्टूडेंट प्रॉब्लम फेस करता है, एक कॉमा भी पता है जहाँ स्टूडेंट फेस करता है, क्योंकि इतने लंबे समय से मैं ऑफलाइन क्लास में पढ़ा रहा हूँ, तो स्टूडेंट्स के जो कॉमन क्वेश्चन आते हैं क्लास में, सर ये कैसे हुआ, सर वो कैसे हुआ, तो मैं अपने ऑनलाइन क्लास में या यूट्यूब के अपने क्लास में वो सारी बातों को ध्यान में रखता हूँ कि एक स्टूडेंट ऑफलाइन क्लास में जब होता है तो जो डाउट्स हमसे पूछता है, क्यों ना मैं ऑनलाइन क्लास में उनको बिना पूछे ही प्रोवाइड कराऊं, ताकि मुझे पता है कि स्टूडेंट्स यहाँ प्रॉब्लम फेस करता है। इसलिए मैं बहुत छोटी छोटी चीज़ों पर डिस्कस कर रहा हूँ और आपके प्रॉब्लम्स मुझे आपसे मिले बिना ही पता है।
आपके प्रॉब्लम्स मुझे आपसे मिले बिना ही पता है, मुझे एक्सपीरियंस है कि स्टूडेंट्स को कहाँ प्रॉब्लम आता है, इसलिए मैं कोशिश कर रहा हूँ। और आपको पहले से पता है तो नो डाउट अच्छी बात है, रिविजन हो जाएगा, लेकिन जिसको नहीं पता है उनको सबको बहुत ध्यान से समझना है। ओके, तो ये लॉज ऑफ इंडाइसेस ये आपको बहुत अच्छे से प्रिपेयर करना है। ओके, चलिए, तो अब हमारा यहाँ पर ज्योमेट ये सॉरी ALGEBRA कंप्लीट हो गया। ALGEBRA मैंने आपको डीपली पढ़ाया, पूरा का पूरा ALGEBRA मैं आपको कंप्लीट ए टू जेड पढ़ा दिया, उसको आप अच्छे से तैयार कर लेना। Next mathematics is trigonometry. Trigonometry तो आपका बहुत फ्रेंडली मैथमेटिक्स है, आपने इलेवंथ क्लास सॉरी टेंथ क्लास में TRIGONOMETRY अच्छे से पढ़ा है, टेंथ क्लास में पढ़ा है। कुछ रीजनल बोर्ड्स के स्टूडेंट्स, सीबीएसई के स्टूडेंट तो टेंथ में TRIGONOMETRY पढ़े हैं, लेकिन जो स्टेट बोर्ड के स्टूडेंट्स हैं वो बहुत जगहों में नाइन्थ से ही स्टार्ट हो जाता है। तो आपने TRIGONOMETRY तो अच्छे से पढ़ा है। चलिए, तो मैं एक बार फटाफट इसका आपको रिविज़न तो करा दूं और उसके बाद बता दूं, बेसिक से ही बता दूं कि TRIGONOMETRY क्या है, भाई हम उसमें किस तरह से। ये सपोज अपने पास एक राइट एंगल ट्राइंगल है, सपोज हमने एक राइट एंगल ट्राइंगल बनाया और TRIGONOMETRY राइट एंगल ट्राइंगल पर अप्लाई होता है। आपको पता है कि राइट एंगल ट्राइंगल की पूरी प्रॉपर्टीज को हम TRIGONOMETRY में स्टडी करते हैं। वैसे तो और विशेष सिचुएशन पर भी इसका यूज होता है, लेकिन बेसिकली हम TRIGONOMETRY को स्टडी करते हैं किसके लिए, राइट एंगल ट्राइंगल के लिए। तो एक राइट एंगल ट्राइंगल अपने पास है, इसका नाम है सपोज ए बी सी, और ये बी एंगल पर 90 डिग्री है, यहाँ पर है 90 डिग्री है, इस तरह से। अब इसमें होता क्या है कि हम TRIGONOMETRY में जो इसके साइड्स के नाम हैं, बाकी जगह तो हम साइड्स के नाम नहीं रखते, लेकिन TRIGONOMETRY में हमने क्या किया हुआ है, इसके सभी साइड्स के नाम हैं। सबसे पहले तो ये बता दूं मैं इसका, इसके साइड्स का क्या क्या नाम है। तो पहला नाम हमारा जो है ये, ये वाला जो साइड है जो आपको दिख रहा है ए सी, जो लेंथ में सबसे बड़ा साइड है, इसको बोलते हैं हाइपोटेनियस, ये हाइपोटेनियस है। अब ये जो ए बी है और बी सी है, ये दोनों में एक बेस है और एक परपेंडिकुलर है। तो बेस और परपेंडिकुलर का डिटर्मिनेशन हम एंगल के बेस पे करते हैं। किस तरह से एंगल के बेस पे करते हैं? सपोज मैं एंगल सी को थीटा सपोज कर लूं, इसको मैं थीटा सपोज कर लूं, तो उस कंडीशन में ए बी क्या होगा, परपेंडिकुलर होगा।
तब ये परपेंडिकुलर होगा। मतलब जो अननोन एंगल होता है या हम जिस एंगल के बारे में बात करते हैं, हम जिस एंगल के बारे में बात कर रहे होते हैं उस एंगल का सामने वाला जो साइड होता है वह क्या होता है, परपेंडिकुलर होता है। सपोज मैं इस एंगल के बारे में बात करता तो ये परपेंडिकुलर हो जाता, तो थर्ड साइड यहां पर क्या होगा, बेस। इस प्रकार से यहां पर परपेंडिकुलर हाइपोटेनियस बेस इसका नाम कहलाता है, इनके नेम है। और सबसे पहले TRIGONOMETRY में इसके साइड्स के जो रेशियो निकाले गए, जिसको बोलते हैं अपन ट्रिग्नोमेट्रिकल, ट्रिग्नोमेट्रिकल रेशियोस। इनको रेशियो क्यों बोला जाता है? ट्रिग्नोमेट्रिकल रेशियोस का मतलब होता है the ratio of the length of two sides. TRIGONOMETRY का सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि इसमें जो थ्री साइड्स होते हैं राइट एंगल ट्राइंगल में, या राइट एंगल ट्राइंगल के जो थ्री साइड्स हैं वो साइड्स का जो रेशियो है उस सभी रेशियो को अलग-अलग नाम से जाना जाता है। सभी के रेशियो के नाम अलग-अलग हैं। तो यहाँ पर हम देखें किस किस रेशियो के नाम क्या क्या हैं। तो जिसमें सबसे पहले हम देखें first, first trigonometrical ratio is called sine theta, और साइन थीटा इक्वल टू होता है परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस। ये परपेंडिकुलर है, ठीक है, ये हाइपोटेनियस है। Second is cos theta. Cos theta होता है बेस अपॉन हाइपोटेनियस। देखो ये सब आपको पता है, फिर भी आपको मैं फटाफट एक एक बार बता रहा हूं, उससे कुछ नुकसान नहीं। अब साइन थीटा और कॉस थीटा को हम क्या कहते हैं, ये एक्चुअल में प्रिंसिपल ट्रिग्नोमेट्रिकल रेशियोज हैं, मतलब मेन है ये। साइन और कॉस दो बने पहले, और बाद में जो फोर और बने वो साइन और कॉस के हेल्प से बने। कैसे बने देखो, जब थर्ड ट्रिग्नोमेट्रिकल रेशियो बना जिसको हम टेन थीटा कहते हैं, तो साइन और कॉस के रेशियो से बना, मतलब साइन थीटा में कॉस थीटा को हम डिवाइड कर दिए तब टेन बना। That mean ten, ten किससे प्रोड्यूस हुआ है, साइन और कॉस से हुआ है। अब साइन और कॉस को हम डिवाइड कर दें तो हाइपोटेनियस कैंसिल आउट हो जाएगा, तो ये हो जाएगा परपेंडिकुलर अपॉन बेस हो जाएगा। इस तरह से tan theta perpendicular upon base हो जाता है। फिर हमने क्या बनाया, काट थीटा बनाया। काट थीटा बनाने के लिए क्या किया, कॉस थीटा में साइन थीटा को डिवाइड कर दिया। कॉस थीटा में साइन थीटा को डिवाइड कर दिया तो वो हो गया बेस अपॉन परपेंडिकुलर हो गया, और ये टेन का रेसिप्रोकल हो गया तो एक नया रिलेशन मिल गया अपने को वन अपॉन टेन थीटा। इतने रिलेशन है इसके, that mean the reciprocal of tan theta is cot theta. इस तरह से तो बेसिक ट्रिग्नोमेट्रिकल रेशियो हमारे पास साइन और कॉस ही था, बाकी सब के सब साइन और कॉस से जनरेट हुए। इसके बाद फिफ्थ नंबर में जो आता है जिसको हम सेक थीटा कहते हैं, तो sec theta is the reciprocal of cos theta. देखो सब बेसिकली सब साइन और कॉस से ही पैदा हो रहे हैं, तो कॉस का रेसिप्रोकल मतलब ये क्या हो जाएगा, हाइपोटेनियस अपॉन बेस हो जाएगा ये। And last and six trigonometrical ratio is cosec theta. Cosec theta reciprocal of sine theta होता है, ये साइन थीटा और इक्वल टू इसका अपन रेसिप्रोकल करेंगे तो हाइपोटेनियस अपॉन पर इतना होता है। तो ट्रिग्नोमेट्रिकल रेशियोज को आपको ध्यान में रखना है, ये आप सबको पता है। ओके, अब हम देखें यहाँ पर इसका कुछ थ्योरम, जिसमें सबसे पहले हमको समझना है Pythagoras theorem. Pythagoras theorem, Pythagoras एक साइंटिस्ट है, मैथमेटिशियन है, और पाइथागोरस ने परपेंडिकुलर बेस और हाइपोटेनियस तीनों साइड्स पर एक रिलेशन दिया जिसको हम पाइथागोरस थ्योरम कहते हैं। और इन्होंने क्या बताया कि हमेशा हाइपोटेनियस का जो स्क्वायर होगा वह बेस के स्क्वायर और परपेंडिकुलर के बेस के स्क्वायर के इक्वल होगा। That means इसको हम क्या लिख सकते हैं, h equal to under root of base square plus perpendicular square. ये कहलाता है पाइथागोरस थ्योरम, और कुछ नहीं, इसको याद रखना है, आपको याद है मुझे मालूम है। और इस बेस पर, इस बेस पर ट्रिग्नोमेट्रिकल के थ्री बेसिक फार्मूले बने। तो इसका जो बेसिक फार्मूला बना जिस पर पूरा trigonometry चलता है, इसका बेसिक फार्मूला है, trigonometry की जान है ये समझ लो। ये पाइथागोरस थ्योरम पर ही जब इस पर क्या किया पाइथागोरस थ्योरम पर, अब उसका डेरिवेशन नहीं बता रहा हूं मैं आपको, एक बार परपेंडिकुलर को डिवाइड कर दिए, एक बार बेस को डिवाइड कर दिए, एक बार हाइपोटेनियस को, बारी बारी से, एक बार हाइपोटेनियस डिवाइड किया, फिर परपेंडिकुलर डिवाइड किया, फिर बेस डिवाइड किया। तो तीनों साइड्स को बारी बारी से डिवाइड करने पर हमको थ्री रिलेशन मिल गए इसमें। और वो थ्री रिलेशन कौन कौन से मिले? फर्स्ट रिलेशन अपने को मिला sine square theta plus cos square theta equal to one, ये मिला। और ध्यान रखना ये फार्मूला बहुत बार इस फार्म में यूज होता है, sine theta equal to root of one minus cos square theta. Student समझ नहीं पाते कहाँ से आ गया, तो आपको केवल फार्मूला लर्न नहीं करना है, फार्मूला और डिफरेंट डिफरेंट फॉर्म में यूज होता है वो भी। देखो एक चीज़ आप हमेशा ध्यान रखना, जितना ज़्यादा आपका कमांड रहेगा फार्मूला पर आप उतना ही फास्ट वर्क कर पाएंगे। और कॉम्पिटिटिव एग्जाम में सेलेक्ट होने का पहला फंडा है स्पीड। नॉलेज बस से काम नहीं चलता, नॉलेज विथ स्पीड। आपको नॉलेज तो होना ही चाहिए और उसको बहुत फास्ट रिप्रेजेंट करना आना चाहिए, तभी आप नीट या आईआईटी जेईई में अच्छा कर पाओगे। और आपको यदि सिर्फ नॉलेज है, घंटों में आप किसी क्वेश्चन को बना रहे हैं तो उससे काम नहीं चलेगा, उतने देर में तो आपके कॉम्पिटिटर कहाँ पहुँच जाएंगे। तो इसलिए आपको sine square theta plus cos square theta one पता है, लेकिन कहीं पर इसको ऐसा लिखना है, अब आप उसको सोचने लगे पाँच मिनट तक वो ट्रांसफर होगा, रूट होगा, तब तो दिक्कत हो जाएगा। इसलिए उसको आपको याद रखना है। आर इसको यदि हमको कास थीटा लिखना है तो कास थीटा इक्वल टू लिख सकते हैं root of one minus sine square theta. Okay, इसी तरह से सेकंड फार्मूला होता है sec square theta equal to one plus tan square theta, ये होता है। और थर्ड फार्मूला होता है cosec square theta equal to one plus cot square theta. तो ये sine square theta plus cos square, तो ये ये थ्री फार्मूला आपको बहुत अच्छे से तैयार करके रखना है। इनके बेस पर ही क्या है पूरा हमारा काम चलता है, ठीक है। जैसे इसको अपन और ट्रांसफर करके लिखें, अपन समझ लो इसको ट्रांसफर करके लिखें तो हम टेन थीटा इक्वल टू हमको जनरली जरूरत पड़ता है, तो जनरली टेन स्क्वायर थीटा जब हमको पड़ता है तो tan square theta equal to हम क्या लिख सकते हैं, इसको sec square theta minus one, sec square theta minus one लिखते हैं ट्रांसफर करके। और यहाँ पर जब हमको काट स्क्वायर थीटा की जरूरत पड़ता है, काट स्क्वायर थीटा, तब हम क्या लिखते हैं cosec square theta, cosec square theta minus one, इस फॉर्म में भी लिखते हैं। तो ट्रांसफर करके डिफरेंट डिफरेंट फॉर्म में भी आपको लिखना आना चाहिए। ओके, क्लियर यहाँ तक? ठीक, तो ये फार्मूला आप अच्छे से लर्न कर लेना। इसके बाद इसमें कुछ फार्मूले हैं, देखो अभी फार्मूला को मैं आपको और कई पैटर्न इसका बताऊंगा याद करने का। इसमें कुछ फार्मूले जो आपको लर्न करने हैं, addition formula, subtraction formula, CD formula, ये सब फार्मूला आपको याद करना है। और साइन से लेके कोसेक तक जीरो से 90 डिग्री तक का जो वैल्यू होता है उसको आपको याद करना है। हालांकि उसको भी मैं याद करने का आपको तरीका बताऊंगा, लेकिन एंगल आपको याद रहने चाहिए। तो चलिए मैं आपको पहले एडिशन सब्ट्रैक्शन फार्मूला बता दूं, उसके बाद फिर ये फार्मूला बताऊंगा। देखो एडिशन फार्मूला, एडिशन फार्मूला ये तो आपको लर्न करना है, याद कर लेना। सम का फार्मूला एडिशन, जैसे साइन ए प्लस बी का फार्मूला होता है sine A cos B plus cos A sine B, ये फार्मूला आपको फिजिक्स में बहुत यूज होगा। Cos A plus B, cos A cos B minus sine A sine B. इसी तरह से टेन ए प्लस बी का formula tan A plus tan B upon one minus tan A into tan B. और ये फार्मूला बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये और ये, ये दोनों फार्मूला। साइन टू ए का formula two sine A cos A, cos two A का formula cos square A minus sine square A, इसी को हम लिख सकते हैं one minus two sine square A, और इसी को लिख सकते हैं two cos square A minus one. यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट बात ध्यान रखना, यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ, जैसे यहाँ पर ये साइन टू ए है, यहाँ पर साइन टू ए है, सपोज इसको मेरे को साइन ए के लिए लिखना है, सपोज इस फार्मूला को मेरे को साइन ए के लिए लिखना है, तो जैसे मैंने यहाँ पर क्या किया, टू का हाफ कर दिया, साइन टू ए का फार्मूला ये है और उसको मेरे को साइन ए के लिए लिखना है, मतलब एंगल को मैंने हाफ कर दिया, तो राइट साइड में भी एंगल हाफ हो जाएगा, मतलब ये हो जाएगा two sine A by two into cos A by two, क्योंकि बहुत बार फार्मूला को हम इस फॉर्म में भी यूज करते हैं, तो ध्यान रखना इस प्रकार से हो जाएगा। और सिमिलरली यहाँ पर भी हो जाएगा, जैसे यहाँ पर भी हम करना चाहें तो कास को टू ए को ए करें तो सब जगह A by two, A by two हो जाएगा, टेन के लिए भी हो जाएगा। तो इससे आप समझ जाना कि किस प्रकार से फार्मूला को हम ऐसा चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर जितना डिवाइड करोगे उतना यहाँ पर भी डिवाइड करना पड़ेगा। यहाँ पर हमने टू डिवाइड किया तो यहाँ पर भी टू डिवाइड, यहाँ थ्री डिवाइड करते तो वहाँ थ्री डिवाइड हो जाएगा।
वहाँ फोर डिवाइड करोगे वहाँ फोर डिवाइड हो जाएगा। मतलब लेफ्ट हैंड साइड में आप एंगल में जितना डिवाइड करोगे राइट हैंड साइड में उतना ही डिवाइड हो जाएगा। ओके, now difference formula या सब्सट्रैक्शन का फार्मूला। सब्सट्रैक्शन का फार्मूला क्या कहता है, देखो सब्सट्रैक्शन फार्मूला में sine A minus B equal to sine A cos B minus cos A sine B, cos A minus B equal to cos A cos B plus sine A sine B और टेन ए माइनस बी। ये फार्मूला भी आपको लर्न करना है। तो TRIGONOMETRY बेसिकली फार्मूला पर ही बेस्ड है, यहाँ पर हमको फार्मूला लर्न करना ही होता है, ठीक है। ये हो गया हमारा डिफरेंस फार्मूला। डिफरेंस फार्मूला के बाद आप देखो नेक्स्ट फार्मूला हमारा Transformation Formulae. Transformation Formulae में क्या होता है, हमको ट्रांसफर करते हैं एक को दूसरे में, तो दोनों का सम का रिजल्ट क्या होता है ये देखना है। ये है sine A plus B plus sine A minus B equal to two sine A cos B, cos A minus B minus cos A plus B equal to two cos A cos B, sine A plus B minus sine A minus B, ये होता है। हालांकि ये फार्मूला कम यूज होता है, बहुत ज़्यादा रेयर यूज होता है, तो ये फार्मूला जैसे आपको तुरंत याद ना हो तो प्रेशर मत लेना इसका, ये कम यूज होता है, इसका ज़्यादा यूज होता है। ये मैंने पहले बताया, ये सॉरी इसका, इसका सबसे ज़्यादा यूज होता है, ये वाला फार्मूला, ये वाला फार्मूला, इसका बहुत ज़्यादा यूज होता है, बाकी कम होता है, लेकिन याद रहना चाहिए, धीरे धीरे याद रखना। और ये एक फार्मूला जो मैं आपको बता रहा हूँ उसको बोलते हैं सी डी फार्मूला। ये फार्मूला बहुत ज़्यादा यूज होता है, ये सी डी फार्मूला का बहुत ज़्यादा यूज होगा। Sine C plus sine D equal to two sine C plus D by two cos C minus D by two, cos C plus cos D equal to A, sine C minus sine D equal to A, cos C minus cos D equal to A. तो ये फार्मूला भी आप लर्न कर लोगे। इसका आप तो स्क्रीनशॉट ले लो, इसलिए मैं स्क्रीन के सामने से हट गया हूँ, है ना, तो आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं और आपको तो नोट्स मिलेगा ही, मैंने बताया। तो ये फार्मूले आपको अच्छे से तैयार करने हैं। ओके, अब देखो यहाँ पर मैं अब आपको एक ऐसा फार्मूला बताने जा रहा हूँ जिसको मैं 54 फार्मूला नाम दिया हूँ, उसका मैंने नाम दिया है 54 फार्मूला। अब 54 फार्मूला आपको काउंटिंग गिनती सुन के आपको बहुत डर लगने लगा होगा, मैं 54 फार्मूला कैसे याद करेंगे सर, और यूज़ भी बहुत होता है उसका, बहुत ज़्यादा यूज़ है फिजिक्स में। तो 54 आप काउंटिंग पर मत जाओ, मैं उसको आपको लर्न करने का अभी एक टेक्निक ट्रिक्स बताऊंगा। तो आप within a 5 minute, maximum 10 minute, 10 minute में आपको 54 फार्मूला मैं अभी यहीं इसी टाइम आपको लर्न करा दूंगा। बस मेरे टेक्निक को आपको समझना है, ठीक है। चलिए तो हम उस पर बात करें पहले 54 फार्मूला पर।
इसका मैंने नाम ही रख दिया 54 फार्मूला। मेरे स्टूडेंट समझ जाते हैं कि 54 फार्मूला बोल रहा हूं, मतलब मैं किस पर बात करूं। बुक में ऐसा नहीं मिलेगा ना आपको कि कहीं आप किसी राइटर के बुक में सर्च करने लगे कि ये 54 फार्मूला कहाँ पर मिलेगा भाई, तो 54 फार्मूला ऐसा कहीं बुक में नहीं मिलेगा, ये मैं आपको बता रहा हूँ काउंट करके। अब ये 54 है कौन, पहले ये गिनती करा दूँ तब तो बनेगा भाई, आपको पता भी तो चले ना कि 54 कौन कौन से हैं। एक बार मैं ऐसी रफ काउंटिंग करा देता हूँ, आपको ध्यान से सुनना। ये 54 हैं, जैसे साइन 90 माइनस थीटा और फिर इसका प्लस वाला भी साथ ही 90 प्लस थीटा, दो हो गए। अब 6 ट्रिग्नोमेट्रिकल रेशियो होते हैं, तो साइन के 2 माइनस और प्लस वाला, तो पूरे कोसेक तक ले गए तो 6 टू जा 12, आप समझ गए होंगे कि ये हो जाएंगे 12। उसके बाद हम देख लें साइन 180, ये तो 90 वाला हो गया। अब 180 माइनस थीटा और उसी तरह से साइन 180 प्लस थीटा, वैसी कास, कास से लेके कोसेक तक ये भी 12 हो जाएंगे। उसके बाद हम देखें साइन 270 माइनस थीटा और साइन 270 प्लस थीटा, इसके भी 12। उसके बाद देखो यहीं पर लिख देता हूँ, उसके बाद साइन 360 प्लस थीटा और साइन 360 माइनस थीटा, इसके भी 12, और साइन माइनस थीटा सभी निगेटिव एंगल, इसके 6 की माइनस वाले के ही रहेंगे। इनको काउंट करो, ये आता है 54। ये 54 फार्मूले हैं। तो ये पूरा जो 54 फार्मूला है, इसका कभी भी कहीं पर भी फिजिक्स में जरूरत पड़ जाता है। अब कोई इसका पूरा लिस्ट बना के, जैसे बुक में दिया रहता है, बुक में प्रॉपर लिस्ट दिया रहता है, तो पूरा लिस्ट बना के यदि कोई इसको लर्न करना चाहे, रटना चाहे तो पॉसिबल नहीं है, और कर भी ले तो कितना दिन याद रहेगा, फिर कंफ्यूजन बहुत होगा, एक दूसरे के साथ में भूल जाएगा। तो यहाँ पर हम इसको याद करने का आपको कुछ टेक्निक बता रहे हैं, उस टेक्निक से आपको उसको सॉल्व करना है, ठीक है। चलिए तो देखें हम, अब मैं बताता हूं कि उनको यूथ याद कैसे कर रहे हैं अपने को। तो याद करने के लिए हम कुछ रूल्स बनाते हैं। ये रूल्स में सबसे पहले रूल्स नंबर फर्स्ट, जो हमको इसके क्वाड्रेंट में साइन को रिप्रेजेंट करेगा वो हमको बताना है। तो सबसे पहले देखो, ये जो पहला रूल मैं बता रहा हूं वो उसके प्लस माइनस के डिटर्मिनेशन के लिए है। ध्यान से समझना भाई, इसको रूल को ध्यान देना, बाकी याद हो जाएगा। ये 0 डिग्री का लाइन है, ये 90 डिग्री है, यहाँ पर 180 डिग्री है, यहाँ पर 270 डिग्री है। अब देखो 0 से 90 डिग्री तक फर्स्ट क्वाड्रेंट कहलाता है, 90 से 1 तक सेकंड क्वाड्रेंट कहलाता है, 180 से 270 तक थर्ड क्वाड्रेंट कहलाता है और 270 से 0 तक ये फोर्थ क्वाड्रेंट कहलाता है। ये फोर्थ क्वाड्रेंट में हम ट्रिग्नोमेट्रिकल रेशियो को डिवाइड करके चलते हैं। ओके, अब 0 से 90 डिग्री तक का जो हमारा पोर्शन है फर्स्ट क्वाड्रेंट, इसमें ऑल ट्रिग्नोमेट्रिकल रेशियोज क्या होते हैं, पॉजिटिव होते हैं। All trigonometrical ratios are positive, सब के सब इसमें पॉजिटिव होते हैं। 90 डिग्री से 180 तक जो होता है उसमें साइन और कोसेक पॉजिटिव होते हैं, sine and cosec they are positive. 180 से 270 तक में टेन और काट ये दोनों पॉजिटिव होते हैं, और 270 से ये 360, 0 मतलब ये 360 भी होता है। यहाँ पर कास और सेक ये दोनों पॉजिटिव होते हैं और बाकी सब निगेटिव होते हैं। बाकी इनको छोड़ के जो कुछ भी है वो सब के सब निगेटिव होते हैं, ये ध्यान रखना है। तो पहला रूल ये है। फर्स्ट रूल क्या कहता है, यहाँ पर रूल को मैं इन वर्ड भी लिख दूंगा, यहाँ पर इन वर्ड भी लिख देता हूँ, एक स्लोगन की तरह लिख देता हूं मैं। First rule, all sine tan cos plus, others are minus, others are minus. इसका मतलब क्या हुआ कि फर्स्ट में आल, सेकंड में साइन, अब साइन का रेसिप्रोकल कोसेक होता है उसको काउंट करने की जरूरत नहीं है। All sine tan cos plus, others are minus. All sine tan cos plus होता है और बाकी सबको हम क्या लेंगे, माइनस लेंगे। ये मैंने यहां पर बताया पहला रूल। सेकंड रूल में आप देखो, सेकंड रूल क्या कहता है कि in the case of, in the case of 90 and 270 degree, 90 degree and 270 degree, 90 degree और 270 का जो केस होगा, मतलब केस का मतलब अभी जो हमने 54 काउंट किया उस 54 में जो 90 डिग्री और 270 डिग्री का जो भी केस होगा वो सभी केस में कन्वर्सन किस तरह से होगा। वहां पर यदि साइन रहेगा तो साइन कन्वर्ट हो जाएगा कास में और कास कन्वर्ट हो जाएगा साइन में, साइन कन्वर्ट हो जाएगा कास में, कास कन्वर्ट हो जाएगा साइन में। टेन रहेगा तो टेन कन्वर्ट होके काट बन जाएगा और काट कन्वर्ट हो जाएगा किसमें, टेन में हो जाएगा। और यदि सेक रहेगा तो सेक कन्वर्ट हो जाएगा कोसेक में और कोसेक कन्वर्ट हो जाएगा सेक में।
इस तरह से 90 डिग्री और 270 डिग्री के केस में, in the case of 90 degree and 270 degree यहां पर ये केस हो जाएगा, मतलब चेंज हो जाएगा। Okay, and third is, third is in the case of, in the case of, यही लिख देता हूं मैं, 180 degree and 360 degree, 180 degree and 360 degree there there will be no change. सीधा लिख देता हूं मैं, नो चेंज, नो चेंज, मतलब 180 डिग्री और 360 डिग्री के केस में कोई चेंज नहीं होगा, मतलब साइन साइन रहेगा, कास कास रहेगा, टेन टेन रहेगा, सेक सेक कोसेक कोसेक रहेगा, ठीक है ये। और फोर्थ रूल है, इसका जो फोर्थ रूल है वो है all negative angles are, all negative angles are in fourth quadrant. इसका मतलब क्या हुआ, ये जो निगेटिव एंगल होंगे, यहां पर मैं यहां पर भी लिख देता हूं, यहां पर ऑल निगेटिव एंगल्स, सभी निगेटिव एंगल्स को फोर्थ क्वाड्रेंट में कंसीडर किया जाता है। मतलब ये रूल है कि जितने भी निगेटिव एंगल होंगे, चाहे वो माइनस ट्वेंटी डिग्री हो, चाहे माइनस वन थाउजेंड डिग्री हो, चाहे माइनस फाइव हंड्रेड डिग्री हो, यदि डिग्री निगेटिव है तो डिग्री यदि निगेटिव है तो वहां पर हमको उसको फोर्थ क्वाड्रेंट में लेना है। तो फोर्थ रूल में मैंने लिखा है all negative angles are in fourth quadrant. अब ये रूल को एक बार ध्यान से आप बिठाओ, इसका स्क्रीनशॉट ले लो या दिमाग में बिठाओ, क्योंकि अभी मैं 54 फार्मूला का अभी क्लास में ही आपको प्रैक्टिस कराऊंगा कि हम उसको बनाते कैसे हैं। तो मैं स्क्रीन से हटता हूं, इसको आप एक बार लिख लो या फिर स्क्रीनशॉट ले लो। ओके ओके, तो चलें क्वेश्चन की प्रैक्टिस करें। अब इस पर फार्मूला आप लोगों ने लर्न कर लिया होगा। देखिए यहाँ पर जो 54 फार्मूला के लिए जो मैं रूल्स बनाया हूँ, इसके बेस पर अपने को अब क्या करना है, कुछ क्वेश्चन की प्रैक्टिस करते हैं तो आपको समझ में आएगा। जैसे देखिए, सपोज हमको फाइंड करना है, पूरे रूल्स को अप्लाई करना है और कुछ नहीं। सपोज अपने को जानना है कि साइन 90 प्लस थीटा क्या होता है। मान लो कुछ छोटे छोटे एग्जाम्पल अपन लेते हैं कि साइन 90 प्लस थीटा अपने को लेना है। साइन 90 प्लस थीटा का वैल्यू फाइंड करना है तो सबसे पहले हम ये देखेंगे कि ये वैल्यू किस, पहले ये देखना है कि किस क्वाड्रेंट में आता है।
तो ये क्वाड किसमें आएगा, सेकंड क्वाड्रेंट में आएगा। 90 प्लस थीटा मतलब यहाँ पर देखो ये 90 डिग्री है और प्लस थीटा मतलब आगे जाओगे तो सेकंड क्वाड्रेंट, और सेकंड में साइन प्लस होता है, सेकंड में साइन प्लस होता है, इसका मतलब क्या हुआ कि यहाँ पर ये प्लस ही आएगा। और फिर मैंने आपको बताया है कि 90 के केस, केस में देखो एक बार मैं रिपीट करता हूँ रूल को आपको, 90 के केस में in the case of 90 degree sine क्या बन जाता है, कास बन जाता है। तो क्या बन जाएगा, कास थीटा। कितना आसान है देखो, ये बन जाएगा कास थीटा, तो sine 90 plus theta cos theta हो जाएगा, सिंपल सा बात है, ठीक है। मान लो हमको कास का निकालना है, मान लो हमको कास 90 प्लस थीटा निकालना है, तो कास 90 प्लस थीटा सेकंड क्वाड्रेंट में है, सेकंड क्वाड्रेंट में कास, सेकंड क्वाड्रेंट में कास माइनस होगा, तो यहाँ पर ये माइनस हो जाएगा, और 90 के केस में साइन होता है तो माइनस साइन थीटा हो जाएगा, इस तरह से। और कुछ एग्जाम्पल ले लेते हैं। सपोज हमको निकालना है टेन 180 प्लस थीटा, मान लो हमको टेन 180 प्लस थीटा निकालना है, तो 180 प्लस थीटा देखो किस क्वाड्रेंट में आ गया, ये 180 है और प्लस थीटा मतलब हम थर्ड क्वाड्रेंट में आ गए, थर्ड में टेन प्लस है तो क्या हो जाएगा, ये प्लस ही रहेगा, और 180 के केस में नो चेंज, तो नो चेंज तो टेन का टेन रहेगा, टेन थीटा होगा। एक्चुअल में बहुत ही आसान है ये, यदि आपने इतना रू-, रूल को लर्न कर लिया तो 54 फार्मूला एनी टाइम आपका प्रिपेयर है। जब भी आपको जरूरत है कोई भी फार्मूला, आप आज एक काम करना, यदि आपको अच्छे से प्रैक्टिस करना है तो पूरे 54 फार्मूला का लिस्ट बनाओ और रूल के बेस पर उसको कन्वर्ट कर दो, तो फॉर एवर आपका प्रिपरेशन हो गया वो, ठीक है। और कुछ अपन देख लेते हैं एग्जाम्पल, जैसे मान लो अपन देख लेते हैं sec 270 plus theta, sec 270 plus theta, तो देखो 270 प्लस थीटा मतलब फोर्थ क्वाड्रेंट में आ गया, और फोर्थ क्वाड्रेंट में कास और सेक दोनों प्लस होते हैं तो प्लस होगा, और 270 के केस में सेक का कोसेक होता है तो क्या हो जाएगा, कोसेक थीटा होता है, हो जाएगा। तो सबसे पहले क्या करो, सबसे पहले आप ये डिसाइड कर लो कि कौन सा क्वाड्रेंट में है, तो क्वाड्रेंट के बेस पर आप साइन डिसाइड कर लो कि प्लस होगा कि माइनस, फिर देखो कि कौन सा केस है, तो 90 और 270 का केस है तो चेंज कर दो, और 180 360 का केस है तो चेंज मत करो। कुछ निगेटिव एंगल देख लेते हैं, जैसे हम निकाल लेते हैं sine minus theta, sine minus theta का मान लो वैल्यू हमको फाइंड करना है, तो साइन माइनस थीटा मतलब all negative angle are in fourth quadrant, मतलब फोर्थ में चला गया, फोर्थ क्वाड्रेंट में ओनली कास और सेक प्लस होता है, ये साइन है तो साइन माइनस हो जाएगा, तो हो जाएगा माइनस साइन थीटा, ये हो जाएगा। लेकिन यदि यहीं पर हम कास माइनस थीटा निकालना चाहें तो फोर्थ क्वाड्रेंट में कास प्लस होता है तो ये कास थीटा हो जाएगा, और इसमें तो चेंज होना नहीं है, माइनस डिग्री वाले में कोई चेंज नहीं होना है। इस प्रकार से हम इसके वैल्यूज फाइंड कर सकते हैं, ठीक है। बाकी क्वेश्चन आप प्रैक्टिस कर लेना, हो जाएगा आराम से। मान लो कुछ और मैं देखता हूँ, मान लो काट ले लेता हूँ, काट 90 प्लस थीटा ले लेता हूँ, मान लो काट 90 प्लस थीटा, काट 90 प्लस थीटा मतलब ये कौन सा क्वाड्रेंट है, 90 के बाद मतलब सेकंड क्वाड्रेंट है। सेकंड क्वाड्रेंट में साइन और कास प्लस होता है और ये तो काट है तो माइनस हो जाएगा। फिर 90 के केस में काट का 10 होता है तो माइनस टेन थीटा हो जाएगा। इस तरह से आप इसकी थोड़ी प्रैक्टिस कर लीजिए, अच्छे से प्रैक्टिस कर लीजिए, क्योंकि एक चीज़ हमेशा ध्यान रखना, मैथमेटिक्स ऐसा सब्जेक्ट है कि कोई आपको कितना भी रूल बताए, कितना भी पढ़ाए, कितना भी एग्जाम्पल दे, जब तक कि स्टूडेंट उसको खुद से नहीं करता तब तक उसमें अच्छा कमांड नहीं होता। इस सब्जेक्ट का नेचर है, इसलिए आपको कितना भी समझाएं हम, उसके बाद अपने से आपको उसको करना ही है। ओके, चलिए इसके बाद हम नेक्स्ट टॉपिक पढ़ें। यहाँ पर आप देखो एक फार्मूला जिसको हम साइन फार्मूला कहते हैं। ये साइन फार्मूला भी बहुत ज़्यादा यूज़ होता है। साइन फार्मूला के लिए मैं सबसे पहले आपको एक ट्राइंगल बना के इसको समझा दूं कि किस तरह से इसको हम यूज़ करेंगे। देखिए ये मान लो अपने पास एक ट्राइंगल है। ये साइन फार्मूला एक ऐसा फार्मूला है जहां पर आपको राइट एंगल ट्राइंगल सीधा सीधा नहीं दिखेगा, उसके बाद भी आपको इसमें अप्लाई करना है इसको। तो ये ट्राइंगल है अपने पास ए बी सी, ये सपोज एक ट्राइंगल ए बी सी है। और यहाँ पर एक खास बात यह है देखो कि ये जो एंगल ए है, इस एंगल ए के सामने का जो साइड है बी सी, उसका लेंथ ए है, इसलिए फिगर आपको समझना इसमें जरूरी है। और ये एंगल बी है, तो एंगल बी के सामने का जो साइड है वो बी है, और ये एंगल सी है तो सी के सामने का साइड सी रहेगा। ये जरूरी है, आप ध्यान रखना। तो इस तरह का कंडीशन हो तो ए अपान साइन ए, मतलब इस साइड का लेंथ ए और अपान इसका साइन ये होगा, और इक्वल टू बी अपान, मतलब ये बी और सामने का angle sine B equal to C upon, ये small C upon sine C होगा। तो small A small B small C क्या है, लेंथ ऑफ द साइड्स हैं, साइड के लेंथ हैं, और ये साइड के लेंथ के अकॉर्डिंग क्या है आपको इसको करना है। तो ये फार्मूला भी आपको याद रहना चाहिए, क्या कहलाता है, साइन फार्मूला कहलाता है। ओके, तो रूल है, छोटा सा रूल है जिसको हम साइन फार्मूला के नाम से जानते हैं, इसको आप याद करना है। कहीं पर भी फिजिक्स में कोई न्यूमेरिकल बनाते समय इसका यूज हो जाता है, बहुत यूजफुल है। लामी थ्योरम को मैच करता है। लामी थ्योरम आगे आपको हम पढ़ाएंगे तो बताएंगे कि लामी थ्योरम क्या होता है फिजिक्स पढ़ाते समय। तो ये है साइन फार्मूला। अब हम TRIGONOMETRY का जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि उसके वैल्यूज के वैल्यू क्या होते हैं, मतलब एंगल के वैल्यूज क्या होते हैं, जैसे sine zero degree, sine thirty degree, sine forty five degree, ये तो आपको नाइन टेंथ क्लास से याद होगा, लेकिन फिर भी मैं एक बार इसको आपको यहाँ समझाता हूँ। और वहाँ पर हम देखते हैं कि किस तरह से वेक्टर एनालिसिस पढ़ने से पहले वो बता दूं मैं आपको इसके एंगल के formula, values, values of angles.
और यहाँ पर मैं आपको इस तरह से टेक्निक बता रहा हूँ इसको कि कुछ एंगल याद रखने के बाद, वैसे मैं हमेशा सभी स्टूडेंट्स को बोलता हूँ कि आप 180 डिग्री तक बस याद रखो। 180 डिग्री तक याद रखने के बाद बाकी वैल्यूज़ को आपको निकालना आना चाहिए, क्योंकि आप फिर बहुत से वैल्यू रट नहीं सकते, या जो स्टूडेंट रटे रहते हैं उनको मैंने देखा है कि बहुत जल्दी भूलते हैं वो। इसलिए हमेशा मेरा फिजिक्स में इस बात पर विश्वास है कि आप चीज़ों को सीधे सीधे मत रटो। यदि आप याद भी किए हो तो आपके पास उसका कोई तर्क होना चाहिए, कोई लॉजिक होना चाहिए, कोई रूल होना चाहिए, तो फिर वो आप हमेशा के लिए याद होगे। जैसे मैंने आपको 54 फार्मूला को बिल्कुल नहीं बोला इसको रट लो, मैंने उसको निकालना सिखाया। उसी तरह से यहाँ पर जो वैल्यूज़ हैं उसको हम एक बार देखते हैं कि किस तरह से उसको याद कर सकते हैं हम। तो देखो मैं यहाँ पर कोशिश करता हूँ कि सारे एंगल आपको बता दूँ। ये मैं कुछ एंगल्स के लिए यहाँ चार्ट बना रहा हूँ। देखो यहाँ पर मैं एंगल को लिख रहा हूँ उस एक्सिस पर, यहाँ पर ट्रिग्नोमेट्रिकल रेशियो, ठीक है। तो ये सपोज 0 डिग्री, 30 डिग्री, 45 डिग्री, 60 डिग्री और 90 डिग्री। इसके बाद हम ट्रिग्नोमेट्रिकल रेशियोज को यहाँ पर लिख देते हैं। ये है साइन थीटा, ये थीटा का वैल्यू है साइन थीटा, फिर कॉस थीटा, सब नहीं आएगा, 1 2 3 4 5 6, 5 हो जाएगा, चलो कोई बात नहीं, एक को मैं नीचे लिख दूंगा, कॉट थीटा, सेक थीटा, और बिना चार्ट के मैं यहाँ पर कोसेक थीटा को लिख रहा हूँ, नीचे लिख दिया मैंने कोसेक थीटा। ओके, इतना तो समझ जाओगे आप। तो ये हमने चार्ट बनाया। अब इसको सिर्फ साइन का आप याद रखो, ठीक है। साइन का तो आप याद रख सकते हो। तो साइन का वैल्यू मैं यहाँ पर लिखता हूँ, साइन जीरो जीरो होता है, साइन थर्टी वन अपॉइंट टू होता है, साइन forty five one upon under root two होता है, साइन सिक्सटी under root three upon two होता है, और साइन नाइन्टी वन होता है। ये आपको मालूम है, इतना तो याद होना चाहिए, इतना तो। अब इसको आप बोलोगे कि सर याद नहीं रहेगा तो मुश्किल होगा, तो सीधा सीधा इसको आप याद रख सकते हो, याद होगा भी आपको, मेरे को मालूम है आप में से मैक्सिमम स्टूडेंट को याद होगा। अब जब कास का लिखना होता है तो कास को उसका ठीक उल्टा लिख दो, जैसे यहाँ 90 से स्टार्ट किए हो ऐसा उल्टा लिख दो तो इसका हो जाएगा। वहां से स्टार्ट करो, ये हो गया 1, उसके बाद क्या होता है रूट थ्री बाई टू ये होता है। इसके बाद फिर यहाँ आप आए तो सेम वैल्यू होता है वन अपॉन रूट टू, फिर आगे चले आए तो वन अपॉइंट टू और इसका जीरो होता है। देखो मतलब साइन को आप इस वे में लिखे हो, उसको उल्टा लिख दो तो कास का बन जाएगा।
टेन निकालना है तो साइन में कास को डिवाइड कर दो, तो साइन में कास को डिवाइड करोगे तो टेन होता है, फार्मूला है। तो इसमें इसको डिवाइड करो, zero upon zero zero, one upon two में इसको डिवाइड करोगे टू ऊपर चला जाएगा, तो one upon two, one upon two और divided by root three by two, तो ये हो जाएगा one upon root three, one upon root three, दोनों डिवाइड होके सेम नंबर कैंसिल आउट ये हो जाएंगे। इसमें डिवाइड करोगे तो ये रूट थ्री हो जाएगा, यहाँ पर वन में जीरो डिवाइड करोगे तो इनफाइनाइट हो जाएगा, मतलब not determine हो जाएगा, not define हो जाएगा। ओके, अब काट निकालना है तो इसका रेसिप्रोकल, जीरो का रेसिप्रोकल इन्फिनिटी, इसका reciprocal under root three, one का रेसिप्रोकल वन, रूट थ्री का reciprocal one upon root three, infinity का रेसिप्रोकल जीरो, ये जीरो हो जाएगा। फिर देखो सेक का निकालना है तो कास का रेसिप्रोकल वन का reciprocal one, root three by two का reciprocal two by root three होगा, इसका रेसिप्रोकल रूट टू, इसका रेसिप्रोकल टू और टू का रेसिप्रोकल इन्फिनिटी। इन्फिनिटी का रेसिप्रोकल जीरो होता है, जीरो का रेसिप्रोकल इन्फिनिटी होता है, ध्यान रखना। अब कोसेक का लिखना है तो साइन का रेसिप्रोकल, जीरो का reciprocal infinity, one upon two का reciprocal two, one upon root two का रेसिप्रोकल ये रूट टू हो जाएगा। इसके बाद देखो इसका रेसिप्रोकल हो जाएगा two upon root of three और नाइन्टी में वन का रेसिप्रोकल वन, ये कोसेक का वैल्यू हो जाएगा। इस प्रकार से आप देखो ये जो वैल्यू होगा वो आप यहाँ पर लिख सकते हो। क्लियर? तो केवल साइन का वैल्यू मैं याद करने की बात किया था देखो, और बाकी को बना दी है। तो सिर्फ साइन का वैल्यू यदि आपको पता हो तो बाकी को आप बना सकते हो और याद रहे तो बेटर है। लेकिन 90 डिग्री से आगे का जो वैल्यू होता है 180 तक, 270 तक, 360 तक और मोर देन 360 तक, तो इसको बनाने के लिए हमको कुछ टेक्निक समझना होगा। ये मैं आपको आगे बताता हूँ। यहाँ पर हमको 54 फार्मूला बहुत हेल्प करेगा कि हम उस 54 फार्मूला की सहायता से कैसे। तो मेरा आपको सजेशन है, खासकर स्पेशली मैं बार बार एक बात बोल रहा हूँ कि जब भी मैं फिजिक्स क्लास पढ़ाता हूँ, बेसिक मैथमेटिकल टूल्स पढ़ाता हूँ फिजिक्स के लिए, तो बायो के स्टूडेंट और नीट एस्पिरेंट स्टूडेंट्स पर मेरा ज़्यादा फोकस होता है। वो इसलिए कि मैथमेटिक्स वाले तो मैथमेटिक्स में तैयार कर लेते हैं, इसलिए मैं बायो के स्टूडेंट को ध्यान में रख के गाइड करता हूँ कि उनको कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। मैथ्स वाले तो मैथ्स में ऑलरेडी पढ़ेंगे ही और डिटेल में पढ़ेंगे। मैं जो मैथ्स लिया होगा इलेवंथ क्लास में तो पूरा TRIGONOMETRY है, तो उसके लिए तो बहुत छोटी बात है, ये ये नहीं करेगा तो मैथ्स में कैसे करेगा, है ना। चलिए तो हम कुछ वैल्यूज़ के प्रैक्टिस करते हैं। यहाँ पर कुछ वैल्यूज़ का प्रैक्टिस करने का मतलब देखो यहाँ पर क्या बताना चाह रहा हूँ। मान लो सपोज किसी स्टूडेंट को साइन 120 डिग्री का जरूरत पड़ा और उसको याद करके नहीं रखा है वो, साइन 120 डिग्री का उसको ज़रूरत है। मैंने अभी आपको क्या बोला, आपको क्या सजेस्ट किया कि आप ओनली 90 तक याद करके रखो, 90 से ज़्यादा याद मत करो बोल दिया। तो भाई फिर आगे निकालना आना चाहिए। तो हमको मान लो साइन 180, 120 डिग्री का ज़रूरत पड़ा, तब हम इसको कैसे लिखेंगे, देखो इसको हम लिखेंगे साइन 90 प्लस 30, इस तरह से लिखेंगे। साइन 90 प्लस 30 लिखने के बाद देखो ये थीटा है, साइन 90 प्लस थीटा के फॉर्म में आ गया। और अभी हमने देखा है साइन 90 प्लस थीटा मतलब सेकंड क्वाड्रेंट में, और साइन प्लस होता है तो साइन का यहाँ पर कास हो जाएगा, तो यह हो जाएगा कास 30 डिग्री। ये कास 30 डिग्री हो गया और कास 30 डिग्री का वैल्यू होता है रूट थ्री बाई टू। तो साइन 180 डिग्री कितना हो गया, रूट थ्री बाई टू। देखो अभी हमको याद नहीं था और अभी हमने उसको बना लिया। किसी भी वैल्यू को अपन निकाल बना सकते हैं। क्लियर। मान लो अपने को जरूरत है किसी का भी एक और नंबर ले लेता हूँ, मान लो मेरे को अपनो मान लो वन टेन वन फिफ्टी डिग्री का मेरे को ज़रूरत है कि मैं टेन वन फिफ्टी डिग्री जानना चाहता हूँ। मान लो टेन वन फिफ्टी डिग्री जानना चाहता हूँ तो इसको मैं क्या लिख लूँगा, इसको मैं लिख सकता हूँ टेन वन एट्टी माइनस थर्टी, इस प्रकार से अपन लिख सकते हैं। वन एट्टी में थर्टी माइनस करेंगे तो कितना हो जाएगा, वन फिफ्टी हो जाएगा। या इसको one eighty, one twenty plus thirty भी लिख सकते हैं, कई तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। वन ट्वेंटी प्लस थर्टी, फिर वन ट्वेंटी को चेंज करना पड़े। तो मैं जनरली आपको सिखा रहा हूं कि 90 और 180 में ब्रेक करके बनाना। तो 180 माइनस थर्टी लिख सकते हैं इसको, that equal. अब देखो 180 माइनस थर्टी मतलब सेकंड क्वाड्रेंट में है, 180 से कम क्वाड्रेंट आपके ब्रेन में होना चाहिए, तो सेकंड क्वाड्रेंट में है। सेकंड क्वाड्रेंट में साइन और कास प्लस होता है, लेकिन ये टेन है तो नेचुरली ये माइनस हो जाएगा। 180 डिग्री में नो चेंज, तो नो चेंज, तो कितना हो जाएगा ये टेन थर्टी डिग्री हो जाएगा। और टेन थर्टी डिग्री का वैल्यू कितना होता है वन अपान रूट थ्री, तो minus one upon root three. अब आप ये नहीं पूछना थर्टी थर्टी ये सब मैं यहाँ पर इसको बता दिया हूँ, यहाँ पर इसके हेल्प से आपको उसको बनाना है। क्लियर। तो ये हो जाएगा हमारा, इस तरह से वैल्यू निकाल सकते हैं। और कुछ वैल्यूज निकालें, अभी कुछ बड़े वैल्यू भी निकालना बताऊंगा मैं, 360 से ज़्यादा का वैल्यू भी निकालना बताऊंगा। मान लो अपने को किसी को ज़रूरत है कि वो चाहता है कि वो सेक 270 डिग्री का वैल्यू निकाले। मान लो हमको सेक 270 डिग्री का जरूरत पड़ गया कहीं पर, तो that equal, अब यहाँ पर क्या करेंगे देखो, इसको हम लिख लेंगे सेक 180 प्लस 90, 180 प्लस 90 लिख सकते हैं, 180 प्लस 90 270 होगा। अब देखो 180 प्लस 90 270, 270 बॉर्डर लाइन है थर्ड क्वाड्रेंट का, मतलब थर्ड क्वाड्रेंट है, <clears throat> third quadrant में 10 प्लस होता है और है ये सेक, तो यहां से पता चल गया कि ये माइनस होगा। That means पहले आप ये डिटरमाइन करना कि ट्रिग्नोमेट्रिकल जो वैल्यू है वो प्लस होगा कि माइनस होगा, पहले डिटरमाइन करना है। <clears throat> इसके बाद देखो 180 डिग्री, 180 डिग्री में नो चेंज, तो सेक सेक ही रहेगा, तो हो जाएगा माइनस सेक 90 डिग्री हो जाएगा, माइनस सेक 90 डिग्री। यहाँ पर देखो सेक 90 डिग्री हम पढ़े हुए हैं, ये सेक और सेक 90 डिग्री का वैल्यू कितना होता है, इन्फिनिटी होता है। तो सेक 90 इन्फिनिटी होता है, तो यहाँ पर इन्फिनिटी हो जाएगा और इन्फिनिटी का कोई प्लस माइनस नहीं होता। जीरो और माइनस में कभी आपको माइनस, जीरो और इन्फिनिटी में कभी आपको माइनस नहीं लगाना है, ठीक है। तो सेक 270 कितना हो जाएगा, इन्फिनिटी हो जाएगा। ऐसे हम किसी भी वैल्यू को फाइंड कर सकते हैं। अब मैं आपको कुछ एग्जाम्पल बताता हूं जहां पर हमको यह देखना है कि यदि एंगल 360 से ग्रेटर हुआ तो हम उसको कैसे सॉल्व करते हैं, ठीक है। चलिए कुछ एग्जाम्पल लेते हैं अपन 360 से ग्रेटर वैल्यूज के लिए। इसमें कुछ एग्जाम्पल लेते हैं अपन। सपोज मैंने ले लिया साइन 405 डिग्री, इसका वैल्यू हमको फाइंड करना है कि साइन 405 डिग्री का वैल्यू कितना होता है, ठीक है। तो साइन 405 डिग्री का वैल्यू यदि आपको फाइंड करना है तो कोई भी वैल्यू यदि 360 से ग्रेटर हुआ, कोई भी एनीवन, कोई भी वैल्यू यदि 360 से ग्रेटर होगा तो करना क्या है, ध्यान से सुनना। तब क्या करो आप, उस 360 से ग्रेटर वैल्यू पर 360 को आप डिवाइड कर दो। ये बेस्ट मेथड मैं आपको बता रहा हूं। कभी भी कोई एंगल यदि आपको 360 से ग्रेटर मिला तो आप उसको 360 को डिवाइड कर दो। 360 जब डिवाइड करोगे तो 1 ये हो जाएगा 360 हो जाएगा। अब देखो 5 में माइनस हो गया 5, यहाँ 10 से 6 हो गया तो 4, ये 45, ये 45 रिमाइंडर आया। तो 45 रिमाइंडर आया तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, इसको हम लिख सकते हैं साइन 360 प्लस 45 डिग्री। ये साइन 360 प्लस 45 डिग्री हो जाएगा, that equal. अब देखो साइन 360, 360 के केस में क्या होता है, वह जीरो होता है या 360 ही होता है। तो 360 में नो चेंज, और 45, 360 प्लस 45 मतलब किस में आएगा, फर्स्ट क्वाड्रेंट। 360 के बाद आगे बढ़ेंगे अपन, यहाँ पर देखो आप, मैं छोटा फिगर बना दूं, ये 360 डिग्री है तो 360 प्लस 45 मतलब यहाँ जाएंगे, ये 45 होगा, मतलब फर्स्ट क्वाड्रेंट में है। तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में साइन प्लस होता है, 360 में नो चेंज, तो हो जाएगा ये साइन 45 डिग्री और that equal to one upon root two. देखो 405 डिग्री जिसका वैल्यू हम नहीं जान रहे थे उस वैल्यू को भी हमने यहाँ पर बना दिया। ओके, चलिए मैं कुछ ऐसा निगेटिव एंगल, कुछ निगेटिव एंगल के आपको फार्मूला बता दूं। फॉर एग्जांपल जैसे देखो ये कुछ एग्जांपल लेता हूं मैं। सपोज हमको वैल्यू निकालना है cos seven fifty minus seven fifty degree. चलो मैं कुछ निगेटिव वैल्यू लेता हूं वो आपको समझाता हूं। Cos minus seven fifty degree, मान लो हमको cos minus seven fifty degree का वैल्यू फाइंड करना है, तो पहले तो ये 360 से ग्रेटर है, वो तो बाद में देखेंगे, पहले माइनस है उसको डिसाइड कर लें। तो आपको मालूम है कि माइनस जो डिग्री होता है वो सभी के सभी कहाँ होते हैं, फोर्थ क्वाड्रेंट में होते हैं। तो ये कहाँ पर होगा, ये फोर्थ क्वाड्रेंट में होगा, और फोर्थ क्वाड्रेंट में कास प्लस होता है, फोर्थ क्वाड्रेंट में कास प्लस होता है, यदि साइन होता तो माइनस हो जाता। तो इसका वैल्यू हम आगे लिख लेंगे, क्या हो जाएगा इक्वल टू, इसको हम लिख लेंगे कास 750 डिग्री, ये लिख लेंगे कास 750 डिग्री। अब 750 डिग्री 360 से ग्रेटर है तो इसमें 360 डिवाइड करेंगे, ये हो गया 750 डिवाइडेड बाई 360 डिग्री, 362 जा ये हो जाएगा 720, रिमाइंडर आ गया 30। तो टू टाइम्स इसमें हमने क्या किया, डिवाइड किया, तो 750 को क्या लिख सकते हैं, ये लिख सकते हैं cos two into three sixty degree plus thirty degree, ये लिखा जा सकता है इस तरह से। टू इंटू थ्री सिक्सटी मतलब सेवन ट्वेंटी, ये थ्री सिक्सटी से डिवाइड किया, टू टाइम्स गया तो two into three sixty, seven twenty plus thirty seven fifty हो जाएगा। That equal, अब यहाँ पर ध्यान रखना कि कास का जो थ्री सिक्सटी का कोफिशिएंट कोई भी यदि इंटीजर मल्टीपल है, जब इंटीजर मल्टीपल है that means वो 360 है। इसका मतलब क्या होता है कि हम जब 360 डिग्री से ज़्यादा एंगल में जाते हैं तो बार बार वहीं वहीं पर घूम के आते जाते हैं, मतलब 360 के जितने भी मल्टीपल होते हैं वो 360 ही होते हैं। Multiple of all 360 degree are 360 degree, मतलब one time 360, two time 360, four time 360, ये होते जाता है। तो यहाँ पर हो जाएगा 360 प्लस थीटा, तो कास 360 प्लस थीटा मतलब फर्स्ट क्वाड्रेंट, फर्स्ट क्वाड्रेंट में कास प्लस होता है तो एक कास ही रहेगा। तो आगे हम लिख सकते हैं इसको कास 360 में नो चेंज, तो कास 30 डिग्री, और कास 30 डिग्री का वैल्यू होता है root three by two, under root three by two, ये हमको मालूम है, तो इसका वैल्यू हमने फाइंड कर लिया। तो देखो इस एग्जाम्पल से आपको 54 फार्मूला का इंपॉर्टेंस समझ में आया होगा, साथ ही समझ में आया होगा कि हमको ज़्यादा एंगल रटने का जरूरत नहीं है, हमको सिर्फ और सिर्फ यदि इतना ही चार्ट याद है और 54 फार्मूला याद है, यदि इतना चार्ट हमको याद है और 54 फार्मूला याद है तो हम इतने में पूरा TRIGONOMETRY का काम चला सकते हैं, Physics में कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। बस मेरा आपको यही सजेशन है कि बार बार इसका रिवीजन जरूर करते रहना, क्योंकि रिवीजन नहीं करोगे तो फिर कमांड नहीं रह पाएगा, रिवीजन करोगे तभी कमांड रहेगा। ओके, तो यहाँ पर हमारा TRIGONOMETRY कंप्लीट होता है, और TRIGONOMETRY के बाद जो हम न्यू मैथमेटिक्स अभी स्टार्ट करेंगे वो है वेक्टर। हमारा थर्ड नंबर का जो मैथ्स है वो है वेक्टर, वेक्टर एनालिसिस। देखो वेक्टर, और इसके बाद मैं पढ़ाऊंगा आपको calculus. तो एक बात आप ध्यान में रखना कि बेसिक मैथमेटिकल टूल्स आपके लिए इंपॉर्टेंट है, पहले मैंने एक्सप्लेन कर दिया, लेकिन वेक्टर की बात ही कुछ अलग है। वेक्टर और calculus ये हार्ट ऑफ द physics हैं, ये इनकी जान है, इसके बिना आप कुछ नहीं कर पाओगे।
क्योंकि physical quantities, maximum physical quantities vector quantities होते हैं, और जब वेक्टर क्वांटिटीज वेक्टर होते हैं तो उसको पूरा वेक्टर रूल से हमको ऑपरेट करना पड़ता है। इसलिए वेक्टर को बहुत ध्यान से समझना है। और चूंकि ये नाइन टेंथ में पढ़ा हुआ मैथ्स नहीं है, आप फर्स्ट टाइम इसको सुन रहे हो, पहली बार आप वेक्टर पढ़ोगे, इसलिए मैं आपको इसको बिल्कुल बिगिनिंग से स्टार्ट करूंगा कि वेक्टर को हम कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, वेक्टर क्या क्या होता है, यहाँ से अपन स्टार्ट करते हैं। ओके, चलिए, तो सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि जो फिजिकल क्वांटिटीज होते हैं, मैं पहले स्केलर वेक्टर के बारे में आपको बता दूं। तो फिजिकल क्वांटिटीज जो होते हैं, physical quantities, physical quantities three types के होते हैं। First is vector, second is scalar and third is tensor. ये थ्री टाइप के फिजिकल क्वांटिटीज होते हैं, vector quantities, scalar quantities and tensor quantities. पहली बात तो है कि फिजिकल क्वांटिटीज क्या होते हैं। फिजिकल क्वांटिटीज का मतलब होता है फिजिक्स की स्टडी करने के लिए जो जो वेरिएबल्स अपन यूज करते हैं, like force, acceleration, momentum, current, potential, resistance, they are physical quantities. तो जितने भी फिजिकल क्वांटिटीज होते हैं वो या तो वेक्टर होते हैं, या तो स्केलर होते हैं, या टेंसर होते हैं। तो होते क्या है पहले अपन ये समझ लेते हैं। तो वेक्टर क्वांटिटीज का मतलब होता है ऐसा फिजिकल क्वांटिटीज जिसमें मैग्नीट्यूड के साथ साथ मैग्नीट्यूड के साथ साथ क्या हो, डायरेक्शन भी हो। Magnitude as well as direction also. And scalar quantities are only magnitude, only magnitude होता है। और टेंसर क्वांटिटी क्या होता है, इस पर मैं अलग से डिस्कस करूंगा लास्ट में, पहले इन दोनों पर बात कर लूं। तो वेक्टर क्वांटिटीज में क्या होता है, मैग्नीट्यूड के साथ साथ डायरेक्शन भी होता है। मतलब किसी भी फिजिकल क्वांटिटीज को यदि रिप्रेजेंट करने के लिए हमको मैग्नीट्यूड भी बताना पड़ेगा। मैग्नीट्यूड मीन्स उसकी क्वांटिटी, मैग्नीट्यूड मतलब उसकी क्वांटिटी, तो मैग्नीट्यूड भी बताना पड़े और क्वांटिटी भी, सॉरी डायरेक्शन भी बताना पड़े, तब उसको हम फिजिकल वेक्टर क्वांटिटीज कहेंगे। लाइक वेलोसिटी, मैं बोलूं कि velocity of the car is 30 metre per second, तो उसमें आगे क्वेश्चन आता है कि इन विच डायरेक्शन, भाई किस डायरेक्शन में। 30 metre per second is its magnitude 30 मीटर से मूव हो रहा है तो वो क्या हो जाएगा, मैग्नीट्यूड हो जाएगा। जैसे हमने यहाँ पर एक एग्जांपल यहाँ पर सपोज लिखा कि suppose velocity of the car is 30 metre per second, तो 30 इज इज मैग्नीट्यूड। 30 का मतलब होता है क्वांटिटी, कि उसका स्पीड कितना है, 30 है, लेकिन विच डायरेक्शन, किस डायरेक्शन में मोशन, तो मैंने बताया from north to south, that is is direction. If the the physical quantities having magnitudes and direction also is called vector quantities. ये समझ में आ गया होगा आपको। लेकिन ऐसा फिजिकल क्वांटिटीज जिसमें ओनली मैग्नीट्यूड हो, only magnitude, that is called scalar quantity, like mass. Mass that mean suppose मैं बोला कि इस बॉडी का मास 40 केजी है, या मैं बाजार में गया, बाजार में किसी शॉप में मैं जाके बोला कि भाई मेरे को 5 केजी शुगर दे दो, 5 केजी शुगर दे दो, तो 5 केजी शुगर में 5 is its magnitude having no direction. अब वो अपने को शॉपकीपर ये नहीं बोलेगा कि भाई इन विच डायरेक्शन, ऐसा बोलेगा कि आपको शुगर किस डायरेक्शन में दूं, ऐसा तो नहीं पूछेगा। तो ऐसे फिजिकल क्वांटिटीज जिसमें ओनली मैग्नीट्यूड से हम उसको रिप्रेजेंट कर सकें, they are called scalar quantities. तो स्केलर क्वांटिटीज में ओनली मैग्नीट्यूड होता है, लाइक मास, और बहुत से हैं, एक दो एग्जांपल नहीं तो पूरे फिजिक्स में ही पढ़ना है अभी। एंड टेंसर क्वांटिटीज, ये टेंसर क्वांटिटीज में क्या होता है कि ये ना तो कंप्लीटली वेक्टर क्वांटिटीज शो करते हैं, ना तो कंप्लीटली वेक्टर के नेचर को शो करते हैं, ना कंप्लीटली स्केलर होते हैं। दैट मीन्स ये मतलब ये कंसीडर डाउटफुल रहता है कि वेक्टर है कि स्केलर है। किसी सिचुएशन पर वो वेक्टर की तरह बिहेव करते हैं, कभी वो स्केलर की तरफ करते हैं। ये टेंसर और कुछ ही फिजिकल क्वांटिटीज टेंसर होते हैं। इसका सबसे इंपॉर्टेंट एग्जांपल है area. Area is tensor quantity. Actual में एरिया को हम टेंसर क्वांटिटी लेते हैं, लेकिन बहुत से पोजीशन पर हम इसको वेक्टर क्वांटिटी के फॉर्म में ही यूज करते हैं। एरिया को हम वेक्टर फॉर्म, लेकिन वो टेंसर क्वांटिटी है। कैसे कि एरिया फाइंड करने के लिए कभी-कभी हमको डायरेक्शन सर्टेन जरूरी होता है। जैसे मेरे को मान लो किसी ट्राइंगल के एरिया निकालना है तो सर्टेन डायरेक्शन में जाऊंगा। सपोज मेरे को किसी रेक्टेंगल का एरिया निकालना है तो सर्टेन डायरेक्शन में, लेकिन सपोज मेरे को अटेंडम इस तरह से किसी का एरिया निकालना है तो यहाँ पर अब कोई सर्टेन डायरेक्शन नहीं है और एरिया तो उसका भी हम निकाल सकते हैं। तो एरिया क्या है, 100% वेक्टर या स्केलर के फॉर्म में नहीं होता, इसको बोलते हैं tensor quantity. That means not determined, completely not determined, they are vector और they are scalar, are called tensor quantities. For example area. तो ये मैंने आपको फिजिकल क्वांटिटीज का इंट्रोडक्शन इसलिए दिया क्योंकि अभी हमको पढ़ना है वेक्टर क्वांटिटी, तो आपको पढ़ता रहना चाहिए कि वेक्टर क्वांटिटीज क्या है, having magnitude and direction also. तो अब हमको यहाँ पर पढ़ना है कि वेक्टर क्वांटिटीज में हम क्या पढ़ते हैं, तो पूरे उसको बिहेवियर को अपने को पढ़ना है, ठीक है। चलिए तो हम स्टार्ट करें वेक्टर क्वांटिटीज का। तो सबसे पहले हम देखें इसका रिप्रेजेंटेशन।
Vector representation, मैंने आपको बताया कि मैं इसको बिल्कुल जीरो से स्टार्ट कर रहा हूं कि हमको वेक्टर को रिप्रेजेंट कैसे करते हैं, क्या करते हैं। नाइन पॉइंट्स में मैं आपके हर पॉइंट्स को इसमें एक्सप्लेन करूंगा। तो वेक्टर क्वांटिटीज को हम रिप्रेजेंट करते हैं इस तरह से, ये आर ये आर ये। वेक्टर क्वांटिटीज को हम ये थ्री टाइप से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। मतलब क्या बताया मैंने, इस तरह से एरो लगा के, और इसको हम रीड करेंगे वेक्टर ए, इसको हम रिप्रेजेंट करेंगे vector A, this is called vector A, या ऊपर में सिर्फ डैश जैसा लगा के, आर बोल्ड लेटर, ये थर्ड में आप देख रहे हैं बोल्ड लेटर, तो बोल्ड लेटर से भी हम क्या करते हैं, वेक्टर को रिप्रेजेंट करते हैं, लेकिन हमको उसको उस तरीके से रिप्रेजेंट नहीं करना है, उसको पेंटिंग कौन करते रहेगा। यहाँ पर तो मेरे पास ऑप्शन था, उसको बोल्ड करके मैंने लिख दिया, आप नोटबुक में उसको पेंटिंग तो नहीं करते, थर्ड ऑप्शन नहीं है, लेकिन नॉलेज में होना चाहिए। नॉलेज में इसलिए होना चाहिए कि कल के लिए किसी राइटर का बुक पढ़ रहे हो या कहीं जरूरत पड़े तो पता होना चाहिए। तो वेक्टर को हम थ्री, थ्री टाइप से रिप्रेजेंट करते हैं इस तरह से, ठीक है, ये ध्यान रखना। Next point is position vector. Next point is position vector. ये पोजीशन वेक्टर क्या होता है, देखो, सपोज, सपोज ये कुछ वेक्टर्स हैं, यहां पर मैं कुछ वेक्टर रिप्रेजेंट कर रहा हूं, और इस वेक्टर में आप देखो कि यह एक सर्टेन पॉइंट है ओ, और यहां से एक वेक्टर ओरिजिनेट हुआ ओ ए, फिर एक वेक्टर निकला ओ बी, फिर वेक्टर निकला सी। तो ये पॉइंट ओ है, इसको हम बोलते हैं ओरिजिन, ओ फॉर ओरिजिन, ये ओरिजिन है, और ये ओरिजिन से जितने भी वेक्टर्स निकलते हैं, ठीक है, आप जिस चैनल में पढ़ाई कर रहे हो उसका नाम भी ओरिजिन है, और बहुत से लोग को होता है सर ऐसा नाम क्यों रखें, नाम यहीं से रखा गया है। ओरिजिन मतलब फिजिक्स में, मैथमेटिक्स में बहुत पावरफुल वर्ड है। ओरिजिन मतलब जहाँ से कोई चीज़ निकलता है, जहाँ से किसी चीज़ की उत्पत्ति होती है, जहाँ से ओरिजिनेट होता है, पैदा होता है, वो ओरिजिन पॉइंट कहलाता है। तो ओरिजिन मतलब होता है यहाँ से वेक्टर्स निकल रहे हैं, यहाँ से बहुत सारे वेक्टर्स निकल रहे हैं। तो यहाँ से जब वेक्टर्स निकलते हैं ओरिजिन से, तो O A, O B, O C and so on, ये सभी क्या कहलाते हैं, पोजीशन वेक्टर कहते हैं, कहलाते हैं। और इसको हम रिप्रेजेंट करते हैं इस तरह से, O A, O B, O C, they are position vector. मतलब पोजीशन वेक्टर के लिए जरूरी है, नेसेसरी है कि वो कहां से निकलेंगे, ओरिजिन से निकलेंगे। सपोज अपने पास कोई वेक्टर ऐसा है और मान लो ये वेक्टर ए भी है, ये पोजीशन वेक्टर नहीं कहलाएगा। पोजीशन वेक्टर के लिए नेसेसरी है कि वह वेक्टर कहां से निकले, ओरिजिन से निकले। तो ओरिजिन से निकलने वाले वेक्टर्स को हम क्या कहते हैं, पोजीशन वेक्टर कहते हैं, और रिप्रेजेंट करते हैं। ओ से ही स्टार्ट होगा, वो ध्यान रखना।
Next is displacement vector. ये टर्मिनोलॉजी आपको समझना बहुत जरूरी है। डिस्प्लेसमेंट वेक्टर, डिस्प्लेसमेंट वेक्टर क्या होता है, देखो ये एक एक टर्म आपको समझना। मैं भी आपको क्या पढ़ा रहा हूं वेक्टर का, मैं अभी आपको वेक्टर का ओनली लैंग्वेज पढ़ा रहा हूं कि वेक्टर में किस किस तरह की टर्मिनोलॉजी उसके टाइप्स हैं, किस तरह से यूज होते हैं। ये आप समझ गए तो पहले आपको ये समझ में आ जाएगा कि हम वेक्टर में आ, कैसे कैसे लैंग्वेज यूज करेंगे, टर्मिनोलॉजी उसका टेक्निकल टर्म है। डिस्प्लेसमेंट वेक्टर का मतलब होता है, देखो suppose we have two position vectors O A and O B. ये सपोज हमने टू पोजीशन वेक्टर्स लिया, ये ओ है, ये ओ ए वेक्टर है, ये ओ बी वेक्टर है। तो दोनों वेक्टर के बीच का जो मिनिमम डिस्टेंस होगा, मिनिमम डिस्टेंस होगा that is displacement is called displacement vector. ये ये मैंने जो डॉटेड लाइन से शो किया, ये डॉटेड लाइन से जो मैंने यहाँ पर शो किया है, यही क्या है, इसका पोजीशन वेक्टर है। ये position vector, that means A B is position vector. तो दो दो डिस्प्ले दो पोजीशन वेक्टर मतलब दो पोजीशन वेक्टर के बीच का जो डिस्प्लेसमेंट होता है वो डिस्प्लेसमेंट वेक्टर कहलाता है। और इसको हम इस तरह से रिप्रेजेंट करते हैं कि सपोज हमने ए बी लिखा, ए बी तो इक्वल टू इसका फार्मूला होता है position vector of B minus position vector of A. ये याद रखना, position vector of B minus position vector of A, मतलब इसका क्या हुआ कि बाद में जो वेक्टर आया है उसका पोजीशन वेक्टर में जो पहले आया है उसके पोजीशन वेक्टर को माइनस करने से वो निकलता है। तो position vector of B minus position vector of A that equal, इसको मैथमेटिकली लिख सकते हैं अपन O B minus O A, O B minus O A इस प्रकार से लिखा जा सकता है। ये फार्मूला याद रखना, पोजीशन वेक्टर का ये फार्मूला आपको बहुत ज़्यादा यूज होने वाला है। ये तो मैं हर पाँच मिनट दस मिनट में आपको याद दिला रहा हूँ कि ये सब चीज़ तैयार नहीं रहेगा तो फिजिक्स में प्रॉब्लम ही प्रॉब्लम है, और ये तैयार है तो फिजिक्स बहुत आसान है बस। तो ये फार्मूला याद रखना, position vector of B minus position vector of A, clear. ये कहलाता है position vector. Now next topic is modulus of the vector. Modulus of vector, किसी वेक्टर का मॉडुलस वैल्यू क्या होता है, देखो इसको हम रिप्रेजेंट करते हैं इस तरह से, ये ऐसा, इसको पढ़ेंगे mod of A, mod of vector A, ये इसको हम रीड करेंगे मॉड ऑफ वेक्टर ए, और ये होता है ए that is scalar, तो modulus of the vector A क्या हुआ? The modulus value of any vector is always scalar. That means ये किस तरह की बात है, जैसे आपने ALGEBRA में पढ़ा है mod of minus x equal to x, मतलब किसी भी निगेटिव वैल्यू का जब मॉडुलस लेते हैं तो उसका जो निगेटिव नेचर है वो खत्म हो जाता है, पॉजिटिव हो जाता है। एग्जैक्टली उसी तरह से जब किसी वेक्टर का मॉडुलस लेते हैं तो वो स्केलर बन जाता है। ओके, यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट बात और ध्यान में रखना कि किसी भी वेक्टर का जो स्क्वायर होता है दैट इज आल्सो स्केलर। किसी भी वेक्टर का स्क्वायर इस वेक्टर का ये स्केलर हो जाता है। बिल्कुल वैसी जैसे ALGEBRA में माइनस एक्स का जो स्क्वायर है वो प्लस एक्स स्क्वायर। इससे मैं आपको कंपेरेटिव बता रहा हूँ, इससे कंपेरेटिव बता रहा हूँ कि जिस तरह से ALGEBRA में माइनस का नेचर खत्म हो जाता है मॉडुलस वैल्यू लेने के बाद या उसका होल स्क्वायर करने के बाद, उसी तरह से वेक्टर में क्या होता है, मॉडुलस लेने के बाद या होल स्क्वायर करने के बाद वेक्टर स्केलर बन जाता है। ओके, तो ये मॉडुलस ऑफ द वेक्टर हो गया। Next is unit vectors. Unit vectors मतलब if magnitude of any vector is 1, if its magnitude is 1, if magnitude of any vector is 1, then it is called unit vector. ऐसा वेक्टर जिसका मैग्नीट्यूड 1 हो वो यूनिट वेक्टर कहलाता है। और यूनिट वेक्टर को हम रिप्रेजेंट करते हैं ए कैप से, इसको पढ़ते हैं ए कैप। कैप, कैप माने टोपी, जैसे हम कैप पहनते हैं ना, उसी तरह से वेक्टर को कैप टोपी पहनाया गया है। तो जब वेक्टर के ऊपर कैप लगा देते हैं तो वो सिंबल हो जाता है किसका, यूनिट वेक्टर का। और यूनिट वेक्टर का फार्मूला होता है vector upon mod of vector A. ये फार्मूला आप याद रखना। अभी हमको यूनिट वेक्टर का बहुत डिटेल स्टडी करना है, मतलब आगे चल के X axis, Y axis, Z axis के अलग-अलग यूनिट वेक्टर्स की स्टडी करना है। तो किसी भी यूनिट वेक्टर का जो रिप्रेजेंटेशन है वो ए कैप से होता है और ए कैप इक्वल टू होता है vector upon mod of vector A. ये सब फार्मूला आपको लर्न करते जाना है कि हम किसको क्या पढ़ते हैं, किसका क्या फार्मूला होता है। तो ये कहलाता है unit vector. Okay, next is parallel vector.
पैरेलल वेक्टर क्या होता है देखो, सबसे इंपॉर्टेंट तो ये टर्मिनोलॉजी ही है, इसको जो समझ गया उसको कोई प्रॉब्लम नहीं। ये सपोज टू वेक्टर्स हैं, ये दोनों वेक्टर को ध्यान से यहाँ पर देखो, एक ये वेक्टर ए है और ये एक वेक्टर बी। यहाँ पर आप देख रहे होंगे कि वेक्टर ए और वेक्टर बी दोनों वेक्टर डायरेक्शन में सेम है, but their magnitudes are different. एक स्मॉल लेंथ का लाइन है, एक लार्ज, ठीक है, बिग लेंथ का लाइन है। तो यहाँ पर आप समझ सकते हो कि पैरेलल वेक्टर आप फिगर से समझ गए होंगे। पैरेलल वेक्टर का मतलब होता है if the magnitude of two vectors are different but its direction are same. यदि दो वेक्टर के डायरेक्शन सेम हो लेकिन मैग्नीट्यूड अलग-अलग हो तब उसको हम क्या कहते हैं, पैरेलल वेक्टर कहते हैं, ठीक है। तो ये पैरेलल वेक्टर है और इसको हम रिप्रेजेंट करते हैं इस तरह से, ये वेक्टर ए इक्वल टू लिख सकते हैं लेमडा वेक्टर बी। तो A equal to lambda vector B where lambda is constant. यदि ऐसा हो तो देयरफॉर यहाँ पर वेक्टर ए ये पैरेलल होता है वेक्टर बी के, ये पैरेलल का सिंबल है। तो यहाँ पर ध्यान रखना, इसका डेफिनेशन और पूरा डिटेल, अ, आपको नोट्स हमारे एप्लीकेशन पर मिलेगा, तो आप लेक्चर के साथ-साथ नोट्स भी यूज़ करिए तो आपके लिए ज़्यादा बेटर है। जो कुछ भी पढ़ा रहा हूँ सब हमारे नोट्स में, हमारे application origin the learners hub हमारा जो एप्लीकेशन है वहाँ पर पूरा आपको फ्री नोट्स मिलेगा। कंप्लीट लिटरेचर हमने बहुत अच्छे से पीडीएफ बनाया हुआ है, उसको आप सब डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं, तो नोट्स आपको वहाँ से मिल जाएगा, ठीक है। तो ये पैरेलल वेक्टर हो गया। इसके बाद हम पढ़ते हैं नेक्स्ट, इसका कंपेरेटिव पढ़ते हैं अपन इक्वल वेक्टर। इक्वल वेक्टर का मतलब क्या होता है, ये एक वेक्टर है और ये दूसरा वेक्टर है। अब इसमें क्या खास बात देख रहे हो आप, आपको वॉच हो गया होगा खास बात, ये है वेक्टर ए और ये है वेक्टर बी, ये टू वेक्टर्स हैं। तो if two vectors are equal in magnitude and direction also, यदि दो वेक्टर मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन दोनों में, देखो दोनों का लेंथ सेम है और डायरेक्शन भी सेम है, तो ऐसा कंडीशन हो तो हम उसको क्या कहते हैं, इक्वल वेक्टर कहते हैं। और इसको सीधा सीधा हम लिखते हैं A equal to B, A equal to B, ये इक्वल वेक्टर कहलाता है। तो दोनों में डिफरेंस क्या है देखो, पैरेलल वेक्टर में ओनली डायरेक्शन सेम होता है, मैग्नीट्यूड अलग अलग होता है, देखो इसका लेमडा टाइम्स है, और इक्वल वेक्टर में क्या होता है, मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन दोनों सेम होता है। इस तरह से हम क्या कर सकते हैं यहाँ पर, क्या इसका कंक्लूजन अपन क्या कर सकते हैं, every equal vectors is parallel Every equal vector is parallel, her equal vector parallel हो सकता है, but every parallel vector is not a equal vector. Her equal vector parallel होता है, बट हर पैरेलल वेक्टर जरूरी नहीं है कि इक्वल हो, हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है, ठीक है। तो ये दोनों को ध्यान रखना। इसके बाद हमको पढ़ना है निगेटिव वेक्टर्स। ये सब टर्मिनोलॉजी में वेक्टर के, निगेटिव वेक्टर्स, निगेटिव वेक्टर या इसको अपोजिट वेक्टर भी कह सकते हैं, मतलब एक ही है, इसको हम अपोजिट वेक्टर के भी नाम से जानते हैं। Negative vector are opposite vector. Negative नाम से क्लियर है, जिसका डायरेक्शन क्या हो, अपोजिट हो, सीधी सी बात है ना। तो क्या कह सकते हैं अपन इसको इस तरह से, सपोज ये एक वेक्टर है और ये दूसरा वेक्टर है, ये आप देखो ये वेक्टर ए है और इसका डायरेक्शन इधर है, ये वेक्टर बी है। तो if A equal to minus B, जब A equal to minus B हो, मतलब सपोज टू वेक्टर्स ऐसे हो जिनका डायरेक्शन मैग्नीट्यूड कुछ भी हो सकता है। यहाँ पर कई स्टूडेंट को डाउट होता है कि सर मैग्नीट्यूड सेम रहेगा कि डिफरेंट रहेगा, तो मैग्नीट्यूड से कोई रिलेशन नहीं है, मैग्नीट्यूड सेम भी हो सकता है, डिफरेंट भी हो सकता है, but their direction just opposite, उनके डायरेक्शन को जस्ट अपोजिट होना चाहिए, मतलब उनके बीच में 180 डिग्री का एंगल होता है। हमको इस तरह से भी कई बार हमको जरूरत पड़ता है फिजिक्स में, कई बार इस निगेटिव फिजिक्स में अब इसका यही यही सब काम होगा और क्या, आप इसको एक बार समझ गए तो जैसे यहाँ पर मैं यहाँ पर लिखा हुआ हूँ और यहाँ पर देखो ये, ये सपोज वेक्टर ए है और ये सपोज वेक्टर बी है, तो इनके बीच में 180 डिग्री का एंगल होता है, मतलब angle between two opposite vector is always 180 degree. जब अपन रिलेटिव वेलोसिटी वगैरह निकालते हैं ना तो इसका बहुत ज़्यादा जरूरत पड़ता है। फिजिक्स में दिन भर सभी काम आएगा आपका। तो ये कहलाता है निगेटिव वेक्टर। और इसके बाद हमारा लास्ट कॉन्सेप्ट है इसका वेक्टर का बेसिक का, वो है zero vector. Zero vector, zero vector क्या होता है? इफ मैग्नीट्यूड इज जीरो, किसी वेक्टर का मैग्नीट्यूड क्या हो, जीरो हो। तो बहुत अजूबा बात है कि भाई ऐसा कोई चीज जिसका मैग्नीट्यूड ही ना हो, मतलब उसका कुछ भी ना हो। तो ऐसे फिजिक्स में हम किसी चीज की स्टडी नहीं करते जो जीरो मैग्नीट्यूड का हो, बट ओनली वन एग्जाम्पल है जिसका कोई मैग्नीट्यूड नहीं होता बट डायरेक्शन होता है, इसलिए उसको वेक्टर क्वांटिटी लिया गया है। तो वो एग्जाम्पल है point. Point is a जब हम कहीं पॉइंट करते हैं, आपको मालूम है कि जब हम पॉइंट लगाते हैं ज्योग्राफी, हम मैथमेटिक्स में जब कहीं पर पॉइंट लगाते हैं ज्योमेट्री में, तो पॉइंट का ना लेंथ होता, ना विड्थ होता, ना हाइट होता, मतलब हम पॉइंट को मेजर नहीं कर सकते, उसका कोई मैग्नीट्यूड नहीं बता सकते। बट हैविंग डायरेक्शन, कैसे कि हम किसी पर्टिकुलर डायरेक्शन पर पॉइंट करते हैं। पॉइंट करने का मतलब ही होता है उसमें डायरेक्शन होता है, पॉइंट करना मतलब विथ डायरेक्शन। तो पॉइंट क्या होता है, एक जीरो वेक्टर होता है और इसको हम रिप्रेजेंट करते हैं इस तरह से, ये वेक्टर ओ, वेक्टर ओ से हम रिप्रेजेंट करते हैं, ये जीरो वेक्टर कहलाता है। तो ये जो टर्मिनोलॉजी बताया मैं, इसको आपको बहुत अच्छे से समझना है। क्लियर? ये सभी पॉइंट्स आपको बहुत ध्यान से समझना है। यहाँ पर कोई भी प्रॉब्लम हो तो आपको पूछ लेना है मेरे से, ठीक है? कहाँ? कमेंट्स में देख लीजिए इसको आप एक बार बहुत ध्यान से। Okay, position vector, displacement vector देख लेते हैं एक बार, कोई टर्म छूटा तो नहीं। इसके बाद हमने modulus of the vector, unit vector, parallel vector, equal vector and negative vector, zero vector. Okay, अब हम देखते हैं वेक्टर्स के ऑपरेशंस। वेक्टर ऑपरेशंस मतलब वेक्टर को ऐड करना, वेक्टर को मल्टीप्लाई करना, ये हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि वेक्टर ऑपरेशन जो होता है हमारा, वेक्टर जिससे हम रिप्रेजेंट करते हैं वेक्टर क्वांटिटीज को, उसको कैसे ऐड करेंगे, उसको कैसे सब्सट्रैक्ट करेंगे, ये हम देखते हैं। वेक्टर के बाद हमको पढ़ना है calculus. वेक्टर एडिशंस के कुछ रूल हैं, वेक्टर एडिशन के कुछ रूल हैं कि वेक्टर को हम किस तरह से ऐड करते हैं, इसके लिए कुछ रूल्स है और ये रूल्स अपने को समझना है ताकि हम फिजिक्स का कोई भी प्रॉब्लम सॉल्व करते समय यदि हमको वेक्टर को ऐड करना हो या सब्ट्रैक्ट करना हो, वैसे सब्ट्रैक्शन अलग से नहीं पढ़ाया जाता है, addition of negative vector is called subtraction, last में बताऊंगा मैं, तो सब्ट्रैक्शन सीखना सफिशियंट होता है। इसके लिए कुछ रूल्स हैं जिसमें सबसे पहला रूल जो हमको पढ़ना है वो है ट्राइंगल लॉ।
Triangle law. Vector addition का ट्राइंगल्स लॉ, ट्राइंगल्स लॉ क्या कहता है देखो कि सपोज अपने पास टू वेक्टर्स है, सपोज एक वेक्टर ये है और ये वेक्टर ये है, ये दो वेक्टर हैं और ये दोनों वेक्टर को हमको सम करना है। सपोज ये एक वेक्टर ए है और हमारे पास एक वेक्टर बी है और हमको दोनों को प्लस करना है। तो दोनों को प्लस किस तरह से किया जाएगा, एक किस रूल से अपन दोनों को प्लस करते हैं। देखो वेक्टर एडिशन का रूल कहता है कि हम एक वेक्टर के हेड को दूसरे के टेल के साथ में ज्वाइन कर देते हैं। जैसे यहाँ पर मैं फिगर बना देता हूँ ये, और उसके बाद ये, जैसे यहाँ सिचुएशन है, ये हमने इसको इसके साथ में ज्वाइंट कर दिया। ऐसा ऐसा करने के बाद हमको एक थर्ड साइड मिलता है और ये जो थर्ड साइड को बना दें, मिला दें तो यहाँ पर ट्राइंगल बन जाएगा। इसी के लिए इसका नाम क्या है, ट्राइंगल लॉ है। अब इसको हम लिख सकते हैं A B C, A B यहाँ पर ए है, वेक्टर ए है, और बी सी यहाँ पर वेक्टर बी है। तो ये रूल कहता है कि इसका जो सम होगा, इसका जो सम होगा वो थर्ड साइड से रिप्रेजेंट होगा, ये ए प्लस बी। इस तरह से इसका थर्ड साइड ऐसा सम नहीं होगा, इस तरह से सम होगा, that means उसके बीच का डिस्प्लेसमेंट होगा। ये कहलाता है वेक्टर एडिशन का ट्राइंगल लॉ। That means इस रूल का स्टेटमेंट क्या हो जाएगा, if two are only two vectors, if two vectors are represented by two adjacent sides of any triangle, if two vectors are represented by two adjacent sides of any triangle, then its sum will be represented by its third side and direction is just opposite. देखो इसका जो डायरेक्शन है वो इनके अपोजिट है, ये इधर जाएंगे और ये इधर जा रहे हैं, तो इनका सम का डायरेक्शन इसका अपोजिट होता है और वो क्या होता है, ट्राइंगल के थर्ड साइड से रिप्रेजेंट कर करते हैं। ये कहलाता है वेक्टर एडिशन। तो वेक्टर एडिशन का ट्राइंगल लॉ कहलाता है। तो यहाँ पर इसको ध्यान में रखना है। इसमें कुछ इंपॉर्टेंट बात जो मैं आपको बता रहा हूँ, थोड़ा ध्यान देना। जैसे सपोज हमने यहाँ पर कोई ट्राइंगल बनाया, ये मान लो मैंने एक ट्राइंगल यहाँ बनाया। अब यहाँ पर हम ट्राइंगल इस प्रकार से भी लगा सकते हैं, प्रैक्टिकली हम ऐसा लगाते हैं कि सपोज ये एक पॉइंट है ए और यह है वेक्टर ए बी और ये पॉइंट है सपोज सी, ये है वेक्टर बी सी, तो ये होगा थर्ड साइड ए सी। मतलब इस वेक्टर में ए बी, इस ट्राइंगल में A B, A B plus B C, A B plus B C equal to A C होता है, ये ध्यान रखना। इस प्रकार से A B plus B C equal to A C होता है। और ट्राइंगल लॉ में इसी कंडीशन को हम बहुत बार यूज करते हैं। ट्राइंगल लॉ में हम इस कंडीशन को बहुत बार यूज करते हैं, तो इसको ध्यान रखना। या इसको हम इस साइड में ले आए, इधर ले आए, तो that implies इसको हम लिख सकते हैं A B plus B C minus A C equal to zero भी लिख सकते हैं। और एक बात यहाँ पर यह ध्यान रखना कि कोई भी वेक्टर, मतलब जैसे मान लो वेक्टर ए बी है इक्वल टू हम माइनस बी ए लिख सकते हैं इसको, इसको आप ध्यान रखना। किसी भी वेक्टर के यदि पोजीशन को हम चेंज करते हैं तो उसको निगेटिव लिख सकते हैं। इस प्रकार से इसको हम चाहें तो ऐसा लिख सकते हैं A B plus B C और ये माइनस ए सी को माइनस ए सी है उसको हम लिख सकते हैं C A equal to zero. तो इस फॉर्म में भी इसको लिखा जाता है। तो किसी भी ट्राइंगल लॉ को आप इस फॉर्म में भी लिख सकते हैं A B plus B C plus C A, clear. तो इतने फॉर्म में आप इसको रिप्रेजेंट कर सकते हैं, इसको ध्यान में रखना। तो ये कहलाता है वेक्टर एडिशन का ट्राइंगल लॉ और इसको हमको ध्यान में रखना है। चलिए अब इसके बाद नेक्स्ट टॉपिक हमारा पढ़ना है वो है पैरेललोग्राम लॉ। ये सबसे ज़्यादा यूज होता है इसमें एडिशन में। पैरेललोग्राम लॉ क्या होता है कि एक पैरेललोग्राम के हेल्प से हम इसको समझाते हैं। तो यहाँ पर पहले हम उसके लिए एक फिगर बना दें। देखो यहाँ पर हमने एक पैरेललोग्राम बनाया है। अब इसमें ये रूल कैसे अप्लाई होता है ध्यान से समझना। ये सपोज ओ पॉइंट है और ओ पॉइंट में इस डायरेक्शन में हम एक वेक्टर रिप्रेजेंट किए हैं ए और इस डायरेक्शन में हमने एक वेक्टर रिप्रेजेंट किया है बी। ये है ओ ए बी और ये पॉइंट है सपोज सी। ये पैरेललोग्राम है। तो पैरेललोग्राम लॉ क्या कहता है कि if two vectors are represented by two adjacent sides of any parallelogram then its resultant will be represented by its diagonal. अब इसका जो रिजल्टेंट होगा वो इसके डायगोनल से रिप्रेजेंट होगा इस तरह से, और डायगोनल से रिप्रेजेंट करके हम इसको, ये डायगोनल है और ये है इसका रिजल्टेंट है सपोज are, तो डायगोनल से रिप्रेजेंट होता है और दोनों के बीच का एंगल सपोज यहाँ पर थीटा है और रिजल्टेंट का ए के साथ जो एंगल है ये यहाँ पर, ये सपोज अल्फा है, ये अल्फा एंगल है। तो आप फिगर को ध्यान से समझो, यहाँ पर दो वेक्टर ए और बी इस एडजेसेंट साइड से रिप्रेजेंट हुआ है, तो इसका जो रिजल्टेंट है वो इसके डायगोनल से रिप्रेजेंट होगा और ये जो रिजल्टेंट है वो सपोज ए के साथ अल्फा एंगल बनाना है, तो दो फार्मूला हमको यहाँ पर ध्यान में रखना है, ठीक है। एक फार्मूला आपको याद रखना है, पहला फार्मूला जो हमको याद रखना है यहाँ पर वो रिजल्टेंट का, फर्स्ट फार्मूला फॉर रिजल्टेंट।
तो रिजल्टेंट आर इक्वल टू यहाँ पर फार्मूला होता है under root of A square plus B square plus two A B cos theta, ये इसका रिजल्टेंट का फार्मूला है। और सेकंड फार्मूला हमको याद रखना है डायरेक्शन का, सेकंड फार्मूला डायरेक्शन का याद रखना है। और direction tan alpha equal to, tan alpha equal to ये होता है B sine theta, B sine theta upon A plus B cos theta. ये दो फार्मूला हमको याद रखना है इसके रिजल्टेंट के लिए। ये इसका रिजल्टेंट का फार्मूला है और इसके डायरेक्शन का फार्मूला है। तो रिजल्टेंट और डायरेक्शन का फार्मूला हमको यहाँ पर अच्छे से तैयार करके रखना है, इसके बिना हमारा कोई काम नहीं चलेगा। ओके, तो पैरेललोग्राम लॉ का सिचुएशन है, यह रिजल्टेंट का फार्मूला है under root A square plus B square plus two A B cos theta, और दूसरा फार्मूला है डायरेक्शन का। अब यहाँ पर देखते हैं इस फार्मूला का थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन अपन देखते हैं कि ये आया कैसे। रिजल्टेंट के फार्मूला को हम एक्सप्लेन करके आपको बता रहे हैं कि ये वाला फार्मूला भी आपको लग रहा होगा सर ये फार्मूला कहाँ से आ गया रेडीमेड, तो हम थोड़ा सा एक्सप्लेन कर रहे हैं उसको कि उसका फार्मूला कहाँ से आया। रिजल्टेंट के लिए हम फार्मूला डिराइव कर रहे हैं, that means इस फिगर को थोड़ा सा मैं एक्सटेंड करता हूं, इस फार्म इस फिगर को मैं थोड़ा सा और देखो, ये वाले साइड को ये इस तरह से मैं आगे किया, ये ग्रीन कलर से आप देख रहे हो कंस्ट्रक्शन है, और यहां से मैंने इस पर परपेंडिकुलर ड्रा किया, ये काम हमने किया, ये परपेंडिकुलर ड्रा किया इस पर। ऐसा करने से यहां पर होगा क्या, ये एंगल थीटा है तो ये वाला थी, भी एंगल थीटा होगा, करस्पॉन्डिंग एंगल है। ये सपोज एक पॉइंट है जिसको हमने डी कह दिया। अब ये वेक्टर बी है तो इसका पैरेलल वेक्टर यह भी बी होगा इस तरह से। तो यहां पर एक राइट एंगल ट्राइंगल मिला अपने को ए सी डी। यहां से हम कैलकुलेशन स्टार्ट करते हैं। तो in in right angle triangle, in right angle triangle A C D, A C D, ये right angle triangle A C D में देखो ए सी डी, यहां से हम निकाल लेते हैं साइन थीटा। यहां से साइन थीटा निकालेंगे तो साइन थीटा इक्वल टू क्या होगा, यहां पर देखो sine theta equal to perpendicular upon hypotenuse, C D upon A C, C D upon A C, that implies यहां से सी डी का वैल्यू निकालें अपन, ये सी डी ये वाले साइड का वैल्यू निकालें तो सी डी इक्वल टू क्या हो जाएगा, ए सी को ट्रांसफर करें और ए सी का वैल्यू बी है तो आएगा बी साइन थीटा, ये होगा B sine theta, suppose relation number first. Again अगेन इन उसी में अपन निकालते हैं ट्राइंगल सेम में, तो अगेन अब यहां से हम निकालते हैं cos theta, again cos theta, तो cos theta equal to base upon hypotenuse, base क्या है अपने पास AD, AD upon AC, AD upon AC, therefore AD equal to AC और AC का वैल्यू बी है तो हो जाएगा बी कॉस थीटा। तो AC और सी डी और AD का वैल्यू फाइंड कर लेते हैं, ये सपोज रिलेशन नंबर सेकंड है। अब यहाँ पर देखो ये हमारे पास एक बड़ा वाला राइट एंगल ट्राइंगल है ओ सी डी, ये जिसमें आर आया है, तो इस राइट एंगल ट्राइंगल में हम पाइथागोरस थ्योरम लगा दें किसमें, O C D, in triangle O C D, in right angle triangle O C D by Pythagoras theorem. यदि इसमें हम पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई कर दें तो पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई करने से देखो ये क्या है, O C square equal to O D square plus C D square, O C square equal to O D square plus C D square, that implies ये हो जाएगा O C square equal to O D क्या है फिगर से देखो, ये ओ डी, ओ से लेके डी तक को हम लिख सकते हैं O A plus A D, O A plus A D, ये हो जाएगा O A plus A D whole square और प्लस ये तो सी डी स्क्वायर को सी डी स्क्वायर ही रहने दो क्योंकि यहाँ पर हमको सी डी का वैल्यू पता है। अब इसके वैल्यूज को हम यदि पुटअप करें तो क्या होगा, देखो इसको वैल्यूज पुटअप करें तो दैट इक्वल ओ सी इसका डायगोनल है आर स्क्वायर हो जाएगा, ओ ए का वैल्यू ए है तो वेक्टर ए होगा, प्लस ए डी क्या है देखो फिगर से, ये ओ ए तो ए है और ए डी हमने निकाला है बी कास थीटा और इसको निकाला है अपन बी साइन थीटा, तो प्लस बी कास थीटा हो जाएगा। इसको हम लिख सकते हैं बी कास थीटा का होल स्क्वायर प्लस ये है B sine theta whole square. That implies इसको हम एक्सपांड करें तो आर स्क्वायर इक्वल टू, इसको एक्सपांड करें होल स्क्वायर से, A square plus B square cos square theta plus two A B, two A B cos theta और प्लस ये हो जाएगा B square sine square theta. That implies R square equal, अब यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान से देखना, यहाँ पर B square cos square theta है ये b square sine square theta है, दोनों से बी स्क्वायर कॉमन करें तो ब्रैकेट के अंदर मिल जाएगा अपने को sine square theta plus cos square theta, sine square theta plus cos square theta one हो जाएगा। तो नेक्स्ट लाइन में हम इसको क्या लिख सकते हैं, ये हो गया ए स्क्वायर प्लस इन दोनों के जगह में लिख सकते हैं अपन बी स्क्वायर और ये है two a b cos theta. अब आर का वैल्यू फाइंड करना है तो आर इक्वल टू रूट लगा देंगे अपन, तो ये हो जाएगा under root of a square plus b square plus two a b cos theta. ये हमको वो फार्मूला मिल गया जो फार्मूला हमने स्टार्टिंग में आपको डायरेक्ट बता दिया था। ये आर का फार्मूला है जिसको हमने आपको शुरुआत में बताया था, ये वाला फार्मूला रिजल्टेंट का। तो यहाँ से रिजल्टेंट का फार्मूला डिराइव हो जाएगा और इसी तरह से हम डिराइव कर सकते हैं किसके, डायरेक्शन के फार्मूला को। तो चलो भाई उसको भी देख लें। अब हम निकालते हैं direction, direction of resultant. Direction के लिए हम लेते हैं इन ट्राइंगल, यहां पर देखो अल्फा चाहिए तो यहां पर यही ट्राइंगल को लेते हैं ओ सी डी जिसमें अल्फा आया हुआ है। तो ओ सी डी, ओ सी डी यहां से हम निकाल लेते हैं tan alpha. Tan alpha equal to figure में देखो टेन अल्फा इक्वल टू क्या होता है, टेन का फार्मूला होता है base hypotenuse upon base, sorry perpendicular upon base. तो परपेंडिकुलर है सी डी और बेस है ओ डी, तो C D upon O D हो जाएगा ये सी डी अपान ओ डी। अब इसको हम वैल्यूज पुट करके सिंप्लीफाई करें तो that implies tan alpha equal to C D का वैल्यू क्या है, देखो यहाँ पर ये सी डी है और सी डी का वैल्यू हमने यहाँ पर निकाला हुआ है, देखो बी साइन थीटा, ये हो जाएगा बी साइन थीटा और अपान ओ डी का वैल्यू क्या है, ये जो ओ डी है वो O A plus A D है, O A plus A D एक बार लिख दें O A plus A D, एक बार दोनों का वैल्यू किसी फॉर्म में लिखते हैं अपन। सी डी का वैल्यू को सी डी रहने दो अभी और इसको O A plus A D. अब वैल्यू पुट करो, दैट इंप्लाई वैल्यू एक साथ पुट करना ठीक रहता है। टेन अल्फा इक्वल टू ये है बी साइन थीटा और अपान ओ ए ए है और प्लस ए डी है बी कास थीटा, और यही फार्मूला है हमारे डायरेक्शन के लिए। तो ये हमने दोनों फार्मूला का डेरिवेशन देख लिया कि बहुत बार हमको ज़रूरत पड़ता है कि डेरिवेशन भी हम जानें। ये दो फार्मूला हमने लिखा था किसके लिए, डायरेक्शन के लिए। तो रिजल्टेंट के लिए और डायरेक्शन के लिए ये दो फार्मूला है अपने पास जो हमने इस तरह से डिराइव किया। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये फिजिक्स में बहुत ज़्यादा काम आएगा, ये फिजिक्स में बहुत ज़्यादा काम आएगा। इसके बाद इसमें हम कुछ स्पेशल केस पढ़ेंगे पैरेललोग्राम के, और स्पेशल केस हमको फिजिक्स में डायरेक्ट काम आएगा, डायरेक्ट हमको उसको यूज़ करने का काम आएगा। तो चलिए अब हम इसमें देखते हैं special case of parallelogram law.
Special case of parallelogram law, special case of parallelogram law. तो इसके स्पेशल केस कौन कौन से हैं देखो। सबसे पहले if theta equal to 0 degree, that means vector A parallel to vector B। मतलब पैरेललोग्राम में जो वेक्टर ए और वेक्टर बी बी है दोनों का डायरेक्शन सेम हो जाए, मतलब दोनों के बीच का जो वैल्यू है वो 0 डिग्री हो जाए, तो उस कंडीशन में हमारा फार्मूला कैसे हो जाएगा देखो। तब r equal to under root of A square plus B square plus two A B cos zero होगा, that equal cos zero one होता है, तो हो जाएगा A square plus B square plus two A B, क्योंकि कॉस जीरो वन होता है, और ये ए प्लस बी का होल स्क्वायर हो जाएगा, ए प्लस बी का होल स्क्वायर ये रूट के अंदर, और that equal A plus B, तो r equal to A plus B. ये फार्मूला क्या कहता है, ये कंडीशन कहता है, पहला नंबर कंडीशन कहता है कि if two vectors are parallel that means their direction are same, तो दोनों यदि पैरेलल हो उसका डायरेक्शन सेम हो तो उसका रिजल्टेंट निकालने के लिए हम क्या करते हैं, दोनों वेक्टर को सम कर देते हैं, दोनों वेक्टर को डायरेक्ट ऐड कर देते हैं। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर मैं आपको एक एग्जाम्पल बता रहा हूँ इसका। फॉर एग्जाम्पल सपोज अपने पास ये कोई ऑब्जेक्ट है और इस ऑब्जेक्ट में सपोज हम टू फोर्सेस अप्लाई किए हुए हैं, ये टू फोर्सेस इस तरह से हैं, सपोज एक फोर्स ये है और दूसरा फोर्स ये है। यहाँ पर हमने ये फोर्स का जो अमाउंट है वो सपोज ये फोर्स एफ वन है, इसका सपोज टेन न्यूटन है, इसमें जो एफ वन फोर्स लगा है टेन न्यूटन है, और सपोज एफ टू फोर्स लगा है वो सपोज ट्वेंटी न्यूटन है। अब ये कॉन्सेप्ट क्या कहता है कि दोनों का डायरेक्शन जब सेम हो, पैरेलल हो, तो इनका जो रिजल्टेंट फोर्स होगा एफ, वो दोनों के सम के इक्वल होगा, F one plus F two, तो हो जाएगा ten plus twenty that means thirty newton. इस तरह से ये थर्टी न्यूटन हो जाएगा। ऐसे हम इसका वैल्यू को फाइंड कर सकते हैं। ये इसका एग्जाम्पल है कि जब वेक्टर्स पैरेलल होंगे तो इस तरह से हमको रिजल्टेंट निकालना है। तो इसका बहुत ज़्यादा यूज होगा। मैं आपको इसके फोर कंडीशंस बता रहा हूँ और ये फोर कंडीशन आपको अच्छे से समझना है क्योंकि इस पर बहुत ज़्यादा यूज होगा फिजिक्स में, ठीक है। तो पहला है theta zero degree. Next is suppose theta is ninety degree.
Second special case is if theta equal to 90 degree, that means they are perpendicular, A perpendicular B, दोनों क्या है परपेंडिकुलर हो, तो परपेंडिकुलर होने के डायरेक्शन में क्या हो जाएगा, आर का value R equal to under root of A square plus B square plus two A B cos 90 degree. Cos 90 zero होता है <clears throat> तो हो जाएगा under root of A square plus B square, cos 90 zero हो गया, तो उस समय रिजल्टेंट इतना ही होगा। ये रिजल्टेंट निकालने का फार्मूला होगा उस कंडीशन में। अब ये कैसे काम करता है देखो, इसको हम इस तरह से समझ सकते हैं कि इसका एग्जाम्पल सपोज ये अपने पास कोई ऑब्जेक्ट है, मैं फोर्स का ही एग्जाम्पल देके समझा रहा हूँ क्योंकि फोर्स जल्दी समझ में आता है, उसका वेक्टर नेचर सबको पता है। तो सपोज एक फोर्स इधर लगा हुआ है और दूसरा फोर्स इधर लगा हुआ है, ये टू फोर्सेस हैं और दोनों फोर्स का नेचर यहाँ पर देखो, दोनों फोर्स परपेंडिकुलर हैं। सपोज ये एफ वन फोर्स है और ये सपोज थ्री न्यूटन है, और सपोज ये एफ टू फोर्स है और ये फोर्स सपोज फोर न्यूटन है, और इनके बीच में 90 डिग्री का एंगल है। अब इसका रिजल्टेंट हमको निकालना है, तो रिजल्टेंट निकालने का फार्मूला हमने क्या निकाला, root equal to root R equal to root of A square plus B square. तो यहाँ से इसका रिजल्टेंट कैसे निकल जाएगा, therefore resultant force F equal to under root of F one square plus F two square, इससे निकलेगा that equal to under root of F one का वैल्यू कितना है थ्री, ये हो गया थ्री स्क्वायर प्लस ये हो जाएगा फोर का स्क्वायर, that equal to ये हो जाएगा root of nine plus sixteen, that equal to root of twenty five, that is five newton. तो यहाँ पर फाइव न्यूटन हो जाएगा। देखो इस तरह से इसका रिजल्टेंट क्या हो जाएगा, फाइव न्यूटन होगा। तो फाइव न्यूटन इसके बीच से जाएगा फोर्टी फाइव डिग्री का एंगल बना के, ठीक है। ये भी क्लियर है कि ये इसका रिजल्टेंट फोर्स होगा, ये रिजल्टेंट फोर्स का डायरेक्शन होगा, ये दैट इज फाइव न्यूटन ये हो जाएगा। ऐसा निकाल सकते हैं। तो इस तरह से यूज आएगा जब थीटा क्या हो, 90 डिग्री हो। यदि थीटा 90 डिग्री हो मतलब टू वेक-, टू वेक्टर्स यदि परपेंडिकुलर वर्क कर रहे हैं तो उनका resultant under root R square plus under root A square plus B square होगा। ये आपको याद रखना है। थीटा 90 डिग्री का केस है। Now next case is theta 180 degree. Third, if theta equal to 180 degree, 180 degree मतलब अपोजिट। अभी मैंने आपको अपोजिट वेक्टर पढ़ाया है तो अपोजिट है। 180 डिग्री मतलब दोनों का जो केस है जस्ट अपोजिट है। यहाँ पर हम इसको इस तरह से सपोज समझ सकते हैं। देखो ये सपोज पहले तो चलो ठीक है फिगर से ही समझा देता हूं। यहां पर टू वेक्टर्स हैं, यहाँ पर वेक्टर ए है ये और ये वेक्टर बी है, दोनों जस्ट अपोजिट हैं, दोनों के बीच में 180 डिग्री का एंगल होता है तो अपोजिट होते हैं। तो यहाँ इसका जो रिजल्टेंट निकलेगा इस फार्मूला से वो क्या हो जाएगा, R equal to under root of A square plus B square plus two A B cos 180 degree, ये cos 180 डिग्री हो जाएगा, that equal to root of A square plus B square, और cos 180 डिग्री का वैल्यू होता है माइनस वन, तो माइनस टू ए बी होगा। अब ये स्टेप को बहुत ध्यान से समझना, ये जो A square plus B square minus two A B है इसको दो तरीके से लिखा जा सकता है। क्या लिखा जा सकता है, इसको हम लिख सकते हैं root of A minus B का होल स्क्वायर भी लिख सकते हैं, आर इसको लिख सकते हैं root of B minus A का होल स्क्वायर भी लिख सकते हैं, क्योंकि मैथमेटिक्स में अपने को पता है कि ए माइनस बी का होल स्क्वायर जो होता है वह बी माइनस ए का होल स्क्वायर के इक्वल होता है। ए माइनस बी का whole square B minus A का होल स्क्वायर के इक्वल होता है। तो that equal यदि ऐसा हो तो ए माइनस बी आएगा और यदि ऐसा हो तो क्या आएगा, बी माइनस आएगा। अब सवाल ये है कि इसमें से कौन सा कब यूज करना है, तो ये ध्यान में रखना कि ये वाला यूज तब हमको करना है जब ए ग्रेटर देन बी हो, और ये वाला यूज कब करना है जब बी ग्रेटर देन ए हो। तो इस तरह से ए ग्रेटर देन बी में इसको यूज करना है और बी ग्रेटर देन ए में इसको यूज करना है। तो हमको इस फार्मूला को जब 180 डिग्री हो तो रिजल्टेंट हम जस्ट अपोजिट निकालते हैं। फॉर एग्जाम्पल, बहुत इजी एग्जाम्पल है, सपोज ये ऑब्जेक्ट है अपने पास और यहाँ पर टू फोर्सेस इस तरह से लगे हुए हैं, तो दोनों फोर्स को यदि हम यहाँ पर रिप्रेजेंट करें, ये सपोज दो फोर्स लगे हुए हैं और दो फोर्स को मैं बता दूं कि सपोज इधर 10 न्यूटन का फोर्स लगा हुआ है और इधर लगा हुआ है सपोज 2 न्यूटन का, तो नेचुरली यहाँ पर जो रिजल्टेंट है एफ वो सीधा 10 माइनस टू होगा, दैट मीन्स 8 न्यूटन होगा। बहुत आसान है, ऐसा इस तरह से वर्क करता है। तो ये तीसरा केस है जब थीटा इक्वल टू क्या हो, 180 डिग्री हो। तो मैंने थ्री केस एंगल पर बताया, 0 डिग्री, 90 डिग्री एंड 180 डिग्री। इसके बाद हम देखते हैं जब दोनों का मैग्नीट्यूड, फोर्थ और लास्ट जो कंडीशन है वो मैग्नीट्यूड पर बेस्ड है और ये बहुत ज़्यादा यूज होगा, ये आपको ट्वेल्थ क्लास के इलेक्ट्रिसिटी वगैरह के या मैग्नेट के चैप्टर में यूज होगा, ध्यान रखना। ये मैग्नेट और इलेक्ट्रिसिटी के चैप्टर में ये कॉन्सेप्ट यूज होने वाला है ट्वेल्थ क्लास में। तो थर्ड केस क्या कह सकता है, कहता है कि if A equal to B only in magnitude not direction. देखो मैंने दोनों के ऊपर वेक्टर नहीं लगाया है, मतलब ए और बी दो जो वेक्टर हैं वो मैग्नीट्यूड में सेम है, But their direction are different, direction अलग अलग है, मैग्नीट्यूड सेम है। इस कंडीशन में हम इसमें अप्लाई कर दें इसको, तब उस समय उसका रिजल्टेंट आर इक्वल टू क्या हो जाएगा, under root of A square plus B square को भी ए स्क्वायर लिख सकते हैं, plus two A into A into cos theta, क्योंकि दोनों सेम हो गए तो दोनों के वैल्यू को हम सेम पुटअप कर देंगे। दैट इक्वल टू अब ये हो जाएगा root of A square plus A square two A square plus ये भी हो जाएगा मल्टीप्लाई होकर टू ए स्क्वायर और कॉस थीटा, दैट इक्वल इसके अंदर सॉल्व करें टू ए स्क्वायर कॉमन है तो अंदर हो जाएगा वन प्लस कॉस थीटा। अब यहाँ पर हम TRIGONOMETRY का फार्मूला लगा देंगे, वन प्लस कॉस थीटा का वैल्यू क्या होता है, दैट इक्वल टू ये हो जाएगा root of two A square one plus cos square theta होता है one plus cos theta two cos square theta by two, ये होता है two cos square theta by two. अब रूट से बाहर हम इसको करें तो therefore R equal to two into two four हो जाएगा, जो कि टू हो जाएगा, ए स्क्वायर बाहर आके ए और कॉस स्क्वायर थीटा बाहर आके कॉस थीटा बाई टू। तो ये जो फार्मूला आया, ये फार्मूला हमको Physics में बहुत ज़्यादा काम आने वाला है रिजल्टेंट निकालने के लिए। तो जब ए बी के इक्वल हो तो रिजल्टेंट निकालने का फार्मूला ये होता है। इस तरीके से हमने यहाँ पर आपको जो बताया वो पूरा का पूरा पैरेललोग्राम लॉ का कंडीशन है। तो वेक्टर एडिशन में ट्राइंगल लॉ और पैरेललोग्राम लॉ, वैसे पॉलीगॉन्स लॉ भी है, लेकिन पॉलीगॉन्स लॉ को हम सम ऑफ ट्राइंगल लॉ से बना लेते हैं, तो पॉलीगॉन्स लॉ को बहुत स्पेशल उसको पढ़ने की जरूरत नहीं है। उसको पॉलीगॉन्स में two or more than two sides होते हैं, तो सम ऑफ ट्राइंगल लॉ से उसको हम सॉल्व करते जाते हैं। ओके, तो ये है वेक्टर सम का कंडीशन। ये फार्मूला बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। अब हमको इसमें पढ़ना है वेक्टर प्रोडक्ट। तो वेक्टर प्रोडक्ट जो है वो डॉट प्रोडक्ट क्रॉस प्रोडक्ट, इसका हमको स्टडी करना है, जिसका Physics में बहुत काम आना है। चलिए तो स्टार्ट करें हम vector product. Vector product, vector का प्रोडक्ट क्या होता है? वेक्टर प्रोडक्ट देखो, प्रोडक्ट ऑफ द वेक्टर्स, दो वेक्टर को मल्टीप्लाई करना। तो वेक्टर प्रोडक्ट के टू टाइप्स होते हैं। First type is scalar product. पहले टाइप पढ़ लेते हैं उसको अपन, है ना। पहला scalar, scalar product and scalar product is also known as dot product. Dot product, इसको हम डॉट प्रोडक्ट भी कहते हैं, स्केलर प्रोडक्ट को क्यों कहते हैं अभी आपको समझ में आएगा। देखो इसका सिचुएशन ऐसा होता है कि सपोज टू वेक्टर्स है अपने पास, एक वेक्टर ये है और दूसरा वेक्टर ये है, दोनों वेक्टर सपोज एक दूसरे से थीटा एंगल बनाया हुआ है, ये और ये वेक्टर ए है, ये वेक्टर बी है, और दोनों वेक्टर का हम मल्टीप्लाई करना चाहते हैं। तो इसका जो फार्मूला होता है vector A dot vector B equal to होता है mod of vector A into mod of vector B और इंटू कॉस थीटा, ये होता है। तो ये होता है ए बी कॉस थीटा, जिसको हम आगे क्या लिख सकते हैं, ए बी कॉस थीटा, क्योंकि वेक्टर ए और ओ स्केलर हो जाएगा। और जो फाइनल रिजल्ट आता है वो ये स्केलर क्वांटिटी होता है, इसीलिए इसको क्या बोला जाता है, स्केलर प्रोडक्ट बोला जाता है। स्केलर क्वांटिटी होने के कारण ही इसका नाम क्या है, स्केलर प्रोडक्ट कहते हैं, स्केलर प्रोडक्ट, क्योंकि फाइनल रिजल्ट स्केलर आता है। तो ये फार्मूला आपको इसमें याद करके रखना है कि किस तरह से हमको डॉट प्रोडक्ट निकालना होता है। अब इसमें इंपॉर्टेंट बात यह है कि जो एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस और जेड एक्सिस के जो यूनिट वेक्टर्स होते हैं, एक्स एक्सिस, वाई एक्सिस और जेड एक्सिस के जो यूनिट वेक्टर्स, एक काम करते हैं, मैं आपको एक अलग स्लाइड पर ही पहले ये पढ़ा देता हूँ, ध्यान नहीं रहा मेरे को, चलो फिर उसके बाद देखेंगे। चलो इंपॉर्टेंट, वैसे बीच में पढ़ा सकते हैं लेकिन अलग से पढ़ा रहा हूँ मैं इसको। वो है यूनिट वेक्टर आप, अभी मैं आपको यूनिट वेक्टर पढ़ाया हूँ लेकिन ये उसका डिटेल है। Unit vector of X Y and Z axis, ये बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, ध्यान से समझना। मतलब यूनिट वेक्टर मतलब होता है जिसका मैग्नीट्यूड वन हो, और अभी मैंने ए कैप करके आपको फार्मूला पढ़ाया है। अब यहाँ पर हम ये पढ़ेंगे कि एक्स एक्सिस, वाई एक्सिस और जेड एक्सिस का जो यूनिट वेक्टर होता है डिफरेंट डिफरेंट, वो क्या होता है ये हमको समझना है। तो X axis, Y axis, Z axis का यूनिट वेक्टर क्या क्या होता है, देखो यहाँ पर एक फिगर के हेल्प से मैं आपको समझा रहा हूँ। यहाँ पर ये हमारे थ्री एक्सिस हैं, एक्स एक्सिस, वाई एक्सिस और जेड एक्सिस। ये है ओरिजिन जहां पर तीनों एक्सिस मिलते हैं। तो एक्स एक्सिस का यूनिट वेक्टर को हम आई कैप से रिप्रेजेंट करते हैं, आई कैप मतलब एक्स एक्सिस का जो यूनिट वेक्टर उसका रिप्रेजेंट करने का सिंबल है आई कैप, उसको आई कैप पढ़ते हैं। वाई एक्सिस का यूनिट वेक्टर जो होता है उसको जे कैप, और जेड एक्सिस का यूनिट वेक्टर को हम रिप्रेजेंट करते हैं के कैप से, ये ध्यान रखना। अब यहाँ पर सपोज हम एक पॉइंट कंसीडर करते हैं, ये पॉइंट पी है। सपोज ये पी पॉइंट का कोऑर्डिनेट्स एक्स वाई जेड है थ्री डायमेंशन में। इस पॉइंट को यदि हम यहाँ पर ओरिजिन से मिला दें इसका, ये हमको पॉइंट मिलेगा ये, और ये जो पॉइंट है इसको हमने सपोज आर वैल्यू दिया, वेक्टर आर। तो जब हम यहाँ पर वेक्टर आर लिखेंगे, वेक्टर आर, तो वेक्टर आर लिखने का तरीका क्या होता है, इसका एक्स कोऑर्डिनेट्स का इसका एक्स एक्सिस के यूनिट वेक्टर के साथ में मल्टीप्लिकेशन होता है। मतलब ये लिखाएगा एक्स आई कैप, फिर प्लस वाई कोऑर्डिनेट्स का जे के साथ मल्टीप्लाई होगा तो ये कहलाएगा वाई जे कैप, और प्लस जेड कोऑर्डिनेट्स का इसके के के साथ मल्टीप्लाई होगा तो कहलाएगा जेड के कैप, इस तरह से। तो r equal to x i cap plus y j cap plus z k cap, इस तरह से होता है। और जब हमको इसका मॉडुलस वैल्यू निकालना होता है, मॉड ऑफ वेक्टर आर, तो मॉड ऑफ वेक्टर आर निकालने का फार्मूला है under root of x square plus y square plus z square. ये इसका फार्मूला है, ये आपको याद रखना है। ये जो मैंने अभी आपको कॉन्सेप्ट समझाया ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको आपको याद रखना है, इसके बिना आपको कुछ समझ में नहीं आएगा। तो ये x axis, y axis, z axis के यूनिट वेक्टर्स हैं। अब हम यहाँ पर इसके प्रोडक्ट ऑफ वेक्टर्स में इसको हम देखेंगे, ठीक है। तो प्रोडक्ट ऑफ वेक्टर में हम इसको कैसे यूज करेंगे, अभी जो मैं आपको बता रहा था ये, तो यहाँ पर इसके आई एक्सिस और वाई एक्सिस, जेड एक्सिस के प्रोडक्ट्स को अपन वेक्टर्स देखते हैं। मतलब प्रोडक्ट ऑफ स्केलर प्रोडक्ट आपको कहना चाहिए, scalar product of i cap, j cap and k cap. अब हम एक्स एक्सिस, वाई एक्सिस और जेड एक्सिस के जो यूनिट वेक्टर्स हैं उनका हम थोड़ा सा प्रोडक्ट देखते हैं, ठीक है, कि इनका स्केलर प्रोडक्ट क्या होता है। तो स्केलर प्रोडक्ट में पहला हम देखते हैं खुद का खुद के साथ, i cap dot i cap. I cap dot i cap क्या होगा, आई कैप का यूनिट वेक्टर है तो हो जाएगा one into one into cos, खुद खुद के साथ कितना एंगल बनाएगा, जीरो डिग्री। आई आई के साथ कितना एंगल बनाएगा, खुद खुद के साथ जीरो डिग्री एंगल बनाएगा, तो ये हो जाएगा वन, मतलब I dot I one होता है। इसी तरह से यदि हम जे डॉट जे करें वो भी वन होता है, और के डॉट के करें वह भी वन होता है। इस तरह से खुद का खुद के साथ में डॉट प्रोडक्ट वन होता है। अब हम देखें खुद का दूसरे के साथ में dot product, I dot J, I का जे के साथ मल्टीप्लाई करें तो वन इंटू वन इंटू यहाँ पर हो जाएगा कास नाइन्टी डिग्री। कास नाइन्टी क्यों होगा, क्योंकि देखो आई जे के साथ में परपेंडिकुलर है, ये नाइन्टी डिग्री है, तो नाइन्टी डिग्री का वैल्यू होगा कास नाइन्टी जीरो होता है तो ये जीरो हो जाएगा, मतलब खुद का दूसरे के साथ में उसी तरह से जे का के के साथ में जीरो हो जाएगा और के के साथ आई का डॉट प्रोडक्ट भी जीरो हो जाएगा। तो ये तीनों चीज़ आपको याद रखना है कि खुद का खुद के साथ में डॉट प्रोडक्ट वन होता है और खुद का किसी दूसरे के साथ में डॉट प्रोडक्ट जीरो होता है। अब इस कॉन्सेप्ट को लेके हम इसके वेक्टर्स के प्रोडक्ट के एग्जाम्पल देखते हैं। क्लियर? तो ये क्लियर हो गया होगा आपको। इसके बाद हम देखते हैं इसका एक एग्जाम्पल। चलिए तो इसका एक एग्जाम्पल देखें।
एग्जाम्पल सपोज हमने यहाँ पर एक एग्जाम्पल लिया, एग्जाम्पल लिया suppose vector A equal to two i cap plus j cap minus k cap, ये हमने लिया। और एक वेक्टर लिया B equal to i cap plus three j cap plus two k cap, ये हमने दो वेक्टर लिया। अब इसका हम करना चाहते हैं डॉट प्रोडक्ट, तो A dot B equal to हम कैसे इसको लिखेंगे, देखो पहले ए को लिख लेंगे तो two i cap plus j cap minus k cap ये होगा, और डॉट प्रोडक्ट अपन करेंगे तो dot i cap plus three j cap plus two k cap ये होगा। <clears throat> अब मल्टीप्लाई कैसे होता है देखो, ये आई का ये तीनों के साथ मल्टीप्लाई होगा एक्चुअल में, लेकिन होगा क्या, आई के साथ तो मल्टीप्लाई होगा, जे और के के साथ उसका मल्टीप्लाई जीरो हो जाएगा, क्योंकि अभी हमने कॉन्सेप्ट में पढ़ा है कि किसी भी यूनिट वेक्टर का किसी दूसरे एक्सिस के साथ में यूनिट वेक्टर के साथ में डॉट प्रोडक्ट जीरो होता है। तो आई का इन दोनों के साथ प्रोडक्ट जीरो होगा तो उसको शो करने का जरूरत नहीं है। इस तरह से हम क्या कह सकते हैं कि आई का आई का मल्टीप्लाई कर दो, जे का जे के साथ मल्टीप्लाई कर दो और के का के के साथ कर दो। ऐसा हम डायरेक्ट कॉन्सेप्ट बना लेते हैं कि अपने अपने पेयर के साथ ही मल्टीप्लाई होंगे, ऐसा हम कर लेते हैं। तो यहाँ पर हम करें तो क्या होगा, देखो आई का जब आई के साथ मल्टीप्लाई होगा तो I dot I one होता है, यहाँ पर कोफिशिएंट टू है तो टू हो जाएगा, फिर जे का कोफिशिएंट वन है, इसका थ्री है तो ये प्लस थ्री हो जाएगा, यहाँ इसको कोफिशिएंट माइनस वन है, वहाँ पर प्लस टू है तो ये माइनस टू हो जाएगा और टू टू कैंसिल आउट होके थ्री हो जाएगा। और ये देखो क्या है, ये स्केलर क्वांटिटी है। मैं आपको बताया था कि इसका जो रिजल्ट आएगा वह स्केलर आएगा। इस प्रकार से डॉट प्रोडक्ट होता है। तो डॉट प्रोडक्ट यहाँ पर हमारा कंप्लीट होता है। इस तरह से आप डॉट प्रोडक्ट कर सकते हो, बहुत आसान है। Now next is vector product. इसका जो दूसरा प्रोडक्ट है जिसको हम क्या कहते हैं, वेक्टर प्रोडक्ट। वेक्टर प्रोडक्ट, और वेक्टर प्रोडक्ट में हम क्या करते हैं, देखो यहां पर इसको वेक्टर प्रोडक्ट को हम क्रॉस प्रोडक्ट के नाम से भी जानते हैं, इसको हम क्रॉस, क्रॉस प्रोडक्ट भी कहते हैं। और इसका जो फार्मूला होता है वो ये होता है, ए और बीच में क्रॉस का सिंबल यूज करते हैं, इसीलिए इसका नाम क्रॉस प्रोडक्ट है। A cross B equal to mod of vector A mod of vector B और इनटू यहाँ पर होता है क्या, साइन थीटा। तो mod of vector A into mod of vector B into sine theta होगा। That equal इसको हम लिख सकते हैं ए बी साइन थीटा। यहाँ पर एक चीज ध्यान रखना कि एन कैप मल्टीप्लाई करने के लिए हम ऑप्शनल है ये शो करते हैं, वो सिर्फ इसलिए क्योंकि इसको हमको क्या बनाना है, वेक्टर बनाना है।
इसको हमको वेक्टर बनाना है, इसलिए एन कैप मल्टीप्लाई करते हैं, क्योंकि किसी भी स्केलर क्वांटिटी के साथ जब उसके यूनिट वेक्टर को मल्टीप्लाई करते हैं तो वो क्या बन जाता है, वेक्टर बन जाता है। लेकिन वो शो करना जरूरी नहीं होता, इसलिए जरूरी नहीं होता क्योंकि वो वन है और वन हम कहीं भी मल्टीप्लाई कर सकते हैं और हटा भी सकते हैं। तो ये इसका फार्मूला है, फाइनल आंसर इसका वेक्टर फॉर्म में आता है। इसका भी हम एक एग्जाम्पल ले लें तभी हमको समझ में आएगा। तो हमने सपोज इसका एक एग्जाम्पल ले लिया, ये suppose vector A equal to हमने ले लिया two I cap plus three J cap plus K cap, और वेक्टर बी इक्वल टू हमने ले लिया suppose I cap plus two J cap और प्लस के कैप, ये हमने टू वेक्टर ले लिया। <clears throat> अब ये दोनों वेक्टर का हमको क्रॉस प्रोडक्ट करना है। तो क्रॉस प्रोडक्ट करने के लिए जो मेथड यूज किया जाता है यहाँ पर, इसको हम टू पैरेलल लाइन में लिखते हैं, और ये टू पैरेलल लाइन में लिखने का जो प्रोसेस है मैथमेटिक्स में, इसको मैथ्स में बोला जाता है डिटर्मिनेंट्स। डिटर्मिनेंट्स जो मैथ्स के स्टूडेंट हैं वो मैथ्स में इसको पढ़ेंगे ट्वेल्थ क्लास में, लेकिन जो स्टूडेंट्स बायो वाले हैं उनको कहीं नहीं पढ़ना है, ये जो मैं पढ़ा रहा हूँ वहीं पर पढ़ना है बस, इसलिए ध्यान से समझना है इसको, ठीक है। तो डिटर्मिनेंट्स एक मेथड है जिसकी सहायता से हम क्या करते हैं, क्रॉस प्रोडक्ट करते हैं। तो क्रॉस प्रोडक्ट में किस तरह से किया जाता है ये थोड़ा सा ध्यान से समझना। सबसे पहले हम इसके, इसको रो कहते हैं, इसमें हम लिखेंगे I cap J cap K cap, इस तरह से जो लिखा जाता है इसको बोला जाता है रो। रो और कॉलम में अरेंज करना ही डिटर्मिनेंट्स कहलाता है। हॉरिजॉन्टल लिखते हैं उसको रो कहते हैं और वर्टिकल को हम कॉलम कहते हैं। रो और कॉलम में अरेंज करना ही क्या कहलाता है, डिटर्मिनेंट्स कहलाता है। तो पहले आई जे के, इसके बाद इसके कोफिशिएंट को लिखेंगे टू थ्री और यहाँ पर कुछ नहीं मतलब वन है, तो टू थ्री वन ये लिख लिया। इसके बाद इसका कोफिशिएंट ये है वन, तो वन, इसका कोफिशिएंट टू और इसका कोफिशिएंट वन, ये लिख लेते हैं। तो सबसे पहले इस तरह से लिखा जाता है। अब इसको सॉल्व कैसे करते हैं ध्यान से समझना। सबसे पहले हम इसको सॉल्व करेंगे इसके पहले एलिमेंट के लिए, और पहला एलिमेंट है यहाँ पर आई कैप। तो जब इसको आई कैप के लिए सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर लिख लेंगे आई कैप अंडर ब्रैकेट। अब करेंगे क्या, देखो यहाँ पर इसका जो रो है ये रो और इसका कॉलम, ये रो और कॉलम के एलिमेंट को हम क्या करेंगे यहाँ से हटा देंगे, तो फोर एलिमेंट्स बचेंगे और ये फोर एलिमेंट का क्रॉस मल्टीप्लिकेशन होगा, इसका इसके साथ और माइनस इसका इसके साथ। तो चलो करते हैं क्रॉस मल्टीप्लिकेशन। तो थ्री इंटू वन, मैं एक बार पूरा लिख देता हूँ, थ्री इंटू वन और माइनस होगा वन इंटू टू। यह मेथड है, ये कैसे आया नहीं सोचना, यह मेथड है। इसके बाद आई कैप के बाद माइनस जे कैप लिखते हैं, इसको हम माइनस लिखते हैं, और जब दूसरे का हम मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या करेंगे देखो, दूसरे के मल्टीप्लाई करते समय अब हम किसके लिए मल्टीप्लाई कर रहे हैं, जे के लिए। मैं यहाँ पर आपको इंडिकेट कर करके बता रहा हूँ। अब हम जे के लिए मल्टीप्लाई करेंगे तो उस कंडीशन में हम इसके रो और इसके कॉलम को छोड़ देंगे। तो चार एलिमेंट यहाँ पर बचे, देखो जिसको मैंने नहीं घेरा है वो चार बचे हैं। तो इनका मल्टीप्लाई कैसे होगा, अब टू का वन के साथ मल्टीप्लाई होगा तो टू इंटू वन, फिर वन का वन के साथ मल्टीप्लाई होगा वन इंटू वन, ये होगा। और इसके बाद अब हमको करना है किसके लिए, के के लिए, तो प्लस होगा फिर के, माने प्लस माइनस प्लस होता है, पहले प्लस फिर माइनस फिर प्लस। अब जब के के लिए इसको हम सिंप्लीफाई करेंगे तो किस तरह से करेंगे, देखो अब हम इसको के के लिए ये, ये के है तो के के रो इसको छोड़ेंगे अपन रो और कॉलम को, तो ये फोर एलिमेंट बचा, इनका मल्टीप्लाई होगा तो ये इसका इसके साथ मल्टीप्लाई होगा तो कितना हो जाएगा टू इंटू टू माइनस इसका इसके साथ मल्टीप्लाई होगा तो थ्री इंटू वन ये होगा। इस तरह से इसको सिंप्लीफाई किया जाता है। मैं यहाँ पर आपको केवल शो करने के लिए घेर के बताया, ऐसा जरूरी नहीं है, ठीक है। चलिए अब हम इसको सिंप्लीफाई कर लें तो कितना हो जाएगा, दैट इक्वल टू आई, यहाँ पर थ्री माइनस, मैं अब डायरेक्ट लिख देता हूँ, उतना तो आप कर सकते हैं, that equal to three minus two, मतलब ये हो गया आई कैप। इसके बाद minus two minus one one होगा तो माइनस जे कैप, और यहाँ पर four minus three, four minus three one होगा तो प्लस कितना आ जाएगा के कैप। ये इसका आंसर होगा। और आप यहाँ पर देख रहे हो ये जो फाइनल आंसर है वो किसके फॉर्म में है, वेक्टर के फॉर्म में है, ठीक है। तो वेक्टर फॉर्म में होने के कारण ये वेक्टर प्रोडक्ट कहलाता है। तो ये है हमारा डॉट प्रोडक्ट और क्रॉस प्रोडक्ट। तो यहाँ पर आपको वेक्टर का मैं कॉन्सेप्ट पूरा कंप्लीट किया, जिसमें आपने देखा कि हम क्या पढ़े। सबसे पहले हम वेक्टर का रिप्रेजेंटेशन पढ़े, वेक्टर रिप्रेजेंटेशन में उसके पूरे किस तरह से रिप्रेजेंट करते हैं, फिर वेक्टर को ऐड कैसे करते हैं, फिर वेक्टर को मल्टीप्लाई कैसे करते हैं। ये पूरा वेक्टर का बेसिक कॉन्सेप्ट है और इसका आपको बहुत अच्छे से तैयारी करना है क्योंकि वेक्टर बहुत जरूरी होता है। Physics में कहीं पर भी यूज होगा इसका, तो वहां पर आपको डायरेक्ट फार्मूला के बेस पर यूज करना है। Okay, now next topic is calculus. अब हम स्टार्ट करते हैं calculus. देखो calculus आपके लिए न्यू मैथमेटिक्स है क्योंकि आप टेंथ क्लास तक calculus पढ़े नहीं होते, और calculus Physics में मैक्सिमम यूज होता है। ये हमारा फोर्थ नंबर का मैथमेटिकल टूल्स है जिसमें हम calculus को कंप्लीट करेंगे, और calculus हमको बहुत डेप्थ में पढ़ना है क्योंकि इसके बिना Physics में कुछ काम ही नहीं चलता। सबसे पहले हम calculus का बेसिक इंट्रोडक्शन आपको बता दें। एक्चुअली calculus को न्यूटन ने दिया, calculus न्यूटन ने calculus दिया। Calculus mathematics में बहुत डिटेल में पढ़ा जाता है, मैथ्स का बहुत बड़ा पार्ट होता है, लेकिन Physics में calculus के बिना काम ही नहीं चलता।
तो calculus है क्या? एक्चुअल में न्यूटन ने कैलकुलेशन को इजी करने के लिए, जो मैथमेटिकल कैलकुलेशन होता है, एक्चुअल में ALGEBRA को इजी करने के लिए, ALGEBRA को सिंप्लीफाई करने के लिए calculus दिया न्यूटन ने। तो calculus के टू पार्ट्स होते हैं। सबसे पहले हम इसके ब्रांच आपको एक्सप्लेन कर दें कि calculus में हम पढ़ते क्या क्या हैं। देखिए प्रॉपर मैं आपको बता दूं calculus के ब्रांचेस और दोनों का सेंस, क्योंकि यहाँ पर इतना जीरो से इसको हमको पढ़ना है कि आपको सिंबल वगैरह सब समझ में आना चाहिए कि हम calculus को किस तरह से रिप्रेजेंट करते हैं, कितने टाइप्स होते हैं, सब हमको जानना जरूरी है। Calculus के टू टाइप्स होते हैं, first is differentiation and second is integration. First is differentiation, first is differentiation and second is integration. Differentiation and integration. तो भाई डिफरेंशिएशन क्या होता है? देखो डिफरेंशिएशन का हम ALGEBRA से यदि कंपैरिजन करें तो डिफरेंशिएशन का रिलेशन सब्ट्रैक्शन से है। सब्ट्रैक्ट करना, जैसे हम ALGEBRA में सब्ट्रैक्ट करते हैं उसी तरह से हम डिफरेंशिएट करते हैं। डिफरेंशिएट करने का मतलब होता है किसी भी चीज को डिक्रीज करना, पार्ट पार्ट में डिवाइड करना, यह डिफरेंशिएशन होता है। और इंटीग्रेशन का मतलब है सम से, ओके, इंटीग्रेशन को सम से, मतलब ALGEBRA से हम इसका कंपेयर करें तो डिफरेंशिएशन का मतलब होता है सब्ट्रैक्शन से, मतलब सब्ट्रैक्ट करना। और इसका यदि हम calculus का ALGEBRA से कंपेयर करें तो इंटीग्रेशन का मतलब होता है सम करना। ये देखो कई बार मैंने देखा है कि स्टूडेंट्स डिफरेंशिएशन इंटीग्रेशन करना तो सीख लेते हैं, लेकिन उनको रियल सेंस नहीं पता रहता कि भाई कहाँ हमको डिफरेंशिएशन करना है, कहाँ हमको इंटीग्रेशन करना है, जिसके कारण उनको परेशानी होती है। हम डिफरेंशिएट क्यों कर रहे हैं, हम इंटीग्रेट क्यों कर रहे हैं, ये पता नहीं होता। अब डिफरेंशिएशन, जैसे हम सब्ट्रैक्शन को रिप्रेजेंट करने के लिए इस तरह से माइनस साइन यूज करते हैं, इंटीग्रेशन को हम रिप्रेजेंट करने के, सम को रिप्रेजेंट करने के लिए प्लस साइन यूज करते हैं, उसी तरह से डिफरेंशिएशन और इंटीग्रेशन को रिप्रेजेंट करने के लिए एक सिंबल यूज किया जाता है। वो सिंबल हम इस तरह से लिखते हैं। देखो ये डिफरेंशिएशन को हम रिप्रेजेंट करते हैं डी बाई डी एक्स से इस तरह से, और इंटीग्रेशन को हम रिप्रेजेंट करते हैं इस तरह से एस की तरह, इंटीग्रेशन ऑफ डी एक्स, इस तरह से हम रिप्रेजेंट करते हैं। देखो यहाँ पर d by d x, d का मतलब होता है differentiate, d by d x का डी जो लेटर लिया गया है डिफरेंशिएशन से लिया गया है, और इंटीग्रेशन में ये जो एस जैसा हमने सिंबल लिया है, एक्चुअल में एस फॉर सम होता है, ये सम का ये सिंबल है, मान के चलो आप, ये एस है। ये एक लॉजिक है कि इस तरह से उसको रिप्रेजेंट किया सम का साइन से, और यहाँ पर d by d x means differentiation का साइन से अपन यूज करते हैं।
अब देखो जैसे किसी वैल्यू को हम क्या करते हैं, सब्सट्रैक्ट करते हैं। सपोज मैंने लिखा कि टेन माइनस थ्री, तो आप बोलोगे sir seven. That means differentiate होने के लिए टू नंबर्स चाहिए, एक वो नंबर सब्सट्रैक्ट होने के लिए, सब्सट्रैक्ट होने के लिए टू नंबर्स चाहिए, एक वो नंबर जिसमें सब्सट्रैक्ट होना है और एक वो नंबर जिसको उसमें से सब्सट्रैक्ट होना है। एग्जैक्टली उसी तरह से जब डिफरेंशिएशन होता है तो हमारे पास टू वेरिएबल्स होते हैं। एक वेरिएबल्स वो होता है जो डिफरेंशिएट होगा, एक वेरिएबल वो होगा जो डिफरेंशिएट होगा, और दूसरा वेरिएबल वो होगा जिसके साथ वो, जिसके रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएट होगा। तो यहाँ पर देखो ये जो d बाई डी एक्स लिखा है ये सिंबल है। अब यहाँ पर मैं लिख दूं इसको d y by d x, d y by d x, d y by d x का मतलब क्या हुआ, इसको हम किस तरह से पढ़ेंगे, differentiation, differentiation of y with respect, W R मतलब विथ रेस्पेक्ट टू एक्स। इसका मतलब क्या हुआ, y का डिफरेंशिएशन हो रहा है किसके साथ हो रहा है, x का। जैसे टेन सब्सट्रैक्ट हो रहा है किसके साथ, थ्री के साथ, उसी तरह से y डिफरेंशिएट हो रहा है किसके साथ, x के साथ। देखो सेंस समझना बहुत जरूरी है, मैं बार बार आपको बता रहा हूं कि फिजिक्स या मैथमेटिक्स ऐसा सब्जेक्ट है, यहाँ कॉन्सेप्ट को बहुत डेप्थ तक समझना बहुत इंपॉर्टेंट बात है। मेरा बहुत लॉन्ग एक्सपीरियंस है, मैंने बच्चों को देखा है कि रट्टा मार लेते हैं, चीज़ों को बना लेते हैं, लेकिन उनकी समझ सही नहीं रहती, उनको कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं रहते, और यही वजह है कि हमको आगे चल के फिर प्रॉब्लम होता है। इसलिए बहुत छोटी छोटी चीज़ों को आपको डिस्कस करना चाहिए, खासकर स्टार्टिंग में, फिर धीरे धीरे अपने आप समझ में आने लगता है। तो यहाँ पर ध्यान रखना, अपने को डिफ्रेंसिएशन के लिए टू वेरिएबल्स चाहिए, एक वो वेरिएबल जो डिफ्रेंशिएट होगा और एक वो वेरिएबल जिसके रेस्पेक्ट में डिफ्रेंसिएशन होगा। अब यहाँ पर देखो y डिफ्रेंशिएट हो रहा है और किसके रेस्पेक्ट में, x के। लेकिन अब यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट बात यह है कि भाई जब y डिफ्रेंशिएट हो रहा है x के रेस्पेक्ट में, तो यहाँ पर y को फंक्शन ऑफ x होना पड़ेगा। Here y is a function of x, तो ये फंक्शन ऑफ x भाई अब क्या चीज है, y is a function of x का मतलब क्या हुआ, y is a function of x का मतलब है y is a function of x, y variable जो है वह x का एक फंक्शन है। दैट मीन्स यहाँ पर जब y का वैल्यू पुट अप किया जाएगा वो x के फॉर्म में होगा, like x square, sine x, cos x, e to the power x, मतलब y का जो वैल्यू पुट अप किया जाएगा वो किसके फॉर्म में होगा, x के फॉर्म में होगा। ओके, तो ये होता है डिफरेंशिएशन। और इंटीग्रेशन का जो फार्मूला होता है, इंटीग्रेशन को हम जनरली i से रिप्रेजेंट करते हैं, और यहाँ पर क्या हो जाएगा y dx, मतलब क्या हुआ, y dx का मतलब होगा y इंटीग्रेट हो रहा है x के रेस्पेक्ट में। जिस तरह से इसमें y डिफ्रेंशिएट हो रहा है x के रेस्पेक्ट में, उसी तरह से यहाँ पर y इंटीग्रेट हो रहा है x के रेस्पेक्ट में। इस तरह से डिफरेंशिएशन इंटीग्रेशन होता है। इसका जो फर्स्ट फार्मूला है, देखो मैं फार्मूला पर डिस्कस करूंगा। calculus में एक बात आप ध्यान रखना, calculus में सबसे इंपॉर्टेंट बात है फार्मूले। यदि आप फार्मूला लर्न कर लिए हैं और प्रोसेस आपको पता है तो कहीं पर कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाला है। तो सबसे इंपॉर्टेंट है फार्मूला। TRIGONOMETRY की तरह यहाँ भी फार्मूला का लिस्ट आपको मैं देता हूँ।
वो आपको पूरा लर्न करना है। एक एग्जाम्पल आपको बताता हूँ, यहाँ पर देखो, मैं ये एग्जाम्पल आपको यहाँ से यहाँ पर अलग स्लाइड में अच्छे से बता रहा हूँ आपको। देखो पहला एग्जाम्पल, जैसे इसका जो फार्मूला होता है d by d x of x to the power n differentiation का, वो होता है n into x to the power n minus one. ये डिफ्रेंशिएशन का फार्मूला है। फॉर एग्जाम्पल सपोज कहीं पर हमको d by d x of x to the power seven करना है, तो इस फार्मूला से हम कंपेयर करें तो इस फार्मूला से कंपेयर करेंगे तो हमको पता चलेगा जैसे x का पावर यहाँ पर n है, x का पावर यहाँ पर सेवन है, तो जहां जहां पर इस फार्मूला में n आता है वहां हम सेवन पुटअप कर देंगे। तो किस तरह से डिफ्रेंशिएट हो जाएगा ये n मतलब seven into x to the power seven minus one that equal to seven into x to the power six. तो यहाँ से ये पता चलता है seven into x to the power six से ये पता चलता है कि ये जो वैल्यू है वह डिक्रीज हो रहा है। देखो ये सिक्स हो रहा है, before difference before differentiation power seven था और आफ्टर डिफरेंशिएशन पावर क्या हो गया, सिक्स हो गया। इसका मतलब यह हो गया कि पावर डिक्रीज हो रहा है, इसीलिए मैंने बोला कि डिफरेंशिएशन में पावर डिक्रीज होते जाता है। जब और डिफरेंशिएट करते जाएंगे तो हर बार डिफरेंशिएशन होने पर उसका एक एक पावर डिक्रीज होते जाएगा। ओके, अब यहाँ पर देखते हैं हम एक इंटीग्रेशन का एग्जाम्पल। इंटीग्रेशन का जो पहला फार्मूला है integration of I equal to integration of x to the power n d x, इसका फार्मूला होता है x to the power n plus one upon n plus one. This is the first formula of integration. ये सबसे ज़्यादा ये यूज होगा। पहले जो फार्मूला है डिफरेंशिएशन इंटीग्रेशन का, उसका सबसे ज़्यादा Physics में यूज होता है। देखिए मैं आपको मैथ्स पढ़ा रहा हूँ यूज इन Physics, कि Physics में कैसा यूज होता है, मतलब हम वही वही फार्मूला टच करेंगे जो Physics में यूज होता है, उससे ज़्यादा एडिशनल फार्मूला पर टाइम वेस्ट नहीं करना है। अब इसका एग्जाम्पल देखो, इस पर हम एक एग्जाम्पल देखें तो ये एग्जाम्पल सपोज मैंने कहीं पर लिखा है x to the power seven, चलो सेवन का ही हम इंटीग्रेशन कर देते हैं ये, तो यहाँ पर n का वैल्यू सेवन है तो ये हो जाएगा x to the power seven plus one upon seven plus one that equal to ये हो जाएगा x to the power eight upon eight. X to the power eight upon eight ये क्या होगा, इंटीग्रेशन का फार्मूला होता है। क्लियर। यहाँ पर देखो x का पावर इंक्रीज हो गया, यहाँ पर x का पावर सेवन से सिक्स हो गया, डिक्रीज हो गया, यहाँ पर x का पावर सेवन से एट हो गया, इंक्रीज हो गया। इस तरह से x का पावर इंक्रीज हो गया और इंटीग्रेशन में <coughs> सम होता है। ठीक है, <coughs> तो ये इसके फार्मूले हैं। अब हमको क्या करना है, इसके पूरे फार्मूला का लिस्ट अपने को देखना है कि कितना फार्मूला इसमें है जो हमारे Physics के लिए जरूरी होता है। तो पूरा फार्मूला अपने को <coughs> इसको करना है। ठीक है, चलिए तो हम यहाँ पर देखें, ये फार्मूला का कलेक्शन आपको बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले आपको फार्मूला लर्न करना है। देखिए इंटीग्रेशन और डिफरेंशिएशन का यहाँ पर मैंने आपको कंपेरेटिव फार्मूला दिया हुआ है। सबसे इंपॉर्टेंट है फार्मूला को लर्न करना। calculus का बिहेवियर TRIGONOMETRY की तरह है, जब तक आपको फार्मूला याद नहीं है आप कुछ नहीं कर पाओगे। तो यहाँ पर मैंने बहुत सिस्टमेटिक calculus का फार्मूला आपको दिया हुआ है जो Physics में यूज होता है। देखो calculus में फार्मूले तो बहुत हैं, calculus में फार्मूला का तो कोई काउंटिंग नहीं, बहुत फार्मूले हैं, मैथ्स के स्टूडेंट बहुत फार्मूला लर्न करता है। हम सिर्फ सेलेक्टेड वही फार्मूला आपको बता रहे हैं जो Physics में यूज होता है, Physics में एप्लीकेबल है, बाकी जगह उसका जरूरत नहीं है। तो आप यहाँ पर देखो, इधर हमने डिफरेंशिएशन का फार्मूला और इधर इंटीग्रेशन का फार्मूला दिया हुआ है और बिल्कुल उस ऑर्डर पर दिया हुआ है जैसा हमारा यूज होता है। सबसे पहला जो फार्मूला हमारा d by d x of x to the power n equal to n into s to the power n minus one, physics में सबसे ज्यादा यही फार्मूला यूज होगा, फर्स्ट फार्मूला। और इंटीग्रेशन में x to the power n equal to s to the power n plus one upon n plus one. यहाँ पर जो मैंने c लिखा है, ये c का मतलब है इंटीग्रेशन कांस्टेंट। मैं आगे आपको इसको डिटेल में एक्सप्लेन करूंगा। अभी तो यहाँ पर आप सिर्फ ये जान लो कि इंटीग्रेशन के लास्ट में हम उसमें c ऐड करते हैं जो इंटीग्रेशन कांस्टेंट कहलाता है। ये मैं आपको आगे एक्सप्लेन करूंगा किस लिए इसको यूज करते हैं। तो ये formula d by d x of x equal to one, जैसे d by d x of x equal to one कैसे हुआ देखो, इसको आपको सीधा याद रखना है। कई बार स्टूडेंट मिसकॉन्सेप्शन में चले जाते हैं कि d x d x cancel out हो गया, ऐसा नहीं होता है। ये कैसे सॉल्व हुआ है, यहाँ पर x का पावर वन है तो ये ऊपर वाला फार्मूला हम लगाएंगे तो ये हो जाएगा one, one into s to the power one minus one that equal to one into s to the power zero that equal to one. इस तरह से इसका वैल्यू वन आता है। E to the power x का differentiation e to the power x होता है, इसका इंटीग्रेशन भी e to the power x होता है। देखो log x का, यहाँ पर log x थोड़ा सा प्रिंटिंग में यहाँ पर थोड़ा सा मिस्टेक हुआ है, आपको बेस e नीचे रहेगा, ठीक है, ये मैं थोड़ा सा सुधार देता हूँ इसको। बेस e को हम नीचे लिखते हैं, ये आप ध्यान रखना। ये पढ़ा जाता है log x to the base e, वो टाइपिंग का मिस्टेक ये होता है। तो log x का जो डिफरेंशिएशन है वन अपॉन एक्स होता है और वन अपॉन एक्स का जो इंटीग्रेशन होता है वो log x होता है। यहाँ पर भी वही है, इसको भी मैं करेक्ट कर दूं ताकि आपको समझने में कोई प्रॉब्लम मत हो। इसको मैं कंप्लीट लिख देता हूं ढंग से, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लेना अभी इसके बाद, तो आके आपके पास इसका कलेक्शन प्रॉपर रहे।
Log x to the base e. अभी मैंने आपको लाग पढ़ाया तो सब बताया है, इसके प्रीवियस वीडियोस में मैंने आपको लाग पढ़ाया तो सब बताया, ये पढ़ाया जाएगा log x to the base e. तो ये हमारा फार्मूला का कलेक्शन है। आगे भी जो फार्मूला का और कलेक्शन है हमारा, ये फार्मूला आप लर्न करो। देखो फार्मूले आपको लर्न करना है, आपको हमारे एप्लीकेशन पर भी पूरा लिस्ट मिलेगा इसका। D by d x of cos x minus sine x, d by d x of sine x cos x, d by d x of tan x sec square x, ये सेक स्क्वायर एक्स है, टाइपिंग में कई जगह मिस्टेक हो जाता है, ये सेक स्क्वायर एक्स है, ठीक है, सेक स्क्वायर एक्स। ये d by d x of cot x minus cosec square x, d by sec x sec x into tan x, d by d x of cosec x minus cosec x cot x. इसी तरह से साइन एक्स का minus cos x, cos x का sine x sec square x, d x का tan x, cosec square x का minus cot x, sec x tan x का सेक एक्स और कोसेक एक्स कॉट एक्स का माइनस कोसेक एक्स। इतना फार्मूला आपको लर्न करना है। इसका स्क्रीनशॉट ले लो एक बार, मैं यहाँ से हट जाता हूँ, ये स्क्रीनशॉट आप ले लो इसका। ओके, चलिए अब हम इसकी प्रैक्टिस करें। कुछ फार्मूले और हैं, ये फार्मूला आपको आ गया, 15 फार्मूला आप लर्न करोगे, 15 फार्मूला आपके लिए सफिशियंट है। 15 फार्मूला आप लर्न करो, ये आपके लिए पर्याप्त है, ठीक है। देखिए कौन कौन सा 15 फार्मूला है अपने पास। 11 नंबर फार्मूला आप देखो, लाग साइन एक्स का कॉट एक्स होता है, लाग कॉस एक्स का माइनस टेन एक्स होता है। ये जो 11 से 15 तक है इसमें इनके ज़्यादा यूज नहीं होते हैं, लेकिन ये 15 नंबर फार्मूला बहुत इंपॉर्टेंट है। D by d x of c मतलब एनी कांस्टेंट, फॉर एग्जाम्पल मान लो कहीं पर ऐसा लिखा हुआ है d by d x of 5 लिखा है, जो कि इंडिपेंडेंट कांस्टेंट है, तो इंडिपेंडेंट कांस्टेंट का जो डिफरेंशिएशन होता है ये 5 इक्वल टू क्या होता है, 0। तो किसी भी इंडिपेंडेंट कांस्टेंट का जो डिफरेंशिएशन होता है वो ऑलवेज 0 होता है। कभी भी कोई ऐसा कांस्टेंट जो इंडिपेंडेंट हो, इंडिपेंडेंट मतलब जिसमें वेरिएबल ना हो, उसका डिफरेंशिएशन क्या होगा, 0 होगा। और किसी कांस्टेंट का जो इंटीग्रेशन होता है वो कांस्टेंट इंटू एक्स हो जाता है, कांस्टेंट इंटू एक्स। जैसे कहीं पर लिखा हुआ है integration of five d x, ऐसा लिखा हुआ है, तो इसका वैल्यू हो जाएगा फाइव इंटू एक्स, इस तरह से हो जाएगा। ये फार्मूले आप अच्छे से लर्न कर लो। calculus का फार्मूला यदि आपको याद है तो समझिए आपका 50% वर्क कंप्लीट हो गया। तो calculus का आपको फार्मूला याद रखना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हम देखें अब इसके क्वेश्चन की प्रैक्टिस। अब हम देखते हैं इसके क्वेश्चन की प्रैक्टिस। तो क्वेश्चन की प्रैक्टिस में हम देखें सबसे पहले डिफरेंशिएशन का।
सबसे पहले हम डिफरेंशिएशन का क्वेश्चन का प्रैक्टिस करेंगे, क्योंकि इसमें क्वेश्चन का प्रैक्टिस बहुत जरूरी है। फार्मूला बस लर्न करने से कुछ नहीं होगा, जब तक आप, अ, क्वेश्चन की प्रैक्टिस नहीं करेंगे तब तक आपको कोई काम करनी है फार्मूला का केवल लर्न करने से। तो डिफरेंशिएशन पहले देखें, तो मैं तो अभी आपको डी बाई डी एक्स का बता दिया। अब यहाँ पर कुछ फार्मूला मेरे को और आपको समझाना है, जिसमें सबसे पहला फार्मूला देखना है सम एंड डिफरेंस के लिए। Sum and difference, sum and difference का फार्मूला क्या होता है, जैसे कहीं पर लिखा हो d by d x of u plus minus v, मतलब यहाँ पर टू वैल्यूज हैं यू और वी, और यू और वी का वैल्यू आपस में क्या है, या तो सम के फॉर्म में या डिफरेंस के फॉर्म में हो। तो इसको हम डिफ्रेंशिएट किस तरह से करते हैं, देखो इसको डिफ्रेंशिएट करने का फार्मूला है, दोनों अलग अलग डिफ्रेंशिएट हो जाएंगे, मतलब d by d x of u plus minus ये हो जाएगा d by d x of v. तो d by d x of u, d by d x of v, ये दोनों क्या होंगे, अलग अलग डिफ्रेंशिएट हो जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल इसका एक एग्जाम्पल देख लें हम। For example suppose d by d x of x square plus sine x, ऐसा हमको कहीं डिफ्रेंशिएट करना होगा तो इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे तो दोनों का सेपरेट सेपरेट डिफ्रेंशिएशन होगा। That means d by d x of x square plus d by d x of sine x, ये होगा। That equal, अब इसको जब डिफ्रेंशिएट किया जाएगा तो एक्स स्क्वायर का डिफ्रेंशिएशन हो जाएगा two x to the power two minus one, n into x to the power n minus one से। अभी स्टार्टिंग में मैं थोड़ा डिटेल में समझा रहा हूँ आपको। और प्लस साइन एक्स का डिफ्रेंशिएशन क्या होता है, कॉस एक्स, that equal ये हो जाएगा two x plus cos x, ये इसका आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पर देखो कि जब किसी भी टू वैल्यूज का, टू फंक्शन का प्लस या माइनस के फॉर्म में डिफ्रेंशिएशन, दोनों का सेपरेट सेपरेट डिफ्रेंशिएशन इस तरह से हो जाता है। ये है सम एंड डिफरेंस का फार्मूला, ठीक है। डिफरेंस का भी ऐसा होगा, जैसे सम का वैसे डिफरेंस का होगा। अब हम देखते हैं प्रोडक्ट का, सेकंड मेथड प्रोडक्ट के लिए, प्रोडक्ट और मल्टीप्लिकेशन। प्रोडक्ट और मल्टीप्लिकेशन, इसका फार्मूला होता है d by d x of u into v. यहाँ पर यू और we two functions हैं, ये दोनों फंक्शन का जो डिफ्रेंशिएशन होगा you into we का, वो क्या होगा, प्रोडक्ट के फॉर्म में होगा। तो प्रोडक्ट के फॉर्म में क्या होगा, इसका formula u into d v by d x, मतलब फर्स्ट फंक्शन, इसको यदि हम फर्स्ट फंक्शन सपोज कर लें, इसको सेकंड फंक्शन, तो first function into differentiation of second function और plus second function into differentiation of first function, इस फॉर्म में इसका डिफ्रेंशिएशन होता है। एग्जाम्पल देखें हम इसका इस तरह से। फॉर एग्जाम्पल यदि हम इसका एग्जाम्पल देखें तो क्या हो जाएगा, सपोज हमने एक वैल्यू ले लिया d by d x of, यहाँ पर ले लिया मैंने suppose sine x और इंटू इंटू ले लिया मैंने log x, sine x into log x. ये मान लो अपने पास दो वैल्यू है sine x into log x. अब यहाँ पर देखो ये u है जो पहले लिखा गया है, यह क्या है, u है, और बाद में लिखा गया है वो v है। तो u और v के इस तरह से हम फार्मूला से इसको डिफ्रेंशिएट करें तो u मतलब sin x, क्या हो जाएगा ये sin x into d by d x of v, तो v का वैल्यू कितना है log x, तो ये हो जाएगा log x और प्लस v, v मतलब हो जाएगा ये log x और into d by d x of sine x, इस तरह से। That equal आगे सॉल्व करें तो ये हो जाएगा sine x into log x का डिफ्रेंशिएशन वन अपॉन एक्स होता है, log x का डिफ्रेंशिएशन वन अपॉन एक्स, तो log x को हमने वन अपॉन एक्स लिख दिया, वन अपॉन एक्स लिख दिया और प्लस ये हो जाएगा log x into sine x का डिफ्रेंशिएशन, तो साइन एक्स का डिफ्रेंशिएशन क्या होगा cos x, इस तरह से। तो ये इसका आंसर, और आगे सिंप्लीफाई हो नहीं सकता है तो आगे सिंप्लीफाई नहीं हो सकता, तो इस प्रकार से हम इसको कर लेंगे। ओके, ये इसका आंसर है, ये इसका फाइनल आंसर है। ओके, तो मल्टीप्लिकेशन का फार्मूला याद रखना है और ऐसे इसको डिफ्रेंशिएट करना है, इसमें कुछ नहीं। इसके बाद देखते हैं हम डिवीजन का formula. Third is division. Division में हम किस तरह से इसको यूज करेंगे देखो, तो डिवीजन का फार्मूला है d by d x of u upon v, d by d x upon u, u upon v. ये फार्मूला थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड फॉर्म है, ध्यान देना। V d u by d x मतलब denominator into differentiation of numerator minus u into d v by d x upon square of the denominator. तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, we square हो जाएगा। इसका भी हम एक एग्जाम्पल देख लें। इसका example d by d x of suppose कुछ भी लिखें अपन, सपोज हमने लिख लिया log x upon x, ये इसका हमको करना है। तो देखो log x u है और x v है, तो v means ये हो जाएगा v, v का वैल्यू कितना हो जाएगा x, ये हो जाएगा x और d by d x of u, तो u का वैल्यू क्या है log x है, तो ये होगा log x minus log x minus log x into d by d x of first function, that means x और अपान x का स्क्वायर, ये इसका फार्मूला होगा। आगे देखो ये होगा x into d by d x of log x, log x का डिफ्रेंशिएशन वन अपान एक्स होगा और माइनस minus log x into d by d x of x one और अपान क्या हो जाएगा ये एक्स स्क्वायर, दैट इक्वल यहाँ पर एक्स एक्स कैंसिल आउट होगा और one minus log x one minus log x upon x square, this is the final answer. तो आपको कुछ नहीं करना है, सिर्फ फार्मूला लर्न करना है और फार्मूला लर्न करने के बाद आप बहुत आसानी से डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। मतलब यहाँ पर देखो बेसिकली आपको ऐसा calculus का पूरा कोई आपको calculus पर पीएचडी रिसर्च नहीं करना है, आपको फार्मूले लर्न करना है और ये प्रोसेस आपको ध्यान रखना है कि कैसे डिफ्रेंशिएट होना है। कई बार स्टूडेंट उसको, खासकर बायो के जो स्टूडेंट्स होते हैं नीट के प्रिपरेशन करने वाले, वो बहुत बर्डन मान के उसको चलते हैं। कुछ बर्डन नहीं है वो। यदि आपने ईमानदारी से फार्मूला लर्न कर लिया तो फिजिक्स में कहीं पर भी हम डिफ्रेंशिएट करें या इंटीग्रेट करें, वहाँ हमारा फार्मूला ही यूज़ होता है। जब फार्मूला यूज़ होता है तो बहुत ज़्यादा उसमें प्रॉब्लम नहीं है। आप धीरे धीरे फार्मूला लर्न करते जाइए और प्रोसेस को ध्यान में रखिए, वो अपने आप प्रैक्टिस हो जाता है। अब देखो डिफ्रेंशिएशन का जो लास्ट कॉन्सेप्ट है वो कहलाता है differentiation of function of function. Differentiation, differentiation of function of function. Function of function का मतलब क्या है ये मैं आपको सबसे पहले एक्सप्लेन कर दूं। What is the sense of function of function. Function of function का मतलब होता है फंक्शन के अंदर और फंक्शन। फॉर एग्जांपल यहां पर मैं एक क्वेश्चन लिखता हूं, ये क्वेश्चन है suppose y equal log sin x, ये है function of function. Function of function कैसे हुआ? यहां पर टू फंक्शन है, एक फंक्शन है log और उसके अंदर एक और फंक्शन है जो कि sin x है, तो डबल फंक्शन है यहाँ पर, एक लॉगरिथमिक फंक्शन है, ये लॉगरिथमिक फंक्शन है और फंक्शन के अंदर एक और फंक्शन है sin x। अब इसका जब हम डिफ्रेंशिएशन करते हैं तो इसका डिफ्रेंशिएशन करने के टू मेथड हैं, एक तो सब्स्टिट्यूशन से और सेकंड चेन रूल। तो चेन रूल ज़्यादा ईजी होता है, ज़्यादा आसान है, लेकिन मैं नॉलेज के अकॉर्डिंग आपको दोनों समझा देता हूँ, बाद में फिर हमको जब भी यूज़ करना होगा हम चेन रूल से करेंगे। तो इसका फर्स्ट मेथड हम देखते हैं जिसको हम बोलते हैं chain rule. Method number first, method number पहले सब्स्टिट्यूशन समझा देता हूं मैं। सब्स्टिट्यूशन, सब्स्टिट्यूशन में हम क्या करते हैं, वेरिएबल को सब्स्टिट्यूट करते हैं। किस तरह से देखो, जैसे हमारे पास क्वेश्चन है y equal to log sin x, ये हमारा क्वेश्चन है। अब हम इसको डिफ्रेंशिएट करें, नाउ डिफ्रेंशिएट, जब इसको हम डिफ्रेंशिएट करेंगे तो x के रेस्पेक्ट में हो जाएगा dy by d x equal to ये होगा d by d x of log of sine x. अब यहाँ पर प्रॉब्लम ये है कि यहाँ पर हम लॉग एक्स का फार्मूला जानते हैं, लॉग साइन एक्स का फार्मूला नहीं जानते। तो ऐसे कंडीशन में हम क्या करेंगे, ये साइन एक्स को कुछ न्यू वेरिएबल सपोज कर लेंगे। तो now put, now put sine x equal to t, यहाँ पर हमने साइन एक्स को टी सपोज कर लिया। जब यहाँ पर हम साइन एक्स को टी सपोज कर लेंगे, साइन एक्स को टी सपोज करेंगे तो साइन एक्स के जगह में टी रख देंगे, तो क्या हो जाएगा, therefore d y by d x, therefore d y by d x equal to ये हो जाएगा d by d x of log t, ये हो जाएगा d by d x of log t. मतलब यहाँ पर जो साइन एक्स है उसके जगह में हम टी पुट अप कर देंगे। अब यहाँ पर हमको लॉग टी का फार्मूला पता है, लॉग टी का डिफ्रेंसिएशन वन अपॉन टी होगा। लेकिन अब नया प्रॉब्लम आ गया यहाँ पर। नया प्रॉब्लम क्या आ गया भाई, देखो कि ये टी वेरिएबल है और ये एक्स वेरिएबल है, और मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया कि दोनों वेरिएबल सेम होना चाहिए। जब तक दोनों वेरिएबल सेम नहीं होंगे डिफ्रेंशिएट नहीं होता है। तो डिफ्रेंशिएट होने के लिए इसको भी एक्स होना चाहिए या इसको टी होना चाहिए। तो इसको हम टी बना देते हैं रेस्पेक्ट में। तो उसके लिए क्या करते हैं, वैसे इसके बाद जो मेथड बनाऊंगा ज़्यादा आसान है। देखो यहाँ हमने क्या किया, डी टी डिवाइड कर दिया, हमने डी टी डिवाइड कर दिया तो d by d t of क्या हो जाएगा, लॉग टी। और चूंकि डी टी डिवाइड कर दिया तो एडजस्टमेंट के लिए डी टी मल्टीप्लाई करेंगे, तो डी टी डिवाइड किया तो डी टी मल्टीप्लाई कर दिया और ये जो डी एक्स है उसको यहाँ पर लिख दिया। तो d by d t of log t into क्या हो जाएगा, d t by d x, that equal आगे सॉल्व करें तो लॉग टी का डिफ्रेंसिएशन वन अपॉन टी होगा और इंटू ये होगा d by d x of t का वैल्यू पुटअप कर दो, टी हमने सपोज किया है किसको, साइन एक्स को। तो ये जो हमने साइन एक्स को टी सपोज किया है उसका वैल्यू अगेन यहाँ पर पुटअप कर देते हैं, that equal इसको अब डिफ्रेंशिएट करें तो ये तो साइन एक्स का डिफ्रेंसिएशन क्या होगा, साइन एक्स का डिफ्रेंसिएशन कॉस एक्स होगा, ये कॉस एक्स हो गया और अपान ये टी के वैल्यू को पुटअप कर देते हैं यहाँ पर भी, तो ये हो जाएगा sine x that equal cot x, cot x is the final answer. ऐसा होता है सब्स्टिट्यूशन से ये साइन एक्स को टी सपोज करके इसका डिफ्रेंसिएशन। बट ये मेथड बहुत लेंदी है और हमको इस मेथड से सॉल्व नहीं करना है। अभी एक और मेथड बताता हूँ जिसको हम चेन रूल बोलते हैं। तो नॉलेज में आपको रखना है, लेकिन हम यूज करेंगे चेन रूल को, जो इसके बाद बता रहा हूं मैं, ठीक है। चलिए, तो सेकंड मेथड है हमारा chain rule. Method number two, method number two, this is chain rule. Chain rule में होता क्या है, देखो क्वेश्चन को एक बार लिखूं मैं। क्वेश्चन है हमारा y equal to log sine x। अब इसका डिफ्रेंशिएट करो सीधा, नाउ डिफ्रेंशिएट, तो डिफ्रेंशिएट करेंगे तो यह हो जाएगा dy by d x equal to d by d x of log sine x.
D by d x of log sine x. अब हमको यहाँ पर करना क्या है, थोड़ा ध्यान से समझना है। इसमें मेथड तो इजी है, छोटा है, बट थोड़ा दिमाग ज़्यादा लगाना पड़ता है। अब देखो, इसको आप लॉग साइन एक्स की तरह मत देखो, इसको आप देखो कि सपोज ये साइन एक्स नहीं एक्स है, रहने के लिए वो साइन एक्स है, लेकिन आप इमेजिन करो कि वो एक्स है, और यदि ये एक्स होता तो सीधा डिफ्रेंशिएट हो जाता। कैसे सीधा डिफ्रेंशिएट हो जाता? साइन एक्स का डिफरेंशिएशन, लॉग एक्स का डिफ्रेंशिएशन अपॉन अपॉन एक्स लिख देते। तो इमेजिन करो, आप इमेजिन करो कि वो क्या है, एक्स है, ठीक है। तो that equal, आगे हम इसको क्या लिख सकते हैं, that equal d by d x, sorry अब तो डिफ्रेंशिएशन हम कर रहे हैं सीधा, तो लॉग एक्स का डिफ्रेंशिएशन होगा वन अपॉन एक्स। तो भले ही हमने उसको एक्स इमेजिन किया है, लेकिन लिखो वही जो वो है। तो साइन एक्स क्या है, साइन एक्स ही है, साइन एक्स ही है, और इनटू साइन एक्स का दोबारा डिफ्रेंशिएशन होगा d by d x of sine x. ये चैन रूल का मेथड है। चैन रूल कहता है कि जिसका हमने, जिसको हमने एक्स सपोज करके डिफ्रेंशिएट कर दिया वो अगेन इसीलिए इसका चैन है। चैन का मतलब क्या होता है, चैन में एक कड़ी के बाद दूसरे कड़ी ऐड होते जाता है। वैसे यहाँ पर चैन का एक पार्टी है, एक पार्टी है, आप ऐसा समझ सकते हैं, इसीलिए नाम चैन रूल है। तो क्या बोला एक बार ध्यान से सुनो, जिस साइन एक्स को हमने एक्स सपोज करके डिफ्रेंशिएट कर दिया उसका अगेन डिफ्रेंशिएशन होगा इस तरह से, that equal, अब आगे क्या होगा ये, that equal sine x का डिफ्रेंशिएशन हो जाएगा कॉस एक्स और अपान ये sine x, that equal to cot x. देखो आंसर आ गया काट एक्स, इस तरह से। तो चैन रूल बहुत आसान होता है, बस थोड़ा सा समझ के थोड़ा प्रैक्टिस करना पड़ेगा आपको, इसका क्वेश्चन का प्रैक्टिस करना पड़ेगा। चलो इसका मैं एक और मेथड, एक और क्वेश्चन बता देता हूँ, हो सकता है ये आप में से कुछ लोग को डिफिकल्ट लगा होगा, तो इसका मैं एक और एग्जाम्पल ले लेता हूँ। एग्जाम्पल नंबर टू, सपोज यहाँ पर मैं y equal to एक क्वेश्चन लिया, ये हमने ले लिया, suppose sine x square plus three, suppose हमने ये ले लिया sine x square plus three. तो sine x square plus three ऐसा कई जगह Physics में जरूरत पड़ेगा आपको। Sine x square plus three function of function कैसे हुआ, एक फंक्शन है साइन और दूसरा एल्जेब्रिक फंक्शन है एक्स स्क्वायर प्लस थ्री। अब इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे कैसे होगा, देखो इसको डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो हो जाएगा d y by d x equal d by d x of sine x square plus three, ये होगा। That equal, अब क्या करो, ये है इसको x सपोज करो, इतने को x सपोज करो तो साइन के सामने वाले को x सपोज करोगे तो साइन का डिफ्रेंशिएशन cos x होगा, तो हम उसको cos x लिख देते हैं, ये हो जाएगा cos x square plus three, ये डिफ्रेंशिएशन हो गया। और इसके बाद फिर डिफ्रेंशिएशन होगा किसका, इसका जिसको हमने x सपोज किया है, तो d by d x of हो जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस थ्री।
That equal ये हो जाएगा cos x square plus three और d by d x of x square, x square का टू एक्स होगा, थ्री इंडिपेंडेंट कांस्टेंट है तो जीरो हो जाएगा, ये इसका आंसर हो जाएगा। इसको हम सामने लिख लेते हैं, जनरली लिखने का तरीका यह है कि कास को हम बाद में लिखेंगे, तो two x cos x square plus three ये इसका डिफ्रेंशिएशन हो जाएगा। तो इस तरह से हम चेन रूल से डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। तो चेन रूल बहुत आसान है और चेन रूल से हमको इस तरह से करना है, ठीक है। ये एग्जाम्पल का आप स्क्रीनशॉट ले लो या एक बार ध्यान से समझ लो, यही इसका मेन मेथड है ना। ओके, चेन रूल की प्रैक्टिस अच्छे से करना क्योंकि इसका बहुत ज़्यादा यूज़ होता है और ये काम का भी बहुत है। तो डिफ्रेंशिएशन यहाँ पर कंप्लीट हो जाता है। इतने मेथड को आपको ध्यान रखना है, इतना फार्मूला आपको याद रखना है। इसके बाद हम स्टार्ट करेंगे इंटीग्रेशन, ठीक है। चलिए तो इंटीग्रेशन स्टार्ट करें हम। नाउ इंटीग्रेशन, तो इंटीग्रेशन में मैं आपको पहला फार्मूला बता दिया था कि किस तरह से वो इंटीग्रेशन होता है। तो इंटीग्रेशन के पूरे फार्मूला लर्न करने के बाद हमको यहाँ पर इंटीग्रेशन का कुछ मेथड समझना है। इंटीग्रेशन में प्रोडक्ट का जो फार्मूला होता है वो ज़्यादा काम का नहीं है, लेकिन मैं आपको बता देता हूँ। और इसमें एडिशन सब्सट्रैक्शन का फार्मूला कैसे होता है एक एक करके मैं बताते जाता हूँ। सबसे पहले हम देखते हैं एडिशन या सम एंड डिफरेंस लिख देता हूँ सीधा, sum and difference. Sum and difference के लिए हम एक फार्मूला के फॉर्म में लिखते हैं, जैसे integration of u plus minus v d x, यदि ऐसा लिखा हो तो क्या हो जाएगा, integration of u d x plus minus integration of v d x. इस तरह से integration of u d x plus integration of v d x, इस फॉर्म में इसको फार्मूला को अपन लिखते हैं। अब इसके लिए हम एक एग्जाम्पल देखें तो एग्जाम्पल किस तरह से होगा, देखो इंटीग्रेशन ऑफ, सपोज यहाँ पर हम एक एग्जाम्पल देखें, इंटीग्रेशन ऑफ कुछ भी लिख लेते हैं, x प्लस कोई भी एग्जाम्पल ले लेते हैं, x प्लस साइन एक्स ले लिया सपोज मैंने, x प्लस साइन एक्स, इसको मान लो हमको इंटीग्रेट करना है। तो इस फार्मूला से क्या है कि पहला और दूसरा, फर्स्ट और सेकंड दोनों का अलग अलग इंटीग्रेशन होगा। तो पहले x का इंटीग्रेशन होगा, ये integration of x d x और प्लस ये हो जाएगा integration of sine x d x, ये ठीक है।
अब देखो that equal integration of x का पावर यहाँ पर वन है तो x to the power one plus one upon one plus one होगा और plus integration of sine x क्या होता है, माइनस कॉस एक्स होता है। ये फार्मूला सब आपको याद रहना चाहिए, फार्मूला याद नहीं रहेगा तो कोई सा भी क्वेश्चन बनना ही नहीं है। दैट इक्वल आगे इसको हम लिख सकते हैं एक्स स्क्वायर अपॉन टू और माइनस कॉस एक्स, और चाहो तो साथ में लिख सकते हो इंटीग्रेशन कांस्टेंट सी, ये इसका आंसर हो जाएगा। ओके, चलिए मैं आपको थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दूं कि इंटीग्रेशन कांस्टेंट क्यों यूज़ किया जाता है, ये इंटीग्रेशन कांस्टेंट क्यों यूज़ किया जाता है उसको मैं आपको थोड़ा एक्सप्लेन कर रहा हूँ, बहुत ध्यान से समझना, ठीक है। उसके बाद हम इसके आगे के मेथड आपको समझाएंगे कि इंटीग्रेशन कांस्टेंट क्यों यूज़ किया जाता है, what is the sense of integration constant. अलग से मैं टॉपिक ही आपको पढ़ा देता हूँ, इंटीग्रेशन कांस्टेंट। इंटीग्रेशन कांस्टेंट का रोल क्या है, जैसे एक चीज आप ध्यान रखना कि डिफरेंशिएशन और इंटीग्रेशन एक दूसरे के जस्ट अपोजिट प्रोसेस हैं। इंटीग्रेशन और डिफरेंशिएशन दोनों एक दूसरे के जस्ट अपोजिट प्रोसेस हैं, मतलब किसी वैल्यू का यदि डिफरेंशिएट करने के बाद उसका अपोजिट इंटीग्रेशन कर दें तो वो वैल्यू रीजनरेट हो जाता है, मतलब वो वैल्यू दोबारा आ जाता है। यहाँ पर एक, एक क्वेश्चन आपको एक एग्जांपल बता रहा हूँ। सपोज हमारे पास कोई क्वेश्चन है y equal to suppose x square plus two x plus three, ये सपोज हमका हमारे पास एक क्वेश्चन है। अब हम इसका सबसे पहले डिफरेंशिएशन करते हैं, ठीक है। यहाँ पर हम कर रहे हैं इसका डिफरेंशिएशन। डिफरेंशिएशन करेंगे तो क्या मिलेगा अपने को, दोनों साइड का डिफरेंशिएशन करेंगे तो d y by d x equal to d by d x of x square plus two x plus three, ये मिलेगा। दैट इक्वल, अब अलग अलग डिफरेंशिएशन होगा, d by d x of x square plus d by d x of two x plus d by d x of three. Now x square का डिफरेंशिएशन टू एक्स होगा और प्लस टू एक्स में एक्स का वन हो जाएगा तो टू होगा, और ये इंडिपेंडेंट कांस्टेंट है कौन, टू, तो टू इंडिपेंडेंट कांस्टेंट है तो इसका क्या हो जाएगा जीरो, और ये हमारा आंसर हो जाएगा एक्स प्लस टू। अब कॉन्सेप्ट ये कहता है कि किसी भी फंक्शन का जब हम डिफरेंशिएशन करते हैं तो आफ्टर डिफरेंशिएशन जो वैल्यू मिलता है उसका इंटीग्रेशन करने से ये फंक्शन वापस आ जाना चाहिए। तो चलिए इसका हम अब क्या करते हैं, इंटीग्रेशन करते हैं। Now integration of two x plus two d x, अब इसका यदि हम इंटीग्रेशन करें, किसका, डिफरेंशिएशन करने से जो आंसर आया है उसका अपोजिट कर रहे हैं इंटीग्रेशन। तो जब इसका इंटीग्रेशन करेंगे तो यह हो जाएगा integration of two x d x plus integration of two d x. अब इसका इंटीग्रेशन करें तो टू और ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर अपॉन टू और प्लस टू का भी मैंने फार्मूला बताया है, सी का इंटीग्रेशन सी एक्स होता है तो टू का इंटीग्रेशन टू एक्स होगा, अभी पीछे मैंने फार्मूला बताया।
That equal इसको हम सॉल्व करें तो ये हो जाएगा x square two two cancel out हो गया और प्लस टू एक्स। देखो अब इसका क्वेश्चन के साथ इसको टेली करो तो x square plus two x आया, लेकिन क्वेश्चन हमारा क्या है, x square plus two x plus three, तो ये थ्री नहीं आ पाया। थोड़ा ध्यान से समझना, बहुत इंपॉर्टेंट बात पर मैं डिस्कस कर रहा हूँ। तो यहाँ पर थ्री मतलब किसी फंक्शन में जो इंडिपेंडेंट कांस्टेंट होता है, जो कि डिफ्रेंशिएट करने के बाद जीरो हो जाता है, वह अगेन इंटीग्रेट करने पर वो नहीं आ पाता, वो जनरेट नहीं हो पाता। तो उसी थ्री के रिप्रेजेंटेटिव के रूप में हम यहाँ पर क्या लिखते हैं, प्लस सी लिखते हैं, और यही प्लस सी क्या कहलाता है, integration constant. That means the value of plus c in this case is three. यहाँ पर सी का वैल्यू क्या है, थ्री है। तो चूंकि उसका वैल्यू हमको पता नहीं होता तो हम उसका रिप्रेजेंटेटिव के रूप में प्लस सी लिख देते हैं, सी फॉर कांस्टेंट। ओके, तो ये है इंटीग्रेशन कांस्टेंट। ये बात आप ध्यान से समझना कि आफ्टर इंटीग्रेशन हम सी क्यों लिखते हैं, आफ्टर इंटीग्रेशन हम आंसर में प्लस सी क्यों लिखते हैं। तो हम इस कंडीशन के, वो हो भी सकता है नहीं भी हो सकता, जैसे इस क्वेश्चन में ये नहीं होता, सपोज नहीं होता तो भी आंसर यही आता, लेकिन बाय the way होता तो फिर नहीं आता, इसलिए हम प्लस सी लिखते हैं। ओके, तो ये ध्यान में रखना। चलिए अब यहाँ पर हम देखें इंटीग्रेशन ऑफ डिवीजन फॉर्म, जो कि फंक्शन ऑफ फंक्शन का फार्मूला होता है। यहाँ पर प्रोडक्ट का जो फार्मूला होता है, देखो मैं यहाँ पर आपको बता दूं, integration of product, integration of product, जिसको हम एक्चुअल में इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स भी कहते हैं, integration by parts. Integration by parts का मतलब क्या होता है, देखो इसके लिए एक फार्मूला जो मल्टीप्लिकेशन फॉर्म में होगा, integration of u into v d x. ये फार्मूला बहुत रेयर यूज होता है, लेकिन नीट में कई बार क्वेश्चन मैंने पढ़ाया है कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में कुछ क्वेश्चन कभी आए हैं जिसमें इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स का यूज हुआ है। तो हमको कभी भी किसी भी सब्जेक्ट का प्रिपरेशन को हंड्रेड परसेंट मान के चलना चाहिए। तो ये जो मैं इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स आपको समझा रहा हूँ, इसका कम यूज़ होता है, लेकिन ऐसा स्टूडेंट्स जो बहुत सिंसियर प्रिपरेशन कर रहा है, जिसको बहुत टॉप पोजीशन पर लाना है, मैं तो भाई अपने लेक्चर में उस लेवल पर कवर करने का कोशिश करता हूं कि कोई टॉपर स्टूडेंट को भी मेरे लेक्चर से कहीं कोई चीज़ छूटे मत, प्रॉब्लम मत हो, इसलिए मैं इसको पढ़ा रहा हूं। बाकी इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स का बहुत ज़्यादा यूज़ नहीं होता। ऐसे स्टूडेंट हैं जिनको प्रॉब्लम होगा उसमें या उनको लगेगा कि मेरे से हो नहीं पा रहा है, तो ज़्यादा परेशान होने का नहीं है। लेकिन यदि आपको हंड्रेड परसेंट प्रिपरेशन का टारगेट है तो आप इसके साथ रिस्क भी नहीं ले सकते।
तो integration of u into v d v का डी एक्स का फार्मूला होता है ये u into integration of v, मतलब ये हमने इसको फर्स्ट फंक्शन ले लिया, सपोज हमने इसको फर्स्ट फंक्शन लिया है और इसको सेकंड फंक्शन लिया है, तो first function into integration of second function minus whole integration of d by d x of first function into integration of second function और इसका होल इंटीग्रेशन। इस तरह से इसका फार्मूला होता है। तो ये u integration of v d x minus integration of d by d x of u into integration of v d x, इसका होल इंटीग्रेशन, ये इसका फार्मूला है। अब इस पर मैं एक एग्जांपल बता दूं तो आपको ढंग से समझ में आएगा, है ना। ऐसा फार्मूला तो बहुत कॉम्प्लिकेटेड लग रहा होगा, तो चलिए हम इस पर एक फार्मूला क्वेश्चन देखते हैं। और ये क्वेश्चन है सपोज हमारा x into x into sine x, suppose x into sine x हमारा एक फार्मूला है, ये क्वेश्चन है, इसको हमको करना है। तो यहाँ पर x क्या है, u है, और sin x क्या है, v है। अब इस फार्मूला को हम यहाँ पर अप्लाई कर दें तो u मतलब क्या हो जाएगा, x into integration of v मतलब integration of sin x d x minus integration of d by d x of u मतलब ये क्या जाएगा d by d x of x into integration of, integration of क्या, sine x, integration of sine x d x, और इसका जो वैल्यू आएगा, इसका जो वैल्यू आएगा उसका अगेन इंटीग्रेशन इस तरह से होगा, that equal x into integration of sine x minus cos x होगा, integration of sine x minus cos x, और यहाँ पर minus integration of d by d x of x one होगा, और माइनस साइन एक्स का इंटीग्रेशन ये हो जाएगा minus cos x d x. ये सब फार्मूले आपको याद रहना चाहिए। That equal minus को सामने लिख देता हूँ तो minus x into cos x minus, यहाँ पर देखो माइनस इंटू माइनस प्लस हो जाएगा, अब कॉस एक्स का अगेन इंटीग्रेशन होगा तो हो जाएगा साइन एक्स और प्लस सी लिख देंगे, ये इसका आंसर होगा। तो इस तरह से इस फार्मूला को यूज किया जाता है। देखो ये जितने क्वेश्चन मैं आपको बता रहा हूँ, ये क्वेश्चन को आपको बार बार रिपीट करना है, आपको बहुत से क्वेश्चन का प्रैक्टिस जरूरत नहीं है। आप फार्मूला और एक क्वेश्चन को बहुत अच्छे से दिमाग में बिठा लो। तो ऐसा नहीं कि उस पर आप, आप मैथ्स के स्टूडेंट नहीं हो, आपको मैथ्स का ऐसा बहुत हजारों क्वेश्चन की प्रैक्टिस नहीं करना है। आपको मैथ्स पढ़ाया जा रहा है Physics Physics के लिए। तो मैं हमेशा सजेस्ट करता हूँ स्टूडेंट को कि दो चीज़ पर आपको फोकस करना है, first formula and after that its method. Formula learn कर लो और मेथड को ध्यान में रखो। इसके बाद Physics में जहाँ यूज़ होगा आप वहाँ पर उसको यूज़ कर पाओगे। ऐसा नहीं कि उस पर हमको बहुत से क्वेश्चन की प्रैक्टिस जरूरत है, तो बहुत क्वेश्चन की प्रैक्टिस करके यहाँ पर टाइम वेस्ट करने का जरूरत नहीं है।
आप सिर्फ मैथमेटिकल टूल्स को टूल की तरह, टूल मतलब औजार, और टूल को हम कब यूज़ करते हैं? जब ज़रूरत हो, जहाँ ज़रूरत हो। ऐसा तो नहीं कि टूल को लेकर हमेशा घूमते रहते हैं, जहाँ पर आपको मशीन में ज़रूरत हो वहीं तो टूल यूज़ करोगे ना। तो हमारे पास टूल बहुत सारा होता है मैथमेटिक्स का, लेकिन फिजिक्स में हमको जहाँ जहाँ जिसका ज़रूरत पड़ता है वहाँ पर यूज़ करते जाते हैं। उस वे में आपको प्रिपेयर करना है। मैं इसलिए ऐसा बोल रहा हूँ कि कई बार मैंने देखा है कि कई स्टूडेंट इसको बर्डन की तरह ले लेते हैं, अरे मेरे से इंटीग्रेशन होता नहीं, मेरे डिफरेंशिएशन होता नहीं, इतना कैसे होगा। भाई इसको बर्डन में मतलब इसको बहुत ईजी गोइंग, बहुत आराम से धीरे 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 फिर आप उसके साथ फ्रेंडली हो जाओगे। फिर आपको लगने लगेगा कि हाँ छोटा सा इंटीग्रेशन, छोटा सा डिफरेंशिएशन कहीं पर भी हो जाता है, बस फार्मूले आपको लर्न करना है, उसके साथ कंप्रोमाइज़ नहीं कर सकते। तो ये हो गया इसका। अब इसका हम एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट समझते हैं जो इंटीग्रेशन का, calculus का लास्ट कॉन्सेप्ट है, और यह फिजिक्स में सबसे ज़्यादा यूज होगा, फिजिक्स में सबसे ज़्यादा यूज होगा, और वो है integration by part, sorry definite integration. Definite integration, और यही सबसे ज़्यादा यूज होगा। अभी तक जो हमने इंटीग्रेशन पढ़ा वो एक्चुअल में इनडेफिनिट इंटीग्रेशन था। अब जो हम पढ़ने वाले हैं वह डेफिनिट इंटीग्रेशन होगा। डेफिनिट इंटीग्रेशन का मतलब जहां पर वैल्यू डेफिनिट आता है, निश्चित आता है, सर्टेन वैल्यू आता है, वो डेफिनिट इंटीग्रेशन कहलाता है। तो डेफिनिट इंटीग्रेशन के लिए हम एक फार्मूला पढ़ें। फार्मूला क्या है? Integration of function of x d x. Suppose अपने पास कोई फंक्शन है, उसका इंटीग्रेशन हो रहा है, और इस इंटीग्रेशन में इंटीग्रेशन के साइन के नीचे ए लिखा है, यहाँ पर बी लिखा है, और ए और बी क्या कहलाता है, इसका लिमिट कहलाता है। तो जब किसी इंटीग्रेशन को हम upper limit to lower, lower limit to upper limit integrate करते हैं, वह डेफिनिट इंटीग्रेशन कहलाता है। यहाँ पर जो ए लिखा गया है ये ए है, यहाँ पर लोअर लिमिट, इसको हम लोअर लिमिट कहते हैं, और यहाँ पर ये जो बी लिखा गया है वो है upper limit, upper limit, lower limit and upper limit. तो जब किसी इंटीग्रेशन को lower limit to upper limit integrate किया जाता है वो डेफिनिट इंटीग्रेशन कहलाता है। तो फार्मूला इसका क्या है, आफ्टर इंटीग्रेशन, ये जब इसका इंटीग्रेशन होगा तो इंटीग्रेशन का साइन हटा के इस तरह से ब्रैकेट लगा दोगे, और ये स्मॉल एफ एक्स है, इसको मैंने लिख दिया कैपिटल एफ एक्स। इसका मतलब क्या हुआ कि यह फंक्शन इंटीग्रेट होने के बाद, ये जो फंक्शन है इंटीग्रेट होने के बाद एफ एक्स हो गया, और ये जो लिमिट ए बी लिखा गया है उस लिमिट को हम यहाँ पर लिख देते हैं ए टू बी, इस तरह से। तो ये है डेफिनेट इंटीग्रेशन का फार्मूला।
अब इस पर हम देख लेते हैं कि एग्जाम्पल, जब तक मैं आपको इस पर एग्जाम्पल नहीं बताऊंगा ये समझ में नहीं आएगा। तो इसका एग्जाम्पल क्या है देखो, एक एग्जाम्पल मैंने लिया, suppose I equal to integration of, मैंने ले लिया suppose cos x d x from zero to pi by two, ऐसा कुछ भी लिख सकते हैं, ये zero to pi by two cos x. अभी मैं दो तीन एग्जाम्पल बता देता हूँ ताकि आपको बहुत अच्छा से क्लियर हो जाए। डेफिनेट इंटीग्रेशन पर आपको ज़्यादा कमांड करना है। ये हमारा एक क्वेश्चन है, सब फिजिक्स में बहुत बार यूज होगा। अब इसका इंटीग्रेशन कैसे होगा देखो, बहुत आसान है। सबसे पहले हम cos x का इंटीग्रेशन लिख लेंगे। मैंने यहाँ पर बोला है कि जो फंक्शन ऑफ x है उसको सबसे पहले हम इंटीग्रेट कर देंगे। तो हम cos x को इंटीग्रेट कर देंगे। cos x का इंटीग्रेशन होता है sin x, तो ये मैंने यहाँ पर लिख दिया sin x, और ये जो लिमिट है उसको हम यहाँ पर लिखेंगे zero to pi by two. तो हमने लिमिट को वहाँ पर पुटअप कर दिया। That equal limit रखने का फार्मूला यहाँ पर आगे की स्टेप में एक और एक्सप्लेन करना था। That equal, अब लिमिट को हम यहाँ पुटअप करते हैं तो एक बार यहाँ पर अपर लिमिट पुटअप होता है फंक्शन ऑफ बी, और माइनस फिर लोअर लिमिट पुटअप होता है ये फंक्शन ऑफ ए। तो आफ्टर इंटीग्रेशन अपर लिमिट को हम पहले लिखते हैं और फिर माइनस करके लोअर लिमिट को लिखते हैं। मतलब जहां पर हमारा x variable है उस x variable के जगह हम लिमिट को वहां पर सब्सटीट्यूट कर देते हैं। तो यह हो जाएगा function of b minus function of a. उसी तरह से यहाँ पर वैल्यू को हम पुटअप करें तो वैल्यू क्या हो जाएगा देखो, ये वन अब पाई बाई टू यहाँ पर पुटअप करेंगे तो हो जाएगा साइन पाई बाई टू और minus sine zero. Sine pi by two का वैल्यू वन होता है तो हो जाएगा वन और sine zero zero, one minus zero equal to one. This is the final answer. और देखो यह डेफिनेट वैल्यू है, वन is definite value, निश्चित मान है वो, इसलिए वो क्या कहलाता है, डेफिनेट इंटीग्रेशन कहलाता है। तो इस तरह से इसका यूज होता है, ठीक है। चलिए, ये तो मैंने TRIGONOMETRY एग्जाम्पल लिया, कुछ एल्जेब्रिक एग्जाम्पल मैं आपके लिए लेता हूं ताकि वो आपको क्लियर हो जाए। तो सपोज हमने एक क्वेश्चन इस तरह से लिया, I equal to suppose two x plus three, I equal to two x plus three, limit हमने ले लिया सपोज माइनस वन से plus one, minus one to plus one, और ये हमारा एक क्वेश्चन है, ठीक है, टू एक्स प्लस थ्री। अब इंटीग्रेट कैसे होगा देखो, दोनों का अलग अलग इंटीग्रेशन होगा। टू एक्स का डी एक्स ना, यहाँ पर डी एक्स लिखना भूल गया, ये डी एक्स। अब इसका जब इंटीग्रेशन होगा तो इंटीग्रेशन कैसे होगा, ये टू और इंटू एक्स का इंटीग्रेशन हो जाएगा एक्स स्क्वायर अपॉइंट टू और प्लस थ्री, तो थ्री का इंटीग्रेशन हो जाएगा थ्री एक्स। अब यहाँ पर लिमिट है माइनस वन टू वन ये। अब नेक्स्ट लाइन में देखो, यहाँ पर टू टू के साथ कैंसिल आउट हो जाएगा, तो टू टू के साथ कैंसिल आउट होने के बाद that equal ये हो जाएगा x square plus three x, ये हो गया minus one to plus one.
That equal, अब यहाँ पर हम लिमिट पुट अप करेंगे, upper limit minus lower limit. तो पहले अपर लिमिट को यहाँ पुट करेंगे, तो ध्यान रखना सबसे पहले जहाँ जहाँ पर x है वहाँ वहाँ पर वन पुट होगा। तो चलिए वन पुट करते हैं, यहाँ x, ये वन माइनस वन नहीं वन ना, पहले वन पुट करेंगे। ये हो गया वन का square plus three into one, ये हो गया। इसके बाद माइनस, माइनस लोअर लिमिट होता है तो माइनस यहाँ पर पुट करेंगे। अब ये हो जाएगा माइनस वन का होल स्क्वायर और फिर माइनस होगा, सामने मल्टीप्लाई होने पर सब माइनस हो जाएगा और ये हो जाएगा थ्री इंटू माइनस वन, यहाँ पर थ्री और एक्स के जगह में माइनस वन। ये हमने यहाँ पर लिमिट पुटअप कर दिया। That equal, अब क्या क्या वैल्यू होगा ध्यान से समझो, वन के square one, three into one one, तो थ्री प्लस वन फोर है। एक बार पूरा लिख देता हूँ, वन प्लस थ्री, यहाँ पर माइनस वन का स्क्वायर प्लस वन होगा तो ये हो गया माइनस वन, यहाँ पर minus one into minus into minus plus होगा तो ये कितना हो जाएगा प्लस थ्री होगा। That equal one minus one cancel out होगा, थ्री प्लस थ्री सिक्स, तो इसका आंसर कितना आएगा सिक्स आएगा। इस तरह से इसका इंटीग्रेशन होता है। तो डेफिनेट इंटीग्रेशन का बहुत ज़्यादा यूज होता है, ये आपको अच्छे से प्रिपेयर करना है इस फार्मूले के साथ, ये फार्मूले के साथ आपको याद करना है। ये जो मैंने यहाँ पर फार्मूला लिखा है इसको याद करना है, ये क्लियर, ये कहलाता है डेफिनेट इंटीग्रेशन। और यहाँ पर हमारा इंटीग्रेशन कंप्लीट हो जाता है। तो मैं आपको ये बात बार बार याद दिला रहा हूँ कि सबसे पहले आप फार्मूले लर्न करो, फार्मूला लर्न करने के बाद आपको क्या करना है, प्रोसेस को याद रखना है। एक एक दो दो क्वेश्चन की प्रैक्टिस से कर सकते हो। इसका पूरा पीडीएफ आपको हमारे एप्लीकेशन पर मिलेगा, ओरिजिन द लर्नर्स हब पर इसका आपको पूरा का पूरा पीडीएफ फॉर्म में नोट्स मिलेगा। फ्री नोट्स है, वहाँ पर कोई चार्ज आपको नहीं पेड करना है। आप उसके स्टडी सेक्शन में जाना, स्टडी मटेरियल सेक्शन में आपको वहाँ पर नोट्स प्रोवाइड किया गया है। बेसिक मैथमेटिकल टूल्स करके आपको हर मैथमेटिक्स का जितना भी मैं समय आपको पढ़ा रहा हूँ सब मिलेगा, ठीक है। अब हमारा जो लास्ट मैथमेटिक्स जो हमको पढ़ना है मैथमेटिकल टूल्स में वो है ज्योमेट्री। तो ज्योमेट्री हम स्टार्ट करते हैं और ज्योमेट्री को बेसिक इंट्रोडक्शन से मैं आपको पढ़ा दूं। Next mathematics is geometry. Geometry बहुत बड़ा मैथमेटिक्स का ब्रांच है, लेकिन हमको यहाँ पर उतने ही चीज़ पर डिस्कस करना है जितना हमको फिजिक्स में ज़रूरत है। जैसे हमने calculus पढ़ा, वैसे हमने सभी मैथमेटिक्स को उसी हिसाब से टच किया है जैसे हमको फिजिक्स। इतना पढ़ने के बाद फिजिक्स में आपको कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगा। इतना कॉम्पैक्ट और सिस्टमेटिक कलेक्शन है मेरा बेसिक मैथमेटिकल टूल्स का कि बार बार मैं आपको बोल रहा हूं कि इतने मैथमेटिक्स के फाइव ब्रांचेस को और जितना मैंने आपको कंटेंट्स दिया है उतना अच्छा कमांड कर लें तो आपको कहीं प्रॉब्लम नहीं होगा, ये फैक्ट है। तो ज्योमेट्री के टू ब्रांचेस होते हैं। देखो ज्योमेट्री का हमारे पास टू ब्रांच है और ये टू ब्रांच जो मैं आपको एक्सप्लेन कर दूं यहाँ पर वो है, एक ब्रांच हमारा जो कहलाता है वो है एक मिनट थोड़ा सिस्टमेटिक कर दें। ज्योमेट्री टू डी और थ्री डी होता है और हमको यहाँ पर थ्री डायमेंशन ज्योमेट्री का बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ेगा, पड़ेगा वहाँ पर फिजिक्स में उसको और बताया करेंगे आपको। तो ज्योमेट्री होता है two dimension geometry, three dimension geometry. ये डायमेंशन क्या होता है, X axis Y axis, X axis Y axis, Z axis, तीनों हो तो थ्री डायमेंशन होता है। लेकिन यहाँ पर बेसिकली ज्योमेट्री को हम टू टाइप से पढ़ते हैं। एक कहलाता है कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री, एक कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री कहलाता है, and second is analytical geometry. ये जानना आपको क्यों जरूरी है, क्योंकि ज्योमेट्री आप फिजिक्स में दो तरीके से यूज करते हो। कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री का मतलब होता है ऐसा ज्योमेट्री जो कोऑर्डिनेट्स के हेल्प से पढ़ा जाता है। कोऑर्डिनेट्स के हेल्प से, आपको कोऑर्डिनेट पता है तो कोऑर्डिनेट मतलब जैसे आपने कहीं पर लिखा हो X Y coordinates, X Y coordinates, ये टू डायमेंशन में, और एक्स वाई जेड कोऑर्डिनेट्स ये आप थ्री डायमेंशन में, इस तरीके से आप जो पढ़ते हो वो कहलाता है कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री। ठीक है, जैसे इस तरह से एक्सिस होता है, थोड़ा इंट्रोडक्शन दे दूं फिर उसके बाद मैं आपको सेपरेट सेपरेट पढ़ाऊंगा, सबको पढ़ाना अपने को सेपरेट ही है। इस तरह से ये टू डायमेंशन हुआ और तीसरा एक्सिस भी हो तो थ्री डायमेंशन हुआ। और इसका कोई पॉइंट है, सपोज यहाँ पर सपोज कोई पॉइंट है, इसका coordinate suppose X Y Z है। तो इस तरह से कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में ऐसा ज्योमेट्री जिसको हम कोऑर्डिनेट्स के हेल्प से सॉल्व करते हैं वो क्या कहलाता है, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री कहलाता है। एनालिटिकल ज्योमेट्री में क्या होता है, एनालिटिकल ज्योमेट्री में हम जैसे किसी साइड्स के एंगल के फॉर्म में अपन जब किसी क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं साइड और एंगल के फॉर्म में, मतलब फॉर एग्जांपल सपोज अपने पास कोई एक एग्जांपल ही दे देता हूं मैं, सपोज राइट एंगल ट्राइंगल है, सपोज राइट एंगल ट्राइंगल अपने पास है और इस राइट एंगल ट्राइंगल में है ना, ठीक है, ये राइट एंगल ट्राइंगल है और इसमें सपोज हम कुछ स्टडी कर रहे हैं। इस राइट एंगल ट्राइंगल में हम आपको बता रहे हैं ए बी सी, और यहाँ पर सपोज हमने हाइट ऑफ द ट्राइंगल निकाला, एरिया ऑफ द ट्राइंगल निकाला, सपोज इसका एरिया निकाला one upon two base into height. तो जब हम एनालिटिकल ज्योमेट्री पढ़ते हैं तो वहाँ पर साइज एंड शेप, मतलब हमारे जो फिगर का जो साइज एंड शेप होता है उसके बेस पर जो स्टडी करते हैं वो क्या कहलाता है, एनालिटिकल। कोऑर्डिनेट्स के हेल्प से स्टडी करते हैं तो कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री, और साइज या शेप के हिसाब से जो फार्मूले हम निकालते हैं वो एनालिटिकल ज्योमेट्री कहलाता है। वैसे तो इसका और बहुत ब्रॉड सेंस है, लेकिन आपको इतना जानना है, ये टू डायमेंशन जैसे मैं आपको बताया, थ्री डायमेंशन में आपको जानना है तो किसी भी चीज़ का अपन थ्री डायमेंशन स्टडी भी करते हैं, है ना, थ्री डायमेंशन स्टडी भी करते हैं। जैसे मान लो कहीं पर लिखा हुआ हो ये शेप हो, ये थ्री डायमेंशन मान लो क्यूब और क्यूबाइड है ये, तो क्यूब क्यूबाइड का अपन जब एरिया निकालते हैं, वॉल्यूम निकालते हैं, सरफेस एरिया निकालते हैं, ये सब क्या कहलाता है, एनालिटिकल ज्योमेट्री कहलाता है। तो ये टू डायमेंशन है, वो थ्री डायमेंशन है। इस प्रकार से two dimension three dimension geometry हम यूज करते हैं। तो पहले हम सेपरेट पढ़ लेते हैं कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री, और कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में हमको किन किन बातों, बिल्कुल टू दी पॉइंट बता रहा हूँ जो आपको फिजिक्स में जरूरत है। ऐसा नहीं कि आपको मैं मैथ्स का ज्योमेट्री पढ़ा रहा हूँ। मैथ्स का ज्योमेट्री, मैं मैथ्स का भी टीचर हूँ, मैथ्स का भी आपको मैं क्लास प्रोवाइड कराता हूँ, आपको मालूम है। तो ऐसा नहीं है कि मैं आपको पूरा आपको मैथ्स पढ़ा रहा हूँ, मैं सिर्फ फिजिक्स के उस पार्ट को टच कर रहा हूँ, मैथ्स सॉरी मैथ्स के उस पार्ट को टच कर रहा हूँ जो फिजिक्स के लिए नेसेसरी है। ये ध्यान रखना हमेशा है, ये बार बार याद दिला रहा हूँ मैं आपको। चलिए तो पहले हम पढ़ लें कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री। कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में कौन कौन सा फार्मूला हमको याद रखना है, ये देखना है कि कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में हम कौन कौन सा फार्मूला याद रखेंगे, जिसमें सबसे पहले डिस्टेंस फार्मूला। डिस्टेंस फार्मूला का मतलब क्या है, सपोज अपने पास टू पॉइंट्स हैं और वो टू पॉइंट्स का हमको क्या करना है, डिस्टेंस फाइंड करना है। तो इसके लिए हम कौन सा फार्मूला यूज करते हैं, देखो ये, ये सपोज एक डिस्टेंस है, एक लाइन है और यहाँ पर ये एक पॉइंट है सपोज, और ये बी एक पॉइंट है, और ए पॉइंट का coordinates suppose x one y one है और बी पॉइंट का coordinates suppose x two y two है, इस तरह से। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, डिस्टेंस माने डिस्टेंस ए बी, तो डिस्टेंस ए बी निकालने का फार्मूला होता है under root of x two minus x one whole square plus y two minus y one whole square. ये फार्मूला आपको बहुत ज़्यादा यूज़ होगा, इस फार्मूला को आपको लर्न करके याद रखना है। ये फार्मूले दे रहा हूँ मैं, उस पर क्वेश्चन करने का भी आपको ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आप फार्मूला याद करो और फार्मूला याद करने के बाद आपको वो यूज़ में आ जाएगा। यह है डिस्टेंस फार्मूला। तो ये डिस्टेंस फार्मूला आपको याद करना है, बस ये फार्मूला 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 लर्न करना है और कुछ नहीं। ये फार्मूला आपको याद है, फिजिक्स में कहीं जरूरत पड़ेगा यूज कर लेंगे, बस आपको फार्मूला याद होना चाहिए, फिजिक्स में जहां जरूरत है वहां पर यूज कर लेंगे। नेक्स्ट हम देखते हैं area of triangle. Second is area of triangle, इसका भी बहुत ज्यादा जरूरत पड़ता है। एरिया ऑफ ट्राइंगल कैसे फाइंड करेंगे, देखो सपोज ये ट्राइंगल है अपने पास, और इसका हमको एरिया निकालना है। ये triangle A B C, A B C, A point का coordinate suppose X one Y one है, बी पॉइंट का coordinate suppose X two Y two है और इसका coordinate suppose X three Y three है। तो कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में एरिया ऑफ ट्राइंगल फाइंड करने का फार्मूला बहुत ज़्यादा यूज होता है। तो area of triangle, area of triangle A B C equal to formula होता है one upon two root of X one Y two minus Y three plus X two Y three minus Y one और plus X three Y one minus Y two. ये फार्मूला आपको याद करना है। क्लियर? ये एरिया ऑफ ट्राइंगल का फार्मूला है। Area of triangle equal to one upon two root of X one Y two minus Y three plus X two Y three minus Y one plus X three Y one minus Y two whole root. ये ध्यान रखना, इस फार्मूला की के हेल्प से अपन इसका वैल्यू फाइंड कर सकते हैं, एरिया ऑफ ट्राइंगल फाइंड करते हैं। ये कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री का दो इंपॉर्टेंट फार्मूला है। एक और फार्मूला बता रहा हूँ जिसको हम सेक्शन फार्मूला बोलते हैं, तो सेक्शन फार्मूला से भी हम उसको फाइंड कर सकते हैं ना। ये फार्मूला आप लर्न कर लो, डिस्टेंस फार्मूला, ठीक है, ये डिस्टेंस फार्मूला और ये एरिया ऑफ ट्रायंगल। यहाँ पर आप ऑर्डर को ध्यान रखना, वन टू थ्री, फिर टू थ्री वन, फिर थ्री वन टू, ऐसा साइक्लिक ऑर्डर में होता है। उसको याद करने का तरीका आपने नाइन टेंथ में पढ़ा होगा। नेक्स्ट है सेक्शन फार्मूला, इसका भी जरूरत पड़ता है फिजिक्स में, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में। सेक्शन फार्मूला, ये सेक्शन फार्मूला क्या है, जब कोई पॉइंट किसी लाइन को सेक्शन करता है मतलब डिवाइड करता है, तो डिवाइड करने के कंडीशन में सेक्शन फार्मूला किस तरह से काम आता है। देखो, ये सपोज ये एक लाइन है और इस लाइन को कोई पॉइंट सेक्शन किया हुआ है, सेक्शन किया है मतलब डिवाइड किया हुआ है। ये एक पॉइंट है, ये एक पॉइंट है, सपोज ए पॉइंट है, ये बी पॉइंट है और सी पॉइंट उसको सेक्शन के बांटा हुआ है। ये M one ratio M two में सपोज डिवाइड करता है और ए पॉइंट का कोऑर्डिनेट्स हम सपोज कर लेते हैं एक्स वन वाई वन और बी पॉइंट का कोऑर्डिनेट सपोज कर लेते हैं, सपोज अपन एक्स टू वाई टू, और सी पॉइंट जो उसको सेक्शन कर रहा है उसका कोऑर्डिनेट सपोज एक्स वाई है। तो यहाँ पर ये फार्मूला है एक्स फाइंड करने का, मतलब इसका एक्स कोऑर्डिनेट फाइंड करने का, तो एम वन का एक्स टू के साथ मल्टीप्लाई होता है, एम वन एक्स टू और प्लस एम टू का एक्स वन के साथ में, तो हो जाएगा M two X one upon होता है M one plus M two. ये एक्स फाइंड करने का फार्मूला है और वाई फाइंड करने का फार्मूला होता है एम वन वाई टू, वन का टू के साथ, M one Y two plus M two Y one upon M one plus M two. ये इंटरनल इंटरसेक्शन करता है तो, और एक्सटर्नल इंटरसेक्शन करता है तो बीच में माइनस हो जाता है, ठीक है। तो ये सेक्शन फार्मूला आपको याद रखना है। मैं एक एक करके सभी वो फार्मूला आपको बताते जा रहा हूँ जो आपको ज्योमेट्री में काम आना है। तो तीन फार्मूला आप याद रखो और आपको कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में ज़्यादा फार्मूला का जरूरत नहीं पड़ेगा। एक distance formula, distance between two point, दूसरा formula area of the triangle, किसी ट्राइंगल का एरिया हम कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में कैसे फाइंड करेंगे, ये फार्मूला काम आएगा। एरिया ऑफ ट्राइंगल अभी आगे हम और पढ़ेंगे, लेकिन वो एनालिटिकल ज्योमेट्री में पढ़ेंगे। और तीसरा फार्मूला आपको याद रखना है वो है सेक्शन फार्मूला। तो कोऑर्डिनेट फार्मूला में ज़्यादा फार्मूला याद, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में ज़्यादा फार्मूला याद नहीं करना है, एनालिटिकल में ज़्यादा फार्मूला है, ठीक है। चलिए इसके बाद हम पढ़ेंगे एनालिटिकल ज्योमेट्री। ओके, नेक्स्ट है analytical, analytical geometry, analytical geometry. Analytical geometry में सबसे पहले फार्मूला हमको पढ़ना है वो है, सबसे पहले हमको टॉपिक पढ़ना है समझ लो, वो है स्ट्रेट लाइन। बहुत ज़्यादा यूज होता है स्ट्रेट लाइन। तो स्ट्रेट लाइन जो होता है उसका हमको इक्वेशन पढ़ना है, equation of straight line. Equation of straight line में फर्स्ट इक्वेशन ये, और इसको बहुत ध्यान से समझना है, इसका फिजिक्स में इलेवेंथ क्लास में पहले ही चैप्टर से इसका बहुत ज़्यादा यूज स्टार्ट हो जाता है, पहले ही चैप्टर से।
इस तरह से देखो, यहाँ पर यह एक एक्स एक्सिस है, ये सपोज एक्स एक्सिस है, ये सपोज वाई एक्सिस है, और यहाँ पर आप एक स्ट्रेट लाइन ड्रा करता हूँ, मैं यहाँ पर एक स्ट्रेट लाइन ड्रा करता हूँ। ये सपोज एक स्ट्रेट लाइन है जो आप येलो कलर से देख रहे हो, और इस स्ट्रेट लाइन का हमको इक्वेशन यहाँ पर एक्सप्लेन करना है। ये स्ट्रेट लाइन है अपने पास ए बी, ए बी एक स्ट्रेट लाइन है और इसका इक्वेशन क्या होता है ये हमको यहाँ पर देखना है। तो ये जो स्ट्रेट लाइन ए बी है वो सपोज एक्स एक्सिस के साथ में, यहाँ पर एक्स एक्सिस के साथ में सपोज थीटा एंगल बनाया हुआ है, और वाई एक्सिस को जो इंटरसेप्ट किया है लेंथ, उसका लेंथ सपोज सी है। ये क्या है, सपोज ये ओ पॉइंट है, तो ओ से लेके सी तक का जो डिस्टेंस है ओ सी, ये डिस्टेंस इसका इंटरसेप्ट लेंथ है, और एक्स एक्सिस के साथ ये क्या क्या है, थीटा एंगल बनाया हुआ है। तो इसका जो इक्वेशन होता है, equation of straight line, equation of straight line, इसका जो इक्वेशन होगा वो इक्वेशन होता है y equal to m x plus c, y equal to m x plus c इसका स्टैंडर्ड इक्वेशन होता है। इस इक्वेशन को आपको याद रखना है, y equal to m x plus c इसका स्टैंडर्ड इक्वेशन होता है। Clear? Where c is intercept length, m is gradient. यहाँ पर मैं आपको एक्सप्लेन कर दूं कि m होता क्या है। तो यहाँ पर जो m use किया गया है, m को बोला जाता है ग्रेडियंट। ग्रेडियंट मतलब होता है slope, slope of the graph, बहुत ज्यादा यूज होगा इसका फिजिक्स में। ग्रेडियंट मतलब होता है स्लोप ऑफ द ग्राफ, और m का यहाँ पर जो वैल्यू होता है वह टेन थीटा के इक्वल होता है, m equal to tan theta and that is also equal to d y by d x. ये आप कभी नहीं भूलना। यहाँ पर जो m use किया गया है इस m को हम ग्रेडियंट बोलते हैं और उसका फार्मूला होता है m equal to tan theta d y by d x. मतलब यहाँ पर जो एंगल बना है उसका हम टेन ले लें, टेन थीटा ले लें, तो हमको वहाँ पर उसका ग्रेडियंट मिल जाता है। ये फार्मूला आपको याद रखना है। मैं बार बार आप बोल रहा हूँ ये फार्मूला यूज बहुत ज़्यादा होगा। अभी जब आप इलेवंथ क्लास का पहला दूसरा चैप्टर पढ़ोगे, यूनिट्स एंड मेजरमेंट के बाद जब मोशन इन स्ट्रेट लाइन पढ़ोगे तो देखो इस चैप्टर का नाम ही है मोशन इन स्ट्रेट लाइन, तो स्ट्रेट लाइन का इक्वेशन वहां पर यूज होता है। ये सब कॉन्सेप्ट पुअर होने के कारण ही फिजिक्स समझ में नहीं आता। मेरे को मालूम है किसी भी स्टूडेंट को फिजिक्स डिफिकल्ट लग रहा है तो सिर्फ एक ही रीजन है उसका, मैथमेटिकल टूल्स पुअर है, इसलिए बातों को समझ नहीं रहे वो। यदि ये चीज़ उसको जाने तो जितना तेजी से उसको फिजिक्स पढ़ा लो उसको समझ में आएगा। इसलिए आपको बेसिक मैथमेटिकल टूल्स को स्ट्रांग करना बहुत ज़रूरी है। ये होता है इक्वेशन ऑफ स्ट्रेट लाइन का पहला कंडीशन। इसके बाद इसके और कंडीशंस हैं जो जरूरी है वो मैं आपको बता रहा हूँ। दूसरा equation of straight line second, इसका सेकंड फॉर्म ये भी स्ट्रेट लाइन के इक्वेशन है। ये क्या होता है देखो, यहाँ पर ये इसका दूसरा फॉर्म है और इसको हम इस तरह से करेंगे। ये इक्वेशन है, ये यहाँ पर स्ट्रेट लाइन है ए बी। यहाँ पर ध्यान देना कि यहाँ पर जो स्ट्रेट लाइन है ये है ए बी, ये इसका एक्स एक्सिस है और ये इसका वाई एक्सिस है और ये इसका ओरिजिन है। अब ओ से लेके ए तक का जो इंटरसेप्ट लेंथ है वो ए है और ओ से बी तक का जो इंटरसेप्ट लेंथ है वो बी है। तो ये और बी है। तो यहाँ पर जो इक्वेशन होता है वो क्या होता है देखो, therefore equation of straight line, equation of A B लिख दिया मैं सीधा, जो कि स्ट्रेट लाइन है, उसका फार्मूला होता है x upon A plus y upon B equal to one. ये इस फॉर्म में होता है। यहाँ पर स्ट्रेट लाइन का इक्वेशन इंटरसेप्ट फॉर्म बोला जाता है इसको। ये, ये होता है x upon A plus y upon B equal to one. यदि इसको हम आगे सिंप्लीफाई कर दे थोड़ा सा, सिंप्लीफाई माने पूरे इक्वेशन में अपन क्या करें, that implies suppose A B को हम मल्टीप्लाई कर दें तो पूरे इक्वेशन में हम ए बी को मल्टीप्लाई कर दें तो यहाँ पर ए बी मल्टीप्लाई करेंगे तो b x plus a y equal to one हो जाता है, या इसी फॉर्म में आपको इसको याद रखो तो भी सही है, ठीक है। तो इस फॉर्म में क्या होता है, इसको यूज किया जाता है। बस एक ही फॉर्म में याद रखो इसको, x upon A plus y upon B equal to one. इसका भी यूज होता है कभी कभी कई क्वेश्चन, पहले वाले का ज़्यादा यूज होता है, इससे पहले जो बताया उसका ज़्यादा यूज होता है। तो यह है इक्वेशन ऑफ स्ट्रेट लाइन। इसके बाद हम कुछ फार्मूले देखते हैं, एरिया ऑफ ट्राइंगल वगैरह का फार्मूला देखते हैं, ठीक है। एरिया ऑफ ट्राइंगल का बहुत ज़्यादा यूज होता है, कई जगह हम एरिया ऑफ ट्राइंगल निकालते रहते हैं एनालिटिकल ज्योमेट्री में। तो वो कैसे होता है देखो, area of triangle, area of triangle का फार्मूला क्या होता है, एक ट्राइंगल हम बना लेते हैं, कोई भी किसी भी तरह का एक ट्राइंगल बना लेते हैं। सपोज ये हमने एक ट्राइंगल बना लिया, ये हमने एक ट्राइंगल बना लिया। अब इसका सपोज हमको एरिया फाइंड करना है, तो इसका एरिया कैसे फाइंड करते हैं देखो, यहाँ पर हमको इसका परपेंडिकुलर ड्रा करना पड़ेगा, ये साइड से इस साइड पर परपेंडिकुलर ड्रा करना पड़ेगा ये, क्योंकि हाइट हमको जानना होता है। तो ये एक ट्राइंगल है ए बी सी और ए डी क्या है, इसका हाइट है। तो एरिया ऑफ ट्राइंगल निकालने का फार्मूला क्या होता है, area of the triangle equal to होता है one upon two base, one upon two base into height.
One upon two base into height, ये फार्मूला होता है। यहाँ पर बेस क्या है, ये बी सी है, दैट मीन्स क्या हो जाएगा ये one upon two into B, B C base है और हाइट क्या है ए से डी, तो हाइट होगा ए डी। तो area of triangle equal to one upon two base into height होता है। ये फार्मूला याद रखना है, सबको याद रहता है, बहुत आसान फार्मूला है। इसका तो आप लोअर क्लास से ही यूज़ करते रहते हो, इसको हर कोई जानता है। अब अलग अलग ट्राइंगल में अलग अलग ढंग से इसको निकालते हैं। जैसे राइट एंगल ट्राइंगल है तो परपेंडिकुलर हाइट हो जाता है, लेकिन one upon two base into height आपको याद रखना है एरिया ऑफ ट्राइंगल के लिए, ठीक है। बाकी area of rectangle, area of the square, ये सब आपको पता है, ये आपको ध्यान रखना है। यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ जिसका हम बहुत ज़्यादा यूज़ करेंगे, वो है एरिया ऑफ ट्रेपेजियम। मैं वो, वो फार्मूला आपको सीधा बता रहा हूँ जिसका हम सीधा फिजिक्स में यूज़ करेंगे, बहुत ज़्यादा यूज़ होगा इसका, area of trapezium. Area of trapezium, actual में ट्रेपेजियम होता क्या है, मैं पहले आपको ट्रेपेजियम का शेप बना दूं, <clears throat> उसके बाद फिर हम इसको देखेंगे एरिया उसका कैसे होता है। देखो ये एरिया एक ट्रेपेजियम है, देखो यहाँ पर ये ट्रेपेजियम नहीं है, ट्रेपेजियम मैं बता दूं, two parallel sides, sum of two parallel sides, और यहाँ पर फिर इसके बीच का हाइट अपने को, चलो थोड़ा इजी फॉर्म में बना देता हूँ इसको, मैं थोड़ा इजी फॉर्म में बना देता हूँ। वो भी ट्रेपेजियम बना सकता था लेकिन उतना कॉम्प्लिकेटेड नहीं ले जा रहा हूँ मैं। मैं आपको ऐसा ट्रेपेजियम बनाना चाह रहा हूँ जहाँ पर आपको ट्राइंगल भी दिखे। ये एरिया ऑफ ट्रेपेजियम हो, ये ट्रेपेजियम है और इसका एरिया होता क्या है, कैसे निकालते हैं। यहाँ से मैं इस पर परपेंडिकुलर ड्रा कर दूँ तो यहाँ पर देख रहे हैं एक ट्राइंगल है, एक रेक्टेंगल है। तो एरिया ऑफ ट्रेपेजियम हम निकालते कैसे हैं, यह है A B C D. Area of trapezium निकालने के लिए इस ट्राइंगल के एरिया में इस रेक्टेंगल के एरिया को ऐड करते हैं तो एरिया ऑफ ट्रेपेजियम निकलता है, लेकिन वो बहुत लेंदी प्रोसेस हो जाता है, इसलिए एरिया ऑफ ट्रेपेजियम का हम डायरेक्ट फार्मूला निकाल के रखते हैं। वो है इसका जो एरिया होगा उसके लिए फार्मूला होता है one upon two sum of the parallel sides. Sum of parallel side, तो पैरेलल साइड कौन कौन सा है, ए बी और ये सी डी, ये दोनों एक दूसरे के पैरेलल साइड है, ये पैरेलल नहीं है, ये पैरेलल है। तो सम ऑफ पैरेलल साइड मतलब ये हो जाएगा A B plus C D और into distance between parallel side, तो ये इसका डिस्टेंस नहीं है, डिस्टेंस क्या है, बी सी है, तो इनटू क्या होगा, बी सी। ये फार्मूला याद रखना, इसका मैं फिजिक्स में बहुत ज़्यादा यूज़ करूँगा।
मैं फिजिक्स में इसका बहुत ज़्यादा यूज़ करता हूँ पर्सनली। मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि मैं बहुत से न्यूमेरिकल्स में और बहुत से फार्मूला डेरिवेशन में इसका यूज़ करके काम को आसान कर देता हूँ। कई बार बुक में राइटर्स एरिया ऑफ ट्राइंगल निकालेंगे, फिर रेक्टेंगल निकालेंगे, फिर दोनों को सम करेंगे, फिर एडजस्टमेंट करेंगे। चार पांच स्टेप में जो काम करते हैं उस काम को हम एक स्टेप में कर देते हैं। इसलिए आपको एरिया ऑफ ट्रेपेजियम याद रहना चाहिए अच्छे से। तो एरिया ऑफ ट्रेपेजियम का बहुत ज़्यादा यूज़ होता है। यदि काम को आसान करना है तो इसको बहुत अच्छे से आपको ध्यान में रखना है, एरिया ऑफ ट्रेपेजियम, ठीक है। इसके बाद थोड़ा सा आपको जानकारी अच्छे से रखना है ज्योमेट्री में, वो है जिसका बहुत ज़्यादा यूज़ होता है वह है इक्विलेटरल ट्राइंगल। इक्विलेटरल ट्राइंगल के बारे में आपको मालूम, एक चीज आप नोटिस कर रहे होगे, नहीं कर रहे होगे तो भी आपको करना चाहिए, मैं खुद बोल रहा हूं, वो ये है कि मैं फटाफट टॉपिक स्किप करके सीधा सीधा किसी टॉपिक पर बात करने लग रहा हूं, अचानक उस पर, अचानक फिर ट्रेपेजियम, फिर अचानक इक्विलेटरल ट्राइंगल पर, मतलब समझ रहे हो उसका आप। मुझे मालूम है मैं बहुत लॉन्ग ड्यूरेशन से 23 ईयर से फिजिक्स पढ़ा रहा हूं मैं, मुझे एक एक टॉपिक मेरे दिमाग में एनी टाइम रहता है कि कौन सा फार्मूला मैं बता रहा हूँ वो फिजिक्स का कहाँ पर यूज़ करने वाला हूँ मैं। जैसे आपको एरिया ऑफ ट्रेपेजियम में पढ़ाया तो मेरे दिमाग में वो सब आ गए कि इसको मैं कहाँ कहाँ यूज़ करूँगा। एक तो आप सुन लो ऐसी, इसको हम यूज़ करेंगे जब वेलोसिटी टाइम ग्राफ अपन पढ़ेंगे मोशन इन वन डायमेंशन में। इसको हम यूज़ करेंगे जब थर्मोडायनेमिक्स में ग्राफ से रिलेटेड हम क्वेश्चन करेंगे तो ग्राफ के एरिया निकालेंगे। तो मुझे पूरा पता है कि कहाँ कहाँ पर मैं एरिया ऑफ ट्रेपेजियम यूज़ करूँगा। ऐसा नहीं कि मैं आपको बस पढ़ाए जा रहा हूँ पढ़ाए जा रहा हूँ, ऐसा नहीं है। मैं आपको बेसिक मैथमेटिकल टूल्स अपने एक्सपीरियंस के बेस पर पढ़ा रहा हूँ। मैं आपको बेसिक मैथमेटिकल टूल्स अपने एक्सपीरियंस के बेस पर पढ़ा रहा हूँ कि मैं जो एक्सपीरियंस किया फिजिक्स में कि जो टूल प्रोवाइड कराऊंगा उसको कहाँ पर यूज़ करूँगा, इसलिए सीधा सीधा उस टॉपिक पर मैं पहुँच के उसको पढ़ा रहा हूँ। इसको यदि आप बहुत अच्छे से कर लिए तो आप खुद अनुभव करोगे, आप खुद फील करोगे कि फिजिक्स कितना स्ट्रांग हो गया मेरा। बस आपके मेहनत पर है, मेरे पढ़ाने पर से कुछ नहीं होगा। आप जब उस पर प्रॉपर वर्क करोगे फिजिक्स बहुत आसान हो जाएगा। तो इक्विलेटरल ट्राइंगल हम बहुत जगह यूज़ करते हैं। इक्विलेटरल ट्राइंगल की क्या-क्या स्पेशल प्रॉपर्टीज होती है ये हमको जानना बहुत ज़रूरी है। तो चलिए हम यहाँ पर एक इक्विलेटरल ट्राइंगल बना लेते हैं। कोशिश करता हूँ कि इक्विलेटरल ही बने, मेरे ख्याल से बन गया है। तो ये इक्विलेटरल ट्राइंगल अपने पास है और इस ट्राइंगल का हम नाम दे दिए ए बी सी। ये इसकी क्या-क्या प्रॉपर्टीज होती है इसको बहुत ध्यान से अपने को समझना है भाई, क्योंकि इसके बहुत सारे खासियत होते हैं। ये इसका मीडियन कहलाता है, मीडियन जिसको मैं यहाँ पर शो कर रहा हूँ ए डी से। और मीडियन का खासियत क्या होता है कि यह यहाँ पर परपेंडिकुलर होता है, 90 डिग्री होता है।
तो ये साइड बाइसेक्टर होता है, मतलब दोनों साइड को इक्वल पार्ट में डिवाइड करता है, साथ ही ये एंगल बाइसेक्टर होता है। देखो इक्विलेटरल ट्राइंगल का हर एंगल 60 डिग्री होता है, ये 60 डिग्री होता है, लेकिन ये एंगल बाइसेक्टर होने के नाम से इसको 30 डिग्री में डिवाइड कर देता है। तो यहाँ पर ये दोनों इक्वल होते हैं, इसकी प्रॉपर्टीज को मैं लिखते जा रहा हूँ और पहले ध्यान से समझना। सबसे पहला काम तो ये कि A D equal to C D होता है, इसमें A D equal to D C या सी डी होता है, मतलब ये साइड को बाइसेक्ट करता है, ठीक है। ये एंगल तो इक्वल होता है, ये ध्यान में रखोगे। दूसरा इंपॉर्टेंट बात ये कि इसका एरिया तो वही होगा बेस इंटू हाइट, ये बेस इंटू हाइट ये होता है। यहाँ पर ये जो सेंट्राइड होता है, मतलब सेंट्राइड इसका क्या है, जहां पर इसके सही मीडियन, सभी मीडियन एक दूसरे को इंटरसेक्ट करते हैं, इसका तो हम बहुत यूज करने वाले हैं ना। तो ये एक सेंट्राइड ये है और एक इसका बाइसेक्टर है ये। तो ये जो पॉइंट है इसका सेंट्राइड पॉइंट कहलाता है। सेंटर में जो पॉइंट मिला है ये सेंट्राइड है, इसको हम ओ से रिप्रेजेंट कर देते हैं। और ये जो ओ होता है ये इसको टू रेशियो वन में डिवाइड करता है, मतलब इक्विलेटरल ट्राइंगल का जो सेंट्राइड होता है वह इसको टू रेशियो वन में डिवाइड करता है। ध्यान रखो ये पार्ट टू होता है और ये पार्ट वन होता है, मतलब वर्टाइसेस, वर्टाइसेस का जो पार्ट है टू होता है। जैसे यहाँ पर ये टू होगा, ये वन होगा, यहाँ पर ये टू होगा, ये वन होगा, ठीक है। तो ये बात ध्यान में रखोगे। और यहाँ पर एडी का जो वैल्यू होता है, ये एडी मतलब इसका जो कहना चाहिए मीडियन है, ये एडी का जो वैल्यू होता है वो रूट थ्री बाई टू होता है, root three by two. Suppose इसके एक साइड का लेंथ सपोज एल है, हमने इक्विलेटरल ट्राइंगल के एक साइड का लेंथ एल ले लिया, तो सब एल होगा, ये भी एल होगा, ये भी एल होगा, ये वाला पोर्शन एल बाई टू होगा, ये वाला पोर्शन एल बाई टू होगा। तो यहाँ पर जो एडी का वैल्यू है, एडी वो होता है under root three by two into L, मतलब इसका जो मीडियन है एडी वह root three by two times of the side of the length होता है। उसके बाद यदि हम जानना चाहें कि ए ओ का वैल्यू क्या होता है, मतलब वर्टाइसेस से सेंट्राइड के बीच का जो डिस्टेंस होता है वो कितना होता है, ठीक है। तो टू रेशियो वन में होता है तो two by three O D हो जाएगा, इसको हम क्या लिख सकते हैं two by three O D. मतलब थर्ड यदि हम लिखना चाहें क्या, ए ओ, ए ओ ये जो ए से लेके ओ तक का डिस्टेंस है वो क्या हो जाएगा two by three, two third of the A D, two third of the A D होता है। इसको हम आगे सॉल्व करें तो टू बाई थ्री और ए डी का वैल्यू पुट कर दें यहाँ पर क्या, root three by two into L, तो टू टू कैंसिल आउट हो जाएगा और ये रूट थ्री में रूट थ्री कैंसिल आउट हो जाएगा, तो एल बाई रूट थ्री होता है। एल बाई रूट थ्री होता है किसका वैल्यू, ए ओ का। ये बहुत ज़्यादा यूज होगा, इसको यदि आप प्रॉपर लर्न कर लिए, इसको यदि आप प्रॉपर लर्न कर लिए तो बहुत जगह ये आपको बहुत हेल्प करेगा। क्लियर। तो ये कहलाता है इक्विलेटरल ट्राइंगल और उसकी प्रॉपर्टीज। इतनी प्रॉपर्टीज आपको याद रखना है, मतलब इक्विलेटरल ट्राइंगल पर जितना बात मैं आपको बताया ये पूरी बात आपको बहुत अच्छे से तैयार होना चाहिए, स्पेशली इक्विलेटरल ट्राइंगल आपको अच्छा प्रिपेयर होना चाहिए। ओके, इसके बाद मैं आपको बता दूं पैराबोला के बारे में कि पैराबोला भी बहुत ज़्यादा यूज़ होता है। तो पैराबोला क्या होता है ये हम पढ़ लेते हैं नेक्स्ट टॉपिक थ्री डायमेंशन ज्योमेट्री में पैराबोला, जिसका बहुत ज़्यादा यूज़ होगा। पैराबोला एक शेप है, जैसे सर्कल होता है, जिस तरह से सर्कल होता है उसी तरह से क्या होता है पैराबोला। चलिए एक काम करूं, मैं पहले सर्कल पढ़ा दूं आपको। सर्कल, सर्कल का इक्वेशन देखो, सर्कल तो हर किसी को पता है, बोलोगे सर्कल तो सबको पता है सर इसमें क्या है, लेकिन कुछ खास बातें मेरे को आपको बताना है। ये सपोज एक सर्कल है और इस सर्कल पर ये टू एक्सिस में इसका ये सेंटर है, ये सपोज एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है और ये इसका सेंटर कोऑर्डिनेट्स है, इसका कोऑर्डिनेट्स जीरो जीरो है, इसका कोऑर्डिनेट सपोज ए जीरो है, मतलब इसका रेडियस क्या है ए है, और इसका भी कोऑर्डिनेट्स क्या हो जाएगा फिर ये इसका ए जीरो है तो इसका वैल्यू क्या हो जाएगा जीरो हो जाएगा। तो सर्कल का जो इक्वेशन होता है, इक्वेशन ऑफ सर्कल, वैसे सर्कल के बहुत से इक्वेशन होते हैं, लेकिन यहाँ पर मैं उस सर्कल का इक्वेशन बता रहा हूँ जिसका सेंटर, जिसका सेंटर ओरिजिन हो जीरो जीरो हो। तो इक्वेशन ऑफ द सर्कल का फार्मूला होता है x square plus y square equal to a square. इस फार्मूला को आप याद रखना, ये इक्वेशन ऑफ सर्कल का फार्मूला है। कई बार क्या होता है, अपने को कर्व को पहचानना होता है कि ये कर्व किसका इक्वेशन है। तो यदि इक्वेशन इस फॉर्म, कई बार अपने को कई क्वेश्चन में बताना होता है कि जो आंसर आया वो सर्कल है कि स्ट्रेट लाइन है कि पैराबोला है, तो हमको उस समय इक्वेशन को पहचानना होता है। तो ध्यान रखना ये इक्वेशन ऑफ सर्कल होता है। कहीं पर भी रिलेशन हमको x square plus y square equal to a square के फॉर्म में मिले तो वो इक्वेशन ऑफ द सर्कल है, where a is the radius of circle. यहाँ पर ध्यान रखना कि यहाँ पर जो हमने ए लिखा है वो ए क्या है, a equal to radius of circle, ये सर्कल का रेडियस है, ये सर्कल हो जाएगा। नेक्स्ट टॉपिक हमको पढ़ना है, जैसा मैं अभी आपको बता रहा था, वो पैराबोला। जैसे अभी आप पढ़ोगे प्रोजेक्टाइल मोशन, तो प्रोजेक्टाइल मोशन पढ़ाते समय हम स्टूडेंट को बोलते हैं कि path of the projectile is parabolic, path of projectile is parabolic. और वहीं पर स्टूडेंट कंफ्यूज हो जाता है कि अरे प्रोजेक्टाइल के पाथ को पैराबोलिक अपन कैसे पहचाने, तो फिर आपको पैराबोला का इक्वेशन पता होना चाहिए। तो पाथ ऑफ पैराबोला क्या होता है, देखो ध्यान देना, इस तरह से हम एक यहाँ पर एक कर्व बनाते हैं, ये कर्व का ही फॉर्म है, ये ये पैराबोला का शेप इस तरह से होता है। ये सपोज ओरिजिन है जीरो जीरो है, तो यहाँ पर ए ई जीरो होता है, उतना डेप्थ में उसको अपने को नहीं पढ़ना है। ये इक्वेशन ऑफ पैराबोला होता है और इक्वेशन ऑफ पैराबोला में इसका जो इक्वेशन होता है, जैसे एक्स एक्सिस का, ये एक्स एक्सिस का पैराबोला है, वाई एक्सिस का भी होता है, वाई डैश एक्सिस का भी होता है, एक्स डैश एक्सिस का भी होता है। तो इस पैराबोला का इक्वेशन होता है y square equal to four a x, जहां पर क्या है ए जीरो इसका वर्टाइसेस है, ए जीरो इसका वर्टाइसेस है, ये इसका फोकस होता है एफ। तो वो हमको जानना नहीं है, सिर्फ हमको जानना है y square equal to four x. मतलब यदि कोई पैराबोला इस फॉर्म में हो तो वो y square equal to four x के फॉर्म में हो तो एक्स एक्सिस का पैराबोला होता है। सपोज हमको वाई एक्सिस का पैराबोला, ये सपोज वाई एक्सिस का पैराबोला है, तो इसका जो इक्वेशन होगा वो एक्स स्क्वायर हो जाएगा, तो x square equal to four a y होगा। तो बस आपको दो चीज़ पहचानना है कि एक्स एक्सिस का parabola y square equal to four x के फॉर्म में होगा और वाई एक्सिस का जो पैराबोला होगा वह x square equal to four a y के। मतलब आपको बिल्कुल मैथमेटिकल डेप्थ में जाके नहीं पढ़ना है, इसका लेटस रेक्टम क्या होता है, इसका फोकस क्या होता है, फोकी क्या होता है, इसेंट्रिसिटी क्या होता है, ये सब पैराबोला तो बहुत बड़ा टॉपिक होता है। इलेवंथ क्लास के मैथमेटिक्स में पूरा इस पर एक चैप्टर है कोनिक सेक्शन। आपको सिर्फ इंट्रोडक्शन कि एक फिजिक्स का स्टूडेंट ये पहचान ले कि भैया ये पैराबोला है, ऐसा देख के जान ले कि ये पैराबोला है, और वो ये जान ले कि पैराबोला का ये इक्वेशन होता है, बस that's all, उससे ज़्यादा आपको ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ तक मैंने आपको basic mathematical tools 100% complete करा दिया। और मैं फिर अगेन एक बार आपको ये बात याद दिला दूं कि आप में से जितने स्टूडेंट्स ने मेरे ALGEBRA से लेकर ALGEBRA, फिर TRIGONOMETRY, फिर वेक्टर ALGEBRA, फिर calculus, फिर ज्योमेट्री, ये मेरे मैथमेटिक्स के 5 पार्ट को जितने भी स्टूडेंट ने अच्छे से कवर किया, अच्छे से पढ़ाई किया, उसका एक दो बार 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 में रिवीजन करता रहेगा, उस स्टूडेंट को फिजिक्स में कभी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। तो आप सभी को मेरा सजेशन है, यदि आपको फिजिक्स स्ट्रांग करना है, यदि आपको फिजिक्स को कॉम्पिटिटिव लेवल पर पढ़ना है, तो ये टॉपिक आप बहुत अच्छे से तैयार करो। और इसके साथ साथ एक इंपॉर्टेंट बात आपको लास्ट में बता दूं, इसका रिवीजन बहुत ज़रूरी है, क्योंकि मैंने देखा है कि बहुत बार स्टूडेंट्स को सब पढ़ा देता हूँ, बन जाता है, समझ में आ जाता है, लेकिन जब उसको यूज़ करना होता है तब वो भूल चुके रहते हैं। और उसका कारण क्या है कि फिजिक्स में इसका रेगुलर यूज़ नहीं होता। मैथ्स का स्टूडेंट रेगुलर यूज़ करता है इसलिए अपडेट रहता है वो, लेकिन फिजिक्स का स्टूडेंट रेगुलर यूज़ नहीं करता इसलिए वो अपडेट नहीं रहता। तो उसका एक ही उपाय है कि उसको वो अगेन एंड अगेन रिवीजन करते रहे। वैसे रिवीजन करने से बड़ा कोई आपके पास हथियार नहीं है सब्जेक्ट में कमांड करने का। Okay, thank you, thank you so much.